नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से होंगे। देखिए, परसेंटेज हम पूरा कंप्लीट कर चुके हैं। आज हम स्टार्ट करेंगे लाभ और हानि, और ये है क्लास वन। तो लाभ और हानि दोस्तों स्टार्ट करने से पहले आपको जो लाभ और हानि में कुछ वर्ड यूज किए जाते हैं, कुछ टर्म यूज की जाती है, उनके बारे में पहले हम आपको बताएंगे। क्या होता है लाभ, क्या होता है हानि, क्या होता है क्रय मूल्य, क्या होता है विक्रय मूल्य। ये सारी चीजें हम आप लोगों को पहले कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे। अच्छे से आप लोग देखिएगा, नोट जरूर करिएगा और हम आप लोगों को PDF भी प्रोवाइड करेंगे, तो परेशान आप लोग बिल्कुल भी ना होइएगा। चलिए देखते हैं दोस्तों, यहाँ पे यहाँ पे नोट कर लीजिएगा profit and loss यानी कि लाभ एवं हानि, ठीक है सभी स्टूडेंट। देखिए सबसे पहले दोस्तों क्या होता है लाभ एवं हानि का आप चैप्टर कभी भी पढ़ेंगे, देखिए यानी कि लाभ एवं हानि के प्रश्न आप कभी भी सॉल्व भी करेंगे तो देखिए सबसे पहले दोस्तों क्या आता है, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिएगा। सबसे पहले क्या होता है दोस्तों, क्रय मूल्य, ध्यान दीजिए, यानी क्रय मूल्य क्या होता है, जिस पे किसी वस्तु को, जिस मूल्य पे किसी वस्तु को खरीदा जाता है। उसके बाद क्या होता है दोस्तों, विक्रय मूल्य, यानी कि उसे जिस वस्तु यानी जिस मूल्य पे उसे बेचा जाता है वो होता है विक्रय मूल्य, ठीक है। एक होता है लाभ, अगर दोस्तों हम कम रुपए में खरीदे हैं अधिक रुपए में बेच रहे हैं तो हमें लाभ होगा। अगर दोस्तों अगर हम ज्यादा मूल्य में खरीदे हैं और कम मूल्य में बेच रहे हैं तो उस टाइम पे क्या होगा, हानि होगा, ठीक है। तो लाभ प्रतिशत कैसे निकालते हैं, हानि प्रतिशत कैसे निकालते हैं, सभी चीजें कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे। लेकिन सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों, नोट करना है। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, नोट आप लोग जरूर करिएगा, ठीक है, नोट आप लोग जरूर करिएगा। लाभ एवं हानि में जो टर्म यूज किए जाते हैं, सबसे पहले दोस्तों होता है क्रय मूल्य। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, क्या होता है दोस्तों, क्रय मूल्य। ध्यान दीजिए, क्रय मूल्य, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, नोट जरूर करिएगा। क्रय मूल्य को दोस्तों हम कॉस्ट प्राइस भी कहते हैं, ठीक है, C O S T, cost price. सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे, नोट करेंगे। कॉस्ट प्राइस को दोस्तों यानी क्रय मूल्य को हम शॉर्ट में दोस्तों ऐसे भी लिखते हैं, ध्यान दीजिए, क्रय मूल्य, ठीक है, यानी कि इसको सीपी, ठीक है। देखिए जब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो हम पूरा क्रय मूल्य ना लिखे सीपी लिखेंगे, ठीक है। सीपी मतलब क्या होगा, कॉस्ट प्राइस। सीपी मतलब क्या होगा, कॉस्ट प्राइस, यानी कि क्रय मूल्य, ठीक है, ये हो गया। दूसरा दोस्तों जो वर्ड यूज होता है वो होता है दोस्तों विक्रय मूल्य। क्या होता है दोस्तों, विक्रय मूल्य। सभी स्टूडेंट नोट जरूर करेंगे, ध्यान दीजिए। दूसरा जो होता है वो क्या होता है, विक्रय मूल्य, मतलब कि जिस वस्तु, जिस मूल्य पर वस्तु को बेचा जाए। ध्यान दीजिए, अभी हम क्लियर करेंगे, पहले ये चीज समझ लीजिए। ये होता है दोस्तों सेलिंग प्राइस। क्या होता है दोस्तों, सेलिंग प्राइस। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, ये क्या होता है दोस्तों? सेलिंग प्राइस। सभी स्टूडेंट नोट आप लोग जरूर करिए, ये आपका होता है सेलिंग प्राइस। इसे आप शॉर्ट में ऐसे लिख सकते हैं, विक्रय मूल्य, ठीक है। क्या लिख सकते हैं? विक्रय मूल्य। यानी इसको अगर इंग्लिश में लिखेंगे तो हम इसे बोलेंगे एसपी, ठीक है। एसपी मतलब क्या हो जाएगा दोस्तों? एसपी मतलब हो जाएगा विक्रय मूल्य यानी सेलिंग प्राइस, ठीक है। बहुत अच्छे, सभी स्टूडेंट नोट करिए। देखिए यहाँ पे अभी हम इस क्लास में थोड़ा सा धीमे चलेंगे ताकि सभी स्टूडेंट समझ सके, ठीक है। उसके बाद से दोस्तों एक और इसमें शब्द यूज होता है, वो होता है दोस्तों लाभ। क्या होता है दोस्तों? लाभ। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, क्या होता है? लाभ। लाभ को दोस्तों हम क्या लिखते हैं दोस्तों? प्रॉफिट। ध्यान दीजिए, लाभ को हम लिखते हैं दोस्तों प्रॉफिट, ठीक है। लाभ को हम क्या लिखते हैं? प्रॉफिट। इसको हम पी से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। क्रय मूल्य को सीपी से यानी कॉस्ट प्राइस, विक्रय मूल्य को दोस्तों एसपी से, लाभ को प्रॉफिट यानी पी से, ठीक है। उसके बाद से दोस्तों होता है हानि, ठीक है। हानि, हानि को दोस्तों हम किससे प्रदर्शित करते हैं? ध्यान दीजिए, हानि का मतलब होता है लॉस। हानि का मतलब क्या होता है? लॉस। इसको हम दोस्तों एल से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। इसको हम किससे प्रदर्शित करते हैं? एल से, ठीक है। इतना आप लोगों को क्लियर हो गया होगा, उम्मीद करते हैं। देखिए यहां पे सभी स्टूडेंट ध्यान देंगे, जब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो क्रय मूल्य विक्रय मूल्य नहीं लिखेंगे, हम direct CP SP profit loss ऐसे लिखेंगे, ठीक है। सभी स्टूडेंट क्या करिए, समझिए, ये पूरी कॉन्सेप्ट पहले आप लोग क्लियर करिए, तब जाके आपको बहुत अच्छा लगेगा, समझ में भी आएगा, ठीक है। अब देखिए क्या होता है दोस्तों, अब होता है एक लाभ प्रतिशत। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, अब होता है क्या? लाभ प्रतिशत। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, ध्यान दीजिए। चलिए देखिए, अब होता है दोस्तों लाभ प्रतिशत, ठीक है। लाभ प्रतिशत, लाभ प्रतिशत बराबर क्या होता है? अगर लाभ का प्रतिशत दोस्तों आप लोगों को निकालना हो तो लाभ प्रतिशत बराबर होता है क्रय मूल्य। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, अभी नोट आप लोग कर लीजिएगा, क्रय मूल्य, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, लाभ प्रतिशत बराबर क्या होता है? लाभ बटा, ध्यान दीजिएगा, क्रय मूल्य। ध्यान दीजिए यहाँ पे क्रय मूल्य, जब भी कभी लाभ या हानि प्रतिशत की आपको गणना करना हो तो आप किस पे करेंगे? क्रय मूल्य पे, ठीक है। तो लाभ प्रतिशत बराबर लाभ बटा क्या होता है दोस्तों? क्रय मूल्य गुने सौ। ध्यान दीजिए, ये एक छोटा सा फॉर्मूला है। ये क्या है दोस्तों? एक छोटा सा फॉर्मूला है। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, आप लोग नोट जरूर करिएगा, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए और नोट जरूर करिएगा। तो लाभ प्रतिशत बराबर क्या होता है दोस्तों? लाभ बटा क्रय मूल्य गुने सौ। तो इसको दोस्तों आप ऐसे भी लिख सकते हैं, प्रॉफिट परसेंट बराबर प्रॉफिट बटे सीपी, यानी कि प्रॉफिट मतलब लाभ बटा सीपी मतलब कॉस्ट प्राइस क्रय मूल्य गुने सौ, ठीक है। इसको आप ऐसे भी नोट कर लीजिए, ठीक है। ये आपका क्या हो गया दोस्तों? प्रॉफिट परसेंट हो गया, ठीक है। एक होता है क्या दोस्तों? हानि। तो हानि प्रतिशत निकालना है। देखिए हानि प्रतिशत बराबर क्या होगा, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे, हानि प्रतिशत, ठीक है। हानि क्या होगा दोस्तों, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, हानि प्रतिशत बराबर क्या होता है। हानि प्रतिशत जो भी निकालना हो उसको कहां रखेंगे, ऊपर। हानि प्रतिशत बराबर दोस्तों होता है हानि, ध्यान दीजिएगा, बटा में दोस्तों क्रय मूल्य, ध्यान दीजिए क्या लिखेंगे दोस्तों यहाँ पे, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, क्रय मूल्य, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए आप लोग, गुने क्या होगा सौ, ठीक है। हाँ, इसे भी आप लोग नोट जरूर करिएगा। इसको अगर हमें शॉर्ट में लिखना हो तो हानि को क्या लिखते हैं, लॉस, लॉस परसेंट बराबर क्या होगा, लॉस बटे सीपी, ठीक है, उसके बाद से गुने सौ, ठीक है। ये क्या होगा दोस्तों, आपका हानि प्रतिशत होगा। सभी स्टूडेंट इन दोनों फॉर्मूले को नोट करिए, ध्यान दीजिए। अभी हम आप लोगों को ध्यान दीजिए, अभी हम आप लोगों को पूरा कराएंगे। पहले जो बेसिक कॉन्सेप्ट है ये आप लोग क्लियर करिए पूरा। ये जो आपको हम बता रहे हैं, हानि बराबर हानि प्रतिशत बराबर हानि बटा क्रय मूल्य गुने सौ, लॉस परसेंट बराबर क्या होगा, लॉस बटा सीपी गुने सौ। अब यहाँ पे आप लोगों को ध्यान देना है, कभी भी दोस्तों लाभ या हानि प्रतिशत की गणना किस पे की जाती है, क्रय मूल्य पे। ध्यान दीजिए, प्रश्न में दोस्तों कभी कभी दे देता है कि विक्रय मूल्य पर हानि प्रतिशत की गणना करे या लाभ प्रतिशत की गणना करे, तो हम विक्रय मूल्य पे ज्ञात करेंगे। अगर नहीं दिया रहेगा और पूछेगा हानि प्रतिशत क्या होगा तो क्रय मूल्य पे गणना करेंगे, लाभ प्रतिशत क्या होगा तो क्रय मूल्य पे गणना करेंगे। लाभ और हानि की गणना दोस्तों क्या करेंगे, क्रय मूल्य पे करेंगे। अगर क्वेश्चन में दिया हो लाभ या हानि प्रतिशत की गणना विक्रय मूल्य पे कीजिए, तभी हम विक्रय मूल्य पे करेंगे। अगर नहीं दिया है तो किस पे करेंगे, ध्यान दीजिएगा किस पे करेंगे, हम क्रय मूल्य पे करेंगे, ठीक है। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट इसे नोट कर लिए होंगे और समझ भी गए होंगे। ध्यान दीजिए, और हम आपको एक छोटा सा यहाँ पे बताते हैं। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा समझिएगा सभी स्टूडेंट। अगर दोस्तों यहाँ पे हम लिख देते हैं सीपी यानी कॉस्ट प्राइस, यहाँ पे लिख देते हैं दोस्तों एसपी सेलिंग प्राइस। अगर सीपी दोस्तों ध्यान दीजिए सौ रुपए है, ठीक है, सीपी कितना है, सौ रुपए है। सभी स्टूडेंट अच्छे से समझिए, सीपी सौ रुपए है और एसपी एक सौ बीस रुपए है। समझने का आप सभी स्टूडेंट प्रयास करिए, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिएगा, अच्छे से समझिए। देखिए यहां पे हम लिखे थे क्या दोस्तों, एसपी, ठीक है, सीपी सौ रुपए है और एसपी एक सौ बीस रुपए है। तो क्या होगा दोस्तों, हमें लाभ होगा कि हानि होगा? हम सौ रुपए के वस्तु खरीदे और एक सौ बीस रुपए में बेच दिए, तो इस दशा में हमें क्या होगा दोस्तों, यहां पे हमें प्रॉफिट होगा। कितने रुपए का दोस्तों, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिएगा, बीस रुपए का। कितने रुपए का होगा दोस्तों, बीस रुपए का प्रॉफिट होगा, ठीक है। और देखिए अगर दोस्तों समझिएगा कुछ स्टूडेंट अच्छे से देखिए, अगर हम सौ रुपए का खरीदे और सौ रुपए में ही बेच दिए, उस दशा में क्या होगा, जीरो, ना लाभ होगा ना हानि होगा। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, हाँ ध्यान दीजिए, देखिए सौ रुपए में क्या हुआ दोस्तों, सौ रुपए में खरीदे, सौ रुपए में बेच दिए, तो उस दशा में क्या होगा, जीरो, यानी कि न लाभ होगा न हानि होगा। अभी हम रुपए में पूछ रहे, प्रतिशत में नहीं, ध्यान दीजिएगा। अब देखिए अगर दोस्तों हम सौ रुपए में खरीदे, ध्यान दीजिएगा, सौ रुपए में खरीदे, अस्सी रुपए में बेच दिए, तो यहां पे दोस्तों क्या होगा, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, यहां पे क्या होगा, हानि होगा। कितने का दोस्तों, बीस रुपए का। तो ये आपका क्या है दोस्तों, लॉस है। ध्यान दीजिए ये आपका लॉस है, यहां पे तो प्रॉफिट हो रहा है। यानी कहने का मतलब ये है दोस्तों, सभी स्टूडेंट अच्छे से समझिएगा, जब दोस्तों हम जब दोस्तों हम विक्रय मूल्य में से क्रय मूल्य घटाएंगे, ध्यान दीजिएगा, विक्रय मूल्य यानी 120 में से 100 घटाए हैं तो क्या आया है दोस्तों, हमें प्रॉफिट मिला है। ठीक है, जब दोस्तों क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य बराबर है तो न लाभ होगा न हानि होगा। जब दोस्तों हम क्रय मूल्य में से क्या घटाए हैं दोस्तों, विक्रय मूल्य, तो उस दशा में क्या होगा, हानि होगा। कहने का मतलब यह है दोस्तों, जब कभी भी दोस्तों एसपी, देखिएगा एसपी माइनस सीपी हो तो क्या होगा दोस्तों, आपका प्रॉफिट होगा, यानी प्रॉफिट बराबर क्या होगा, एसपी माइनस सीपी। ठीक है, अगर दोस्तों ये होता सीपी यानी कॉस्ट प्राइस बड़ा होता और सेलिंग प्राइस छोटा होता, यानी कि सीपी में से हम एसपी घटाएंगे, क्रय मूल्य में से दोस्तों विक्रय मूल्य घटाएंगे, इस समय क्या होगा, लॉस होगा। अगर दोस्तों सीपी बराबर है एसपी के, तो इस दशा में क्या होगा, ना लाभ होगा ना हानि होगा, यानी जितने में खरीदे उतने में बेच दिए, इस दशा में क्या होगा, ना लाभ होगा ना हानि होगा। ये जो रहा दोस्तों ये बेसिक कॉन्सेप्ट रहा। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे, और इसे जितना भी हम आप लोगों को नोट कराए हैं ये सभी स्टूडेंट नोट जरूर करिएगा, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसे क्या करेंगे सभी स्टूडेंट, नोट जरूर कर लीजिए। सभी स्टूडेंट, सभी स्टूडेंट क्या करिए, नोट जरूर कर लीजिए। हाँ ध्यान दीजिए, जब दोस्तों एसपी बड़ा होगा तो क्या होगा, प्रॉफिट होगा। जब सीपी बड़ा होगा तो क्या होगा, लॉस होगा। जब सीपी और एसपी बराबर होगा तो न लाभ होगा न हानि होगा। ठीक है, अभी चलते हैं, ध्यान दीजिए, अभी हम यहां पे जो कर रहे थे, यहां पे हम आपको बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर कर रहे थे। ठीक है, ये बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। अभी हम चलेंगे लेवल जीरो पे, उसके बाद लेवल वन, लेवल टू, लेवल थ्री ऐसे बढ़ेंगे। ठीक है, उम्मीद करते हैं सभी स्टूडेंट नोट भी कर लिए होंगे। चलिए नोट कर लिए हैं, बहुत अच्छी बात। चलिए आगे चलते हैं, अब हम डायरेक्ट क्वेश्चन की तरफ। ध्यान दीजिए, आपका लेवल दोस्तों हम धीरे धीरे बढ़ाएंगे। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, ये जो क्वेश्चन है ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, ये आपका लेवल वन है। ध्यान दीजिए, लेवल वन नहीं, लेवल जीरो। ठीक है, क्या है, लेवल जीरो। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, लेवल जीरो है, क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य इसमें आपको बताना है। सभी स्टूडेंट यहाँ पे ध्यान दीजिए। और आप लोगों को बता दें दोस्तों, कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है और परेशान आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं होना है। कुछ स्टूडेंट बहुत तेज भी हैं, हो सकता है कि पहला क्लास में उन्हें प्रॉब्लम हो रही हो कि सर ये क्या करा रहे हैं, तो ये इसलिए करा रहे हैं कि मैक्सिमम स्टूडेंट 90 से 95% स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको जोड़ घटाना गुणा भाग भी नहीं आता है, बेसिक चीजें नहीं आती है। तो नहीं आता है तो ये सारी चीजें सिखाना पड़ेगा और एकदम धीरे धीरे हम सिखाएंगे ताकि सभी स्टूडेंट सीख सके, अच्छे से वो भी आ जाए आप लोगों के लेवल में। देखिए लेवल आपका जीरो है। पहला क्वेश्चन कह रहा है एक वस्तु को बीस रुपए में खरीदा गया और तथा पैंतीस रुपए में बेच दिया गया, वस्तु का क्रय मूल्य तथा विक्रय मूल्य ज्ञात करें। क्रय मूल्य तथा क्या बोल रहा है, विक्रय मूल्य। क्रय मूल्य मतलब दोस्तों क्या होता है, सभी स्टूडेंट बताइए क्या होता है दोस्तों क्रय मूल्य। क्रय मूल्य क्या होता है बताइएगा। जिस पे, जिस मूल्य पे वस्तु को खरीदा गया उसे क्या बोलते हैं दोस्तों, क्रय मूल्य। इसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं दोस्तों बताइएगा। इंग्लिश में हम इसे शॉर्ट में क्या करेंगे, शॉर्ट में लिखेंगे सीपी यानी कि कॉस्ट प्राइस। इसमें क्या पूछा है, क्रय मूल्य पूछा है और विक्रय मूल्य। तो देखिए बीस रुपए में खरीदा गया, जिस मूल्य में दोस्तों यानी कि जिस किसी वस्तु को जिस मूल्य पे खरीदा जाता है उसे क्या बोलते हैं, क्रय मूल्य। यहां पे प्रतिशत में नहीं पूछा है, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए। बीस रुपए में खरीदा गया तो क्या हो जाएगा दोस्तों, बीस रुपए क्या हो जाएगा, क्रय मूल्य हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद पूछ रहा है दोस्तों विक्रय मूल्य। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, क्या पूछा है दोस्तों, विक्रय मूल्य। विक्रय मूल्य मतलब विक्रय मूल्य को हम क्या बोलते हैं, सेलिंग प्राइस एसपी। ये क्या हो जाएगा दोस्तों, एसपी क्या होगा, पैंतीस रुपए में बेचा गया। जिस मूल्य पे किसी वस्तु को बेचा जाता है वो क्या होता है दोस्तों, विक्रय मूल्य होता है यानी सेलिंग प्राइस होता है। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, तो सेलिंग प्राइस क्या होगा दोस्तों, पैंतीस रुपए। क्या होगा दोस्तों, थर्टी फाइव रुपए। प्रश्न में प्रॉफिट या लॉस नहीं पूछा है, ध्यान दीजिए। प्रश्न में बस आपसे क्या पूछा है, क्रय मूल्य क्या है, विक्रय मूल्य क्या है। तो क्रय मूल्य ये हो गया और विक्रय मूल्य आपका पैंतीस हो गया। प्रश्न में कुछ ये नहीं पूछा है, प्रॉफिट परसेंट वगैरह कुछ नहीं पूछा है। ठीक है, यहां पे अभी आपको परसेंटेज नहीं निकालना है, अभी आप लोग सीखिए क्रय मूल्य क्या होता है कि जिस, देखिएगा, जिस मूल्य पे किसी वस्तु को खरीदा जाता है यानी क्रय किया जाता है वो क्या होता है, क्रय मूल्य सीपी यानी कॉस्ट प्राइस होता है। और जिस मूल्य पे किसी वस्तु को बेचा जाता है तो क्या होता है दोस्तों, विक्रय मूल्य होता है। बेचने वाला मूल्य क्या होगा, विक्रय मूल्य। खरीदने वाला मूल्य क्या होगा, क्रय मूल्य। ठीक है, उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे। अगर यहां पे दोस्तों प्रॉफिट पूछता, प्रॉफिट कितने का हुआ, तो बीस रुपए में खरीद के पैंतीस रुपए में बेच दिए, तो पंद्रह रुपए का क्या हो जाता, प्रॉफिट, क्योंकि यहां पे एसपी में से सीपी घटाते तो क्या आएगा, पंद्रह, ये प्रॉफिट होता। अभी आप यहां पे बस इतना ही सीखिए, ध्यान दीजिए, अभी इतना सीखिए, धीरे धीरे हम आप लोगों का लेवल आगे बढ़ाएंगे। ध्यान दीजिए, चलिए, ये भी दूसरा भी जो क्वेश्चन है दोस्तों, ये भी जीरो लेवल का है, ध्यान दीजिएगा। धीरे धीरे हम आपकी कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे और लेवल आपका धीरे धीरे बढ़ेगा। ये भी लेवल जीरो का ही क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए। क्वेश्चन है, एक दुकानदार ने एक टेबल दो सौ रुपए में खरीदता है तथा पचास रुपए लगाकर पेंट कराता है और तीन सौ रुपए में बेच देता है, तो लागत यानी कि क्रय और विक्रय मूल्य ज्ञात करें। देखिएगा यहां पे आप लोगों को थोड़ा सा समझना होगा, कॉन्सेप्ट क्लियर करना होगा। इस क्वेश्चन को थोड़ा सा पढ़ लीजिए ताकि कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। एक दुकानदार ने एक टेबल दो सौ रुपए में क्या हुआ, खरीदा, तो खरीदा तो ये क्रय मूल्य होगा, ठीक है, अभी ध्यान दीजिए। लेकिन क्या हुआ है दोस्तों, इसमें पचास रुपए लगाकर पेंट कराता है, तो ये इसमें टोटल जो लागत मूल्य होगा, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, जो इसमें टोटल लागत मूल्य होगा दो सौ रुपए और पचास रुपए, ढाई सौ रुपए हो जाएगा लागत मूल्य, यानी इसका जो टोटल क्रय मूल्य होगा वो कितना हो जाएगा, ढाई सौ हो जाएगा, और विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा दोस्तों, तीन सौ रुपए होगा। ध्यान दीजिएगा, कुछ स्टूडेंट यहीं पे गलती कर देते हैं, कुछ स्टूडेंट यहीं पे गलती कर देते हैं, वो बोलते हैं जिस मूल्य पे खरीदा तो वही, मैं तो बोला हूं दोस्तों खरीदा, खरीदने वाला मूल्य क्या हो जाएगा, क्रय मूल्य हो जाएगा, लेकिन टोटल जो क्रय मूल्य अब यहाँ पे होगा, अब यहाँ पे टोटल क्रय मूल्य निकालना है, यानी कि कहने का मतलब है लागत मूल्य। जो लागत मूल्य होता है उसे भी हम दोस्तों क्रय मूल्य ही बोलेंगे, समझिएगा, उसे भी हम क्या बोलेंगे, क्रय मूल्य, लेकिन वो होगा आपका टोटल क्रय मूल्य। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, अच्छे से देखिए आप लोग, नोट जरूर करिएगा। क्या हुआ है दोस्तों यहां पे ध्यान दीजिए, दो सौ रुपए में दोस्तों क्या किया है, खरीदा है, लेकिन इस पे क्या किया है, पचास रुपए लगाकर पेंट करता है, तो ये प्लस पचास हो जाएगा, यानी टोटल जो दोस्तों क्रय मूल्य होगा, यानी टोटल दोस्तों ध्यान दीजिएगा जो सीपी होगा यानी कॉस्ट प्राइस होगा वो क्या होगा, दो सौ पचास होगा। यहां पे आप छोटे से एक एग्जाम्पल के तौर पे समझ सकते हैं, कोई दुकानदार है दोस्तों, कोई दुकानदार है कहीं पे जाके किसी वस्तु को खरीद के लाता है, ठीक है, तो उस वस्तु को क्या करता है, उस लाभ पे नहीं बेचता है, उस पे दोस्तों जो उसका किराया लगता है, ठीक है, लाने में किराया लगा, खर्च लगा, ठीक है, ट्रांसपोर्ट का जो भी खर्च होता है वो सभी उस वस्तु पे रख देता है, यानी कि इतना इसमें क्रय हो गया, यानी टोटल लागत इतनी है। अब उस पे क्या होगा दोस्तों, वो प्रॉफिट अपना जोड़ता है, ठीक है। आप लोग समझ सकते हैं, होशियार है, चालाक हैं आप लोग, समझदार हैं, हाँ ठीक। देखिए तो क्या होगा यहाँ पे, आप लोग समझने का प्रयास करिएगा सभी स्टूडेंट, अच्छे से पहले सीखिए। यहाँ पे टोटल लागत क्या होगा, दो सौ पचास होगा, किसी को कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है, कोई भी स्टूडेंट कंफ्यूज नहीं होगा। और क्या करता है, तीन सौ रुपए में बेच देता है, तो एसपी क्या होगा, सेलिंग प्राइस, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, सेलिंग प्राइस आपका दोस्तों क्या होगा, तीन सौ रुपए।
सीपी और एसपी उम्मीद करते हैं आप लोग समझ गए होंगे। देखिए, जब कभी भी दोस्तों किराए की बात करेगा या मेंटेनेंस की कोई बात करेगा, ध्यान दीजिए वो भी क्या होता है दोस्तों, क्रय मूल्य में ही जुड़ जाता है। तो दो सौ पचास रुपए सीपी और पेंट लगा के, पेंट लगाया है पचास रुपए का ना, तो उसके बाद तीन सौ रुपए में बेचा है, तो एसपी क्या होगा, तीन सौ होगा। ठीक है, उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे, बहुत अच्छे। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं, आप नेक्स्ट लेवल पे चलते हैं। सभी स्टूडेंट उम्मीद करते हैं समझ रहे होंगे। यहां पर भी आपको प्रॉफिट या लॉस की गणना नहीं करना है, आगे हम आपको कराएंगे, ध्यान दीजिए, पहले आप लोग यहां पे सीखिए। चलिए, ये रहा, ये रहा दोस्तों आपका लेवल वन। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, ये आपका लेवल वन है। ठीक है, लेवल वन है, अच्छे से समझिए। क्वेश्चन नंबर तीसरा है, एक वस्तु को चार सौ रुपए में खरीद कर पांच सौ रुपए में बेच दिया गया, तो वस्तु पे कितने रुपए का लाभ हुआ तथा कितने प्रतिशत का लाभ हुआ। क्वेश्चन इसमें दो पूछा गया है, कितना रुपए का लाभ हुआ और एक पूछा जा रहा है कितने प्रतिशत का लाभ हुआ। तो प्रश्न सिंपल है, ज्यादा कुछ नहीं करना है दोस्तों। यहां पे ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट। एक वस्तु को चार सौ रुपए में खरीद कर, यानी खरीद गया मत दोस्तों, मतलब सीपी, कॉस्ट प्राइस, क्रय मूल्य, यहां पे क्रय मूल्य भी लिखें, बताइएगा, अभी लिख देते हैं, बाद में हम नहीं लिखेंगे, ध्यान दीजिएगा। क्रय मूल्य, ठीक है, क्रय मूल्य मतलब दोस्तों कॉस्ट प्राइस, हम यहां पे डायरेक्ट सीपी लिखते हैं। ठीक है, क्या है दोस्तों सीपी क्या है, सभी स्टूडेंट बताइएगा। सीपी क्या है, चार सौ रुपए में खरीद कर। सीपी क्या है दोस्तों, चार सौ रुपए है। कितना है दोस्तों सीपी, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, जो सीपी है दोस्तों आपका चार सौ रुपए है, सीपी चार सौ रुपए है। उसके बाद से पांच सौ रुपए में बेच दिया गया, यानी विक्रय मूल्य। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य दोस्तों क्या है, विक्रय मूल्य का मतलब दोस्तों क्या होता है, एसपी होता है, सेलिंग प्राइस। सेलिंग प्राइस क्या है दोस्तों, पांच सौ रुपए है। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, पांच सौ रुपए है। तो पूछ रहा है वस्तु पे कितने रुपए का लाभ हुआ तथा कितने प्रतिशत का लाभ हुआ। तो लाभ मतलब दोस्तों क्या होगा, ध्यान दीजिए, लाभ मतलब क्या होगा, लाभ दोस्तों कितने का होगा। देखिए एसपी में से विक्रय मूल्य में से क्रय मूल्य घटाएंगे तो लाभ आ जाएगा। तो लाभ क्या होगा दोस्तों, पांच सौ माइनस चार सौ, पांच सौ रुपए माइनस चार सौ रुपए, यानी कि सौ रुपए का। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, लाभ क्या हुआ, सौ रुपए का। ठीक है, लाभ अगर पूछा है तो ये लाभ अगर पूछा है दोस्तों तो लाभ हो गया सौ रुपए। पहले का आंसर ये आ गया। और क्या पूछ रहा है, कितने प्रतिशत का लाभ हुआ, तो लाभ प्रतिशत बराबर क्या होगा, प्रॉफिट परसेंट बराबर क्या होगा। अभी हम आप लोगों को बताए हैं दोस्तों, लाभ यानी कि प्रॉफिट परसेंट पूछ रहा है। ठीक है, यही तो पूछ रहा है ना, प्रॉफिट परसेंट बराबर दोस्तों क्या बताए थे, लाभ। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, फॉर्मूला जो हम आपको बताए थे, प्रॉफिट बटा में दोस्तों क्या होता है, क्रय मूल्य। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, क्रय मूल्य यानी कि सीपी, ठीक है, गुने क्या होता है 100, ठीक है, ये होता है। अब देखिए इसको हम थोड़ा सा इधर लिख देते हैं, आपको उधर लिखना है लेकिन हम इधर लिख देते हैं। तो प्रॉफिट परसेंट बराबर दोस्तों क्या बताए हैं, वो ये देखिए प्रॉफिट बटा का सीपी, ठीक है, गुने 100, यही लिखे है ना, ये यही लिखा हुआ है, ठीक है। अब आपको कुछ नहीं करना है। तो प्रॉफिट कितने का है दोस्तों, 100 का है, और यहाँ पे क्रय मूल्य दोस्तों क्या है, 400 रुपए है। ध्यान दीजिए, लाभ और हानि प्रतिशत की गणना किस पे की जाती है, क्रय मूल्य पे की जाती है। तो 100 बटा का दोस्तों क्या होगा, 400, ये सीपी है 400 है, गुने क्या होगा दोस्तों आपका 100 होगा, ठीक है। कुछ नहीं करना है, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट। ये देखिए 100 से 400 कटेगा चार बार में, और 4 से 100 कटेगा 25 चौको 100 होता है, आप चाहे तो 4 दूना के 8 और 4 पच्चे 20, यानी कि दोस्तों प्रॉफिट जो आपका परसेंट होगा वो क्या होगा, 25, यानी 25% बोल सकते हैं, ठीक है। प्रॉफिट क्या होगा दोस्तों, 25%, आंसर यही आपका होगा 25%। वेरी गुड, जितने भी स्टूडेंट का 25% आंसर आया है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही हैं, बहुत अच्छे। ध्यान दीजिए, यहां पे हम इसलिए लिख रहे हैं ताकि स्टूडेंट समझ सके। कुछ स्टूडेंट ये सोच रहे हैं कि सर फास्ट करिए, ठीक है, तो फास्ट यहाँ पे अभी नहीं चलेगा, फास्ट चलेगा अगले क्लास में, परेशान बिल्कुल भी ना होइए, क्योंकि कुछ स्टूडेंट, कुछ क्या मैक्सिमम स्टूडेंट बहुत वीक हैं, उन्हें क्या होगा सिखाना पड़ेगा, यहाँ पे नहीं सीखेंगे तो आगे चल के बहुत दिक्कत होगी, तो हम समझ सकते हैं, इसलिए हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, बेसिक से चल रहे हैं ताकि सभी स्टूडेंट अच्छे से सीख सके। बहुत अच्छे, वेरी गुड, हाँ बहुत अच्छे। ध्यान दीजिए, पहले सीखिए, पहला जो पार्ट है ध्यान दीजिए, पहला पार्ट जो तेज स्टूडेंट हैं उनके लिए बोरिंग हो सकता है, बोर हो जाएंगे, तो परेशान ना होइएगा, दूसरे पार्ट में आपको भी अच्छा लगने लगेगा, ध्यान दीजिएगा। चलिए अब हम चलते हैं आगे, ध्यान दीजिए, लेवल वन आप देख लिए सभी स्टूडेंट, ध्यान दीजिए एक और है, लेवल वन में ही ये भी आएगा, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिएगा, लेवल वन में भी आपका ये भी आएगा। क्वेश्चन चौथा, एक व्यापारी ने एक वस्तु 80 रुपए में खरीदी और 90 रुपए में बेच दी, उसे कितने प्रतिशत का लाभ हुआ? तो अब देखिए, अब यहाँ पे हम पूरा पूरा नहीं लिखेंगे, यानी एक वस्तु को कितने रुपए में खरीदी दोस्तों, 80 रुपए में। सीपी दोस्तों क्या है, यानी क्रय मूल्य क्या है, 80 रुपए। विक्रय मूल्य यानी एसपी दोस्तों क्या है बताइएगा, 90 रुपए। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, 80 में खरीदा 90 में बेचा, तो क्या हुआ दोस्तों, उसे लाभ हुआ, और लाभ का प्रतिशत पूछ रहा है, तो प्रॉफिट बराबर क्या होगा दोस्तों, 90 में से 80 घटाएंगे 10 रुपए, प्रॉफिट ये हुआ। लेकिन हमसे प्रॉफिट नहीं पूछ रहा है, प्रॉफिट परसेंट पूछ रहा है, तो प्रॉफिट परसेंट बराबर दोस्तों क्या होता है, सभी स्टूडेंट बताइए, प्रॉफिट बटे का सीपी गुने 100, यही होता है। तो देखिए प्रॉफिट कितने का हुआ, 10 का हुआ। प्रॉफिट परसेंट दो यानी ये क्रय मूल्य सीपी क्या है दोस्तों, अस्सी रुपए है। दस बटा अस्सी गुने आपको क्या करना है दोस्तों, सौ। प्रॉफिट परसेंट ही तो बताना है ना, प्रॉफिट परसेंट बताना है। तो यहां से आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। बहुत अच्छे, वेरी गुड, कुछ स्टूडेंट सही जा रहे हैं। तो दस दहा में सौ बटा आठ, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, सौ बटा आठ। अब सौ बटा आठ को बहुत स्टूडेंट नहीं बदल पाएंगे, साढ़े बारह परसेंट होगा। तो कैसे होगा, अभी यहाँ पे थोड़ा सा सीख लीजिए। सौ बटा आठ का मतलब होता है सौ को आठ से भाग करना। तो आठ एकम क्या होगा, आठ, दस में से आठ जा दो और ये होगा जीरो, फिर आठ दुना के सोलह हो जाएगा और यहाँ पे चार होगा, दशमलव लगाएंगे तो जीरो बढ़ जाएगा, ठीक है। तो आठ पच्चे क्या हो जाएगा दोस्तों, चालीस हो जाएगा, ठीक है। तो क्या हो गया, ट्वेल्व पॉइंट फाइव यानी कि साढ़े बारह परसेंट, ठीक है, बारह दशमलव पांच परसेंट। क्या पूछा था दोस्तों, लाभ प्रतिशत पूछा था, तो साढ़े बारह परसेंट यानी बारह दशमलव पांच परसेंट होगा, ठीक है। बारह दशमलव पांच परसेंट जितने भी स्टूडेंट का आंसर आया है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही हैं, बहुत अच्छे, वेरी गुड। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे। ध्यान दीजिए, तो ये हम आपको पूरा यहाँ पे एक्सप्लेन कर रहे हैं ताकि आप लोग समझ सके। नहीं एक्सप्लेन करते तो आप यहीं पे कर लेते। अस्सी रुपए में खरीदा, नब्बे रुपए में बेच दिया, दस रुपए का लाभ हुआ। किस पे लाभ हो रहा है, अस्सी रुपए यानी क्रय मूल्य दस बटा अस्सी गुने सौ, ठीक है, जीरो से जीरो यानी सौ बटा का आठ यानी कि ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट। आप डायरेक्ट चाहते तो यहाँ पे आंसर दे सकते, लेकिन हम ये इसलिए लिखे हैं ताकि आप लोग समझ सके। बेसिक से हम इसलिए यहाँ पे एक्सप्लेन कर रहे हैं ताकि सभी स्टूडेंट समझ सके, यहाँ पे ये समझ सके क्रय मूल्य क्या होता है, विक्रय मूल्य क्या होता है, प्रॉफिट क्या होता है, प्रॉफिट परसेंट क्या होता है, ठीक है। तो यहाँ पे प्रॉफिट पूछता तो दस बोलते, लेकिन प्रॉफिट परसेंट पूछा है तो हम ऐसे निकाले। बहुत अच्छे, वेरी गुड। उम्मीद करते हैं सभी स्टूडेंट समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, आगे चलते हैं। अगला देखिएगा आप लोग, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए और नोट आप लोग जरूर करिएगा, ध्यान दीजिएगा, नोट आप लोग जरूर करिए। हाँ ध्यान दीजिए, अभी हम क्या निकाले थे, प्रॉफिट परसेंट। सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे, उम्मीद कर रहे हैं आप लोगों को अच्छा भी लग रहा होगा। अब यहाँ पे हम चलेंगे लेवल टू, ध्यान दीजिएगा ये आपका लेवल टू है। सभी स्टूडेंट धीरे धीरे समझिए, लेवल हम धीरे धीरे बढ़ाएंगे ताकि आप लोगों को समझ में आए। यहाँ पे आपको क्या करना है, पहले प्रॉफिट और प्रॉफिट परसेंट निकाले, अब लॉस और लॉस परसेंट निकालेंगे, हानि और हानि प्रतिशत निकालेंगे। कहने का मतलब यह है, ध्यान दीजिए, एक वस्तु को दो सौ रुपए में खरीद कर एक सौ पचास रुपए में बेच दिया गया, तो वस्तु पे कितने रुपए का हानि हुआ तथा कितने प्रतिशत का हानि हुआ। तो ध्यान दीजिए, ज्यादा आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। क्या है दोस्तों, दो सौ रुपए में खरीदा गया है यानी कि क्रय मूल्य सीपी कॉस्ट प्राइस क्या है दोस्तों, दो सौ रुपए है। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, कितना है दोस्तों, दो सौ रुपए है, ठीक है। और एक सौ पचास रुपए में बेचा गया है यानी क्या है दोस्तों, एसपी विक्रय मूल्य क्या है दोस्तों बताइएगा, एक सौ पचास, एक सौ पचास रुपए है। अब बताइए, दो सौ रुपए में आप कोई वस्तु खरीदे, सिंपल भाषा में समझिए, एक सौ पचास रुपए में बेच देंगे तो क्या आप क्या आपको लाभ होगा या हानि होगा?
देखिए विक्रय मूल्य क्या है, छोटा है क्रय मूल्य से। सिंपल भाषा में आप ये समझिए, दो सौ रुपए में खरीदे 150 में बेच दिए तो क्या होगा, हानि होगा, यानी क्या होगा, लॉस होगा। तो लॉस कितने का होगा दोस्तों, 200 माइनस, ध्यान दीजिए 200 माइनस 150, मतलब क्या हो जाएगा दोस्तों बताइएगा, लॉस क्या हो जाएगा, 200 में से 150 घटाएंगे तो क्या होगा, 50। यानी ये पूछा है दोस्तों वस्तु पे कितने रुपए का हानि हुआ, तो हानि दोस्तों 50 रुपए, पहले का आंसर आ गया 50 रुपए। अब पूछ रहा है दोस्तों कितने प्रतिशत का हानि हुआ, प्रतिशत हानि यानी लॉस परसेंट पूछ रहा है। तो लॉस परसेंट बराबर क्या होता है दोस्तों, लॉस बटा सीपी, ध्यान दीजिए इंटू हंड्रेड, यही होता है ना, ध्यान दीजिए। तो आप इसको यहां पे कर सकते हैं, 50 का हानि हुआ, क्रय मूल्य दोस्तों क्या है 200, तो 50 बटा 200 गुने क्या होगा दोस्तों आपका 100, 50 बटा 200 गुने 100 आप इसको कटा सकते हैं। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं दोस्तों लॉस परसेंट बराबर 50 बटा 200 गुने 100, ठीक है। तो 50 चौको 200, 4 से कटाएंगे तो 25 बार में, ठीक है, क्या होगा 25 परसेंट। लॉस परसेंट बराबर क्या होगा दोस्तों 25 परसेंट, ये परसेंट में है, ठीक है, बहुत अच्छे, 25 परसेंट का लॉस, हाँ बहुत अच्छे, वेरी गुड। उम्मीद करते हैं सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे। ये आपका पहले का आंसर रहा, लॉस कितने का हुआ 50 का, लॉस परसेंट क्या हुआ दोस्तों 25 परसेंट, वेरी गुड। जितने भी स्टूडेंट का आंसर आया है 50, 25, और ये एकदम सही है, बहुत अच्छे, वेरी गुड, ठीक है। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट अच्छे से समझ रहे होंगे और आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, ठीक है। हाँ, तो ये आपका लेवल टू रहा, ठीक है। आप चाहते तो यहाँ पे डायरेक्ट भी कर सकते थे, या कि लॉस कितने का हुआ 50 का हुआ, तो पहले का आंसर 50, और लॉस परसेंट यानी हानि प्रतिशत पूछ रहे हैं तो 50 का हानि हुआ, क्रय मूल्य क्या है 200 गुने 100, ठीक है। तो 50 चौको 200, 4 से कटाएंगे तो ये 25 बार में यानी 25 परसेंट, लॉस परसेंट 25 परसेंट, ठीक है। तो आप इतना कर सकते थे, इतना हम इसलिए लिख रहे हैं ताकि आप सभी स्टूडेंट अच्छे से समझ सके, ठीक है, इसलिए हम ये इतना लिखें। चलिए आगे चलते हैं, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, प्रश्नों को नोट जरूर करिए। चलिए आगे देखिए, अगला आपका है लेवल टू का ही है, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए। ये भी जो क्वेश्चन है दोस्तों लेवल टू का है, ठीक है, ध्यान दीजिए। लेवल टू का क्वेश्चन है, क्वेश्चन है एक कॉपी को पांच रुपए में खरीद कर तीन रुपए में बेच दिया गया तो कितने रुपए का हानि हुआ तथा कितने प्रतिशत का हानि हुआ। टेस्ट के तौर पे है, आप लोग भी सॉल्व करते रहिए, साथ में कॉपी पेन लेके बैठे हैं तो। यहाँ पे क्या दिया हुआ है दोस्तों, एक कॉपी को पांच रुपए में खरीद कर, यानी खरीद कर मतलब क्रय मूल्य मतलब कॉस्ट प्राइस मतलब सीपी। क्या है दोस्तों सीपी क्या है, पांच रुपए है। क्या है दोस्तों सीपी पांच रुपए है और तीन रुपए में बेच दिया गया मतलब सेलिंग प्राइस मतलब विक्रय मूल्य, ध्यान दीजिएगा क्या है दोस्तों, मतलब एसपी क्या है दोस्तों, तीन रुपए है। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, क्या है, तीन रुपए है। तो इस दशा में क्या होगा, अगर आप कोई वस्तु पांच रुपए में खरीद रहे हैं और तीन रुपए में बेच दे रहे हैं तो क्या होगा आपको दोस्तों, लाभ होगा कि हानि होगा? इस दशा में सदैव हानि होगा, क्योंकि सीपी बड़ा है और एसपी छोटा है, तो क्या होता है दोस्तों, हानि होता है। आप सिंपल भाषा में सोच सकते हैं, पांच रुपए में खरीदे, तीन रुपए में बेच दिए, तो क्या होगा यहाँ पे आपको हानि होगा, यानी लॉस होगा। लॉस कितने का होगा दोस्तों, फाइव माइनस थ्री, मतलब दोस्तों लॉस क्या होगा आपको दोस्तों बताइएगा, लॉस बराबर क्या होगा, टू, पांच में से तीन घटाएंगे दो, तो हानि जो पूछ रहा है दोस्तों कितने रुपए का हानि हुआ, तो दो रुपए का। और पूछ रहा है कितने प्रतिशत का हानि हुआ, तो लॉस परसेंट निकालेंगे। लॉस परसेंट बराबर क्या होता है दोस्तों बताइएगा सभी स्टूडेंट, लॉस बटा का सीपी, सभी स्टूडेंट ध्यान देंगे, गुने क्या होता है सौ। ये क्या होता है, लॉस परसेंट का फॉर्मूला होता है, ठीक है। प्रॉफिट परसेंट के लिए प्रॉफिट बटे सीपी इंटू हंड्रेड होता है, ठीक है। अब ज्यादा कुछ नहीं करना है, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट। तो देखिए लॉस परसेंट हमें बताना था, तो लॉस परसेंट बराबर लॉस यानी दो रुपए का लॉस हुआ। सीपी दोस्तों क्या है, क्रय मूल्य क्या है, पांच, यानी पांच रुपए पे दो रुपए का हानि होता है, तो दो बटा पांच गुने क्या करेंगे दोस्तों, सौ करेंगे, ठीक है। अब देखिए पांच से सौ कटेगा, पांच दूना के दस और ये जीरो बीस, बीस दूना के चालीस, क्या होगा दोस्तों, बीस दूना के चालीस। लॉस परसेंट बराबर दोस्तों क्या होगा, सभी स्टूडेंट बताइएगा, लॉस परसेंट बराबर क्या होगा, चालीस परसेंट। क्या हो जाएगा, चालीस परसेंट। आप परसेंट लिख सकते हैं, लॉस बराबर चालीस परसेंट। वेरी गुड, बहुत अच्छे, दो और चालीस जितने भी स्टूडेंट का आंसर आया है, ठीक है। लॉस परसेंट क्या होगा, चालीस परसेंट, ठीक है, हाँ चालीस परसेंट, वेरी गुड, बहुत अच्छे, जितने भी स्टूडेंट का आंसर आया आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। इसको देखिए, इतना हम इसलिए समझा रहे हैं ताकि आप लोगों को दिमाग में बैठ जाए क्रय मूल्य क्या होता है, विक्रय मूल्य क्या होता है, लॉस क्या होता है, लॉस परसेंट क्या होता है। इसलिए हम इसको बार बार लिख रहे हैं ताकि आप लोग समझ सके। बार बार लिखने की इसमें कोई जरूरत नहीं है। आप यहीं पे देखते, पांच रुपए में खरीदा, तीन रुपए में बेच दिया, तो इसे लॉस कितने का हो गया दोस्तों, दो रुपए का हो गया। और लॉस परसेंट क्या होगा दोस्तों, दो का, दो का हो रहा है लॉस परसेंट, यानी कि दो, और क्रय मूल्य क्या है दोस्तों, पांच, और गुने आप करेंगे सौ, ठीक है। तो पांच बीस से सौ होता है, यानी पांच दूना दस जीरो, बीस दूना के चालीस, तो लॉस परसेंट बराबर दोस्तों क्या होगा, चालीस परसेंट। ये आंसर हो जाएगा। यहीं पे आप चाहते तो कर लेते, ठीक है, यहीं पे, लेकिन ये चीज आप नोट करिएगा अगर आपको बेसिक से पढ़ रहे हैं, समझ रहे हैं, सीख रहे हैं तो, ठीक है। बहुत अच्छे, वेरी गुड। उम्मीद करते हैं सभी स्टूडेंट अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे, बहुत अच्छे। चलिए आगे चलते हैं, आगे देखिए सभी स्टूडेंट, आगे देखिए सभी स्टूडेंट, ध्यान दीजिएगा, नोट आप लोग करिएगा, ठीक है। अब चलिए लेवल आपका थोड़ा सा बढ़ाते हैं, लेवल आपका थोड़ा सा बढ़ाते हैं, लेवल थ्री में चलिए। किसमें दोस्तों, लेवल थ्री।
लेवल जीरो हम आपको कराएं, लेवल वन, लेवल टू हो गया, अब लेवल थ्री, धीरे धीरे आपकी लेवल हम बढ़ाएंगे, ठीक है। अभी जब आप दोस्तों लेवल टेन, इलेवन, ट्वेल्व, यानी कि हम थ्री फोर के बाद आगे आपको बढ़ा देंगे तो लेवल टेन, ट्वेंटी, टेन, ट्वेल्व, उसके बाद से ट्वेंटी तक जाएगा, ठीक है। तो उसमें क्या होगा, आपको समस्या नहीं होगी, तब आप एकदम अच्छे से धड़ल्ले से क्वेश्चन को सॉल्व करने लगेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए है, एक वस्तु चालीस रुपए में खरीदी गई तथा बीस परसेंट के लाभ पर बेच दी गई, तो वस्तु का विक्रय मूल्य ज्ञात करें। क्या पूछ रहा है दोस्तों, चालीस रुपए में खरीदी गई, बीस परसेंट के लाभ पर बेच दी गई, वस्तु का विक्रय मूल्य ज्ञात करें। यहां पे हम आपका थोड़ा सा लेवल बढ़ा रहे हैं ताकि आप लोग समझ सके। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, यहां पे ध्यान दीजिए। वस्तु को कितने रुपए में खरीदी गई दोस्तों, चालीस रुपए में। सीपी दोस्तों इसका क्या है, चालीस रुपए है, ठीक है। और यहां पे क्या करा, बीस परसेंट के लाभ पे बेचा गया। प्रॉफिट परसेंट दोस्तों क्या है, बीस परसेंट है। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए। तो पूछ रहा है वस्तु का विक्रय मूल्य कितने रुपए में बेचा गया, तो आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है दोस्तों, परसेंटेज में हम आपको बताए हैं, चालीस का आप बीस परसेंट निकाल लीजिए, चालीस का बीस परसेंट निकाल लीजिए, तो चालीस का बीस परसेंट दोस्तों क्या होगा बताइएगा, चार दूना के आठ रुपए होगा। यानी दोस्तों इसमें समझिएगा सभी स्टूडेंट, एसपी इसका क्या होगा दोस्तों बताइए, यहाँ पे सीपी चालीस है, ध्यान दीजिएगा, और इस पे प्रॉफिट क्या है दोस्तों, विक्रय मूल्य में क्या होगा, इसमें प्रॉफिट हो रहा है ना, प्लस प्रॉफिट आठ, एसपी क्या हो जाएगा दोस्तों फोर्टी एट, एसपी क्या हो जाएगा फोर्टी एट, अड़तालीस रुपए। विक्रय मूल्य क्या होगा अड़तालीस रुपए, ये रुपए में है, परसेंटेज में भी कुछ स्टूडेंट सोच सकते हैं, परसेंटेज में नहीं है, अड़तालीस रुपए है। यहां विक्रय मूल्य पूछा है, प्रतिशत नहीं पूछा है। कुछ स्टूडेंट प्रतिशत में जवाब दे रहे हैं, ठीक है, प्रतिशत में नहीं होगा, क्या होगा विक्रय मूल्य अड़तालीस रुपए। ये तो रहा दोस्तों बेसिक चीज आपको, लेकिन ऐसे नहीं करना है। आगे प्रश्न में आपको ऐसे नहीं करना है, प्रश्न में आगे आपको कैसे सॉल्व करना है ध्यान दीजिए। अब यहाँ पे एक छोटा सा हम आपको कॉन्सेप्ट क्लियर करते हैं, ध्यान दीजिए। जब कभी भी दोस्तों ध्यान दीजिए, जब कभी भी दोस्तों लाभ बोलेगा, प्रतिशत में लाभ बोलेगा तो उसमें सौ में जोड़ के लिखेंगे डायरेक्ट निकालने के लिए, हानि बोलेगा उसे सौ से घटा के लिखेंगे, ठीक है। समझिए कैसे लिखेंगे हम आपको बता रहे हैं। इसमें क्या पूछ रहा है, विक्रय मूल्य पूछ रहा है, तो चालीस रुपए क्या है दोस्तों उसका क्रय मूल्य है, बीस परसेंट के लाभ पे पूछ रहा है दोस्तों, बीस परसेंट लाभ पर बेच रहा है और विक्रय मूल्य पूछ रहा है, तो बीस परसेंट लाभ का मतलब दोस्तों होगा डायरेक्ट चालीस का एक सौ बीस परसेंट। अगर बीस परसेंट हानि पूछता तो डायरेक्ट आप बोलते चालीस का अस्सी परसेंट, यानी जो भी प्रतिशत लाभ या हानि होगा उसको हम क्या करेंगे, सौ में जोड़ के या सौ में घटा के लिखेंगे। जोड़ेंगे किसे, लाभ को सौ में जोड़ के लिखेंगे, हानि को सौ से घटा के लिखेंगे। समझिएगा क्वेश्चन पे बीस परसेंट लाभ बोल रहा है तो गुने क्या करेंगे, एक सौ बटा सौ, यानी डायरेक्ट 120 परसेंट निकालेंगे, डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। देखिए दो जीरो है नीचे, दो जीरो ऊपर, बारह चौक क्या हो जाएगा अड़तालीस, तो उसका विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा अड़तालीस रुपए हो जाएगा। ठीक है, ध्यान दीजिए, अगर यहां पे लाभ ना दे के दोस्तों हानि देता, लाभ ना दे के हानि देता तो हम कैसे निकालते बताइएगा। लाभ ना दे के हानि देता तो क्या करते, चालीस रुपए तो उसका दोस्तों खरे मूल्य है, खरीदा है चालीस रुपए में, हानि बोलता तो सौ में से बीस घटाएंगे, डायरेक्ट आप इसका क्या निकालते दोस्तों अस्सी परसेंट निकालते। ठीक है, तो जीरो से जीरो, दो जीरो से क्या होगा, दो जीरो कैंसिल, चार बटे बत्तीस। ये क्या हो जाता दोस्तों, अगर इसमें बीस परसेंट की हानि होता तो इसका विक्रय मूल्य क्या होता, बत्तीस रुपए होता। ठीक है, ये चीज सीखिए, आप डायरेक्ट निकालना सीखिए, ये नहीं कि आप इसमें परसेंटेज निकाल के और आठ रुपए निकाल के जोड़ के अड़तालीस करेंगे, नहीं, ये बच्चों वाला हो गया। ठीक है, यहाँ पे अब आपका लेवल धीरे धीरे बढ़ रहा है तो आप सभी स्टूडेंट डायरेक्ट निकालना भी सीखिए। ठीक है, डायरेक्ट निकालना आपको सीखना पड़ेगा। डायरेक्ट निकालना सीखेंगे तो तुरंत आप दोस्तों दिमाग में ही इसको सॉल्व कर लेते, दिमाग में ही आप इसको सॉल्व कर लेते, आपको इतना लिखने की जरूरत नहीं होती। ध्यान दीजिए, बीस परसेंट लाभ मतलब एक सौ बीस, एक सौ बीस गुने चालीस बटा सौ यही होता है ना, जीरो से जीरो कट जाएगा, यानी कि समझिएगा सभी स्टूडेंट बारह चौक अड़तालीस, डायरेक्ट बोलते हैं अड़तालीस। ठीक है, डायरेक्ट आप बोलते हैं चालीस गुने एक सौ बीस बटा सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, बारह चौक अड़तालीस, विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा अड़तालीस हो जाएगा। हाँ, अड़तालीस परसेंट नहीं अड़तालीस। ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड, सभी स्टूडेंट एकदम सही है, समझदार हैं, आप लोग समझ रहे हैं। ठीक है, चलिए ये डायरेक्ट वाला, ये वाला आप लोग समझिएगा, ये जो हम आपको सेकंड मेथड बताए हैं ये इंपॉर्टेंट है, इसे आप लोग सीखिए। ये तो बेसिक रहा, हम आप लोग को सिखा दिए। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। आगे देखिएगा लेवल आपका धीरे धीरे बढ़ेगा, परेशान आप लोगों को नहीं होना है, अच्छे से देखिए। हाँ, ये भी उसी टाइप का क्वेश्चन है, तो इसमें आपको बेसिक से नहीं लगाना है, डायरेक्ट बताना है। एक वस्तु 450 रुपए में खरीदी गई, यदि उसे 10% लाभ में बेचा गया तो उसे कितने रुपए का लाभ हुआ तथा उसका विक्रय मूल्य ज्ञात करें। यहां पे क्या करना है आपको, दोनों निकालना है। यहां पे क्या निकालना है, दोनों, क्योंकि ये पूछा है कितने रुपए का लाभ हुआ और तथा उसका विक्रय मूल्य ज्ञात करें। विक्रय मूल्य के लिए तो आप डायरेक्ट निकाल सकते हैं, और इसमें पूछ रहा है कितने रुपए का लाभ हुआ, तो 10% का लाभ हुआ है। ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, यहां पे कितने रुपए में खरीदा गया है दोस्तों, सीपी क्या है, अच्छे से समझिए। सीपी दोस्तों क्या है, 450 रुपए है। ठीक है, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, ये रुपए में है, ये रुपए में है, अच्छा से लिख देते हैं। देखिए सीपी दोस्तों क्या है, सीपी क्या है? 450 रुपए है, ठीक है। और 10 परसेंट लाभ, प्रॉफिट क्या है दोस्तों? प्रॉफिट परसेंट क्या है दोस्तों? 10 परसेंट, यही है ना, प्रॉफिट परसेंट 10 परसेंट। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए। तो पूछ रहा है तो उसे कितने रुपए का लाभ हुआ, तो 450 का 10 परसेंट यही तो लाभ होगा, बताइएगा प्रॉफिट क्या होगा दोस्तों? 450 का 10 परसेंट प्रॉफिट सिर्फ निकालना है, तो आपको कुछ नहीं करना है दोस्तों। प्रॉफिट बराबर क्या होगा दोस्तों? सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, प्रॉफिट बराबर क्या होगा? 450 का क्या निकालना है दोस्तों? 10 परसेंट, दस परसेंट मतलब दस बटा सौ, ध्यान दीजिएगा। तो यहां पे दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, तो प्रॉफिट कितने का हुआ दोस्तों? 45। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, कितने का हुआ? 45। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, प्रॉफिट कितने का हो गया दोस्तों? प्रॉफिट सिर्फ बताना हो तो 45 रुपीस, पैंतालीस रुपए का लाभ हुआ। पूछ रहा है उसका विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य मतलब ये जुड़ जाएगा 450 में। एसपी क्या होगा दोस्तों? इसमें 10 परसेंट का लाभ भी जोड़े तो क्या हो जाएगा? 450। सभी स्टूडेंट ध्यान देंगे, ये रुपए में आपका 450 प्लस कितना? 45 रुपीज, ठीक है। तो विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा बताइएगा? 45 रुपए जब इसमें जोड़ देंगे तो 495, ये आपका आंसर हो जाएगा। एक प्रॉफिट होगा और एक क्या होगा? विक्रय मूल्य होगा। हाँ, बहुत अच्छे, सभी स्टूडेंट उम्मीद कर रहे हैं समझ रहे हैं, समझने का प्रयास करिए, ध्यान दीजिए। आप चाहते तो दोस्तों यहाँ पे इसका दोस्तों 10 परसेंट निकालते तो 45 कितने रुपए का लाभ हुआ? 45 रुपए का। विक्रय मूल्य अगर डायरेक्ट पूछता तो क्या करते दोस्तों? डायरेक्ट अगर एसपी आपको निकालना होता तो 450 का क्या करते? 10 परसेंट का लाभ है तो मतलब 110 बटा सौ, यही तो करते, इसी को तो करते। 10 परसेंट का लाभ अगर पूछता विक्रय मूल्य, दो जीरो है दो जीरो कैंसिल, 45 गुने दोस्तों 11, 45 दहा में 450 और 45 495, 495, ये डायरेक्ट विक्रय मूल्य इससे निकाल लेते। लेकिन इसमें पूछा था क्या दोस्तों? प्रॉफिट पूछा था, तो प्रॉफिट के लिए 450 का 10 परसेंट निकालिए 45 रुपए और इसमें जोड़ दिए तो टोटल ये विक्रय मूल्य। हम्म, बहुत अच्छे, वेरी गुड। उम्मीद कर रहे हैं सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे हैं। हाँ, ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट। क्रय मूल्य क्या है? क्रय मूल्य क्या है? 450, विक्रय मूल्य चार सौ पंचानवे, क्योंकि 10 परसेंट का क्या है दोस्तों इसमें प्रॉफिट है, तो 450 का 10 परसेंट यहाँ पे हम निकाले हैं 45 रुपए, यही 45 रुपए इसमें जोड़ दिए हैं तो चार सौ पंचानवे रुपए आ गया। बहुत अच्छे, उम्मीद करें आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे। डायरेक्ट सेलिंग प्राइस निकालने के लिए 450 का 110 परसेंट निकाल दिए, तुरंत ये भी आ गया। आप चाहे तो ऐसे भी कर सकते थे, लेकिन इसमें लाभ भी पूछा था तो इसलिए हम 10 परसेंट निकाले, ठीक है।
समझ आ गया होगा आप लोगों को, उम्मीद करते हैं सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे। इसमें ज्यादा कुछ नहीं था, दस परसेंट निकाल दिए हैं तो प्रॉफिट आ गया है ना पैंतालीस, ठीक है, हाँ बहुत अच्छे, वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोग देखिएगा, क्वेश्चन नंबर नाइन। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिएगा, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, नोट आप लोग जरूर करिए, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन ये है, एक वस्तु साठ रुपए में बेचने पे बीस परसेंट का लाभ प्राप्त होता है, वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात करें। ध्यान दीजिए, ये जो है दोस्तों इंपॉर्टेंट टाइप का क्वेश्चन है, question number nine important type का क्वेश्चन है, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे, इसका आंसर आप लोग भी देने का प्रयास करेंगे। एक वस्तु को दोस्तों साठ रुपए में बेचने पे बीस परसेंट का लाभ प्राप्त होता है, वस्तु का क्रय मूल्य पूछ रहा है, क्या होगा? ध्यान दीजिए, क्रय मूल्य मतलब हंड्रेड परसेंट का मान पूछ रहा है और यहां बोल रहा है दोस्तों, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिएगा, साठ रुपए में बेचने पे क्या होता है, बीस परसेंट का लाभ होता है, यानी ये एक सौ बीस परसेंट क्या है दोस्तों, साठ के बराबर है। ऐसे सीखिए आप लोग, सीखिए यहाँ पे सभी स्टूडेंट, एक सौ बीस परसेंट क्या है, यहाँ क्या बोल रहा है, बीस परसेंट का लाभ होता है। कब होता है दोस्तों, जब साठ रुपए में बेचता है, यही तो कह रहे हैं, एक वस्तु को साठ रुपए में बेचने पे बीस परसेंट का लाभ होता है। तो ध्यान दीजिएगा, और वस्तु का क्रय मूल्य पूछा है, यानी कि एक सौ बीस परसेंट बराबर दोस्तों क्या है, साठ रुपए, और वस्तु का क्रय मूल्य, क्रय मूल्य मतलब दोस्तों हंड्रेड परसेंट का मान पूछा है, तो हंड्रेड परसेंट बराबर क्या होगा दोस्तों, बताइएगा सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, बहुत अच्छे, वेरी गुड, सभी स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं, लेकिन आंसर आप लोगों का भी क्या हो रहा है, गलत आ रहा है मैक्सिमम स्टूडेंट, ध्यान दीजिए। तो यहां पे क्या होगा, साठ बटा का एक सौ बीस, क्रय मूल्य के लिए हंड्रेड परसेंट निकालेंगे, ठीक है, कुछ नहीं, साठ दुना के एक सौ बीस, दो से दोस्तों क्या होगा, कटेगा, क्या होगा, पचास, यानी हंड्रेड परसेंट बराबर दोस्तों क्या होगा, पचास रुपए। ये हंड्रेड परसेंट जो दोस्तों है ये आपका क्या है, सीपी है, ठीक है, हंड्रेड परसेंट मतलब सीपी, ठीक है। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, आंसर आप लोगों का गलत आ रहा है, नहीं समझ पाए यहां पे, हाँ क्या होगा, पचास रुपए होगा। यहां पे समझिए, साठ रुपए में बेचने पे बीस परसेंट का लाभ होता है, यानी इसमें बीस परसेंट का लाभ भी है। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, इसमें क्या है, बीस परसेंट लाभ भी है, तो बीस परसेंट लाभ का मतलब क्या होता है, एक सौ बीस परसेंट। एक सौ बीस परसेंट क्या है दोस्तों, साठ है, तो सौ परसेंट मतलब सीपी बताना है, तो हंड्रेड परसेंट बराबर साठ बटा एक सौ बीस, सीपी बताना है तो गुने सौ, तो साठ दुना के एक सौ बीस, दो से पचास, पचास रुपए क्या होगा दोस्तों, इसका क्या होगा, क्रय मूल्य होगा। हाँ पचास रुपए, ये रुपए में है, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, ये रुपए में है।
आप समझ में आ रहा होगा। एक बार प्रश्न को ध्यान से पढ़िए, इसीलिए तो कहते हैं ध्यान से पढ़िए। एक वस्तु को साठ रुपए में बेचने पे बीस परसेंट का लाभ प्राप्त होता है, यानी कि साठ रुपए में बीस परसेंट लाभ भी है, तो एक सौ बीस परसेंट बराबर क्या है, साठ रुपए है। तो वस्तु का क्रय मूल्य, क्रय मूल्य कभी भी निकालना हो तो क्या करेंगे, हंड्रेड परसेंट, यानी हंड्रेड परसेंट मतलब ये सीपी निकाले हैं, तो साठ बटा का एक सौ बीस गुने सौ, गुने सौ मतलब सीपी, ठीक है। तो ये साठ गुना के एक सौ बीस, दो से सौ कटा पचास रुपए, पचास रुपए आंसर होगा, पचास परसेंट नहीं पचास रुपए। हाँ पचास रुपए जितने भी स्टूडेंट का आंसर आया, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, सीखिए, यही चीज सीखना है, ठीक है। बहुत से स्टूडेंट को अभी तक आसान लग रहा था जब हम बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर कर रहे थे, जब बेसिक कॉन्सेप्ट भी क्लियर नहीं रहेगा तो आसान आपको कैसे लगेगा। बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर करिएगा, अगर आप उसको छोड़े हैं, स्किप किए हैं, तो उसे आप जरूर पढ़िएगा, समझिएगा, उसे उसे ही आपको सीखना है। अगर वो सीख गए तो आपका दोस्तों profit and loss पे पूरा कमांड हो जाएगा। और परसेंटेज के बाद हम इसलिए करा रहे हैं क्योंकि परसेंटेज में हमें ये सारी चीजें आपको निकालना सिखा चुके हैं। 120% बराबर 60, तो 100% बराबर क्या होगा, 60 बटे एक सौ बीस गुने सौ, ठीक है। तो परसेंटेज वाला ध्यान दीजिए, परसेंटेज वाला भी चैप्टर आप लोग पूरा कंफर्म जरूर कर लीजिएगा, अच्छे से क्लियर कर लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, ठीक है। चलिए, बहुत अच्छे, वेरी गुड, बहुत अच्छे। चलिए ध्यान दीजिए, अब आगे चलते हैं। अब हम डायरेक्ट चलेंगे। अब यहाँ पे आप लोगों को सीपीएसपी नहीं निकालना, सीपीएसपी निकालेंगे कंफ्यूज होंगे, सीपीएसपी नहीं निकालना है। देखिए आगे देखिए, इस क्वेश्चन को देखिए, डायरेक्ट करना है। यहाँ पे सीपी और एसपी कुछ नहीं निकालना है, ध्यान दीजिएगा। रामलाल ने 12% लाभ लेकर अपने घोड़े को 616 रुपए में बेच डाला। घोड़े का क्रय मूल्य क्या था? क्रय मूल्य पूछ रहा है दोस्तों, ध्यान दीजिए, क्रय मूल्य पूछ रहा है मतलब सीपी, ध्यान दीजिए क्या पूछ रहा है, क्रय मूल्य। क्रय मूल्य का मतलब दोस्तों क्या होता है, सीपी। सीपी का मतलब क्या होता है, ध्यान दीजिएगा, हंड्रेड परसेंट इसका मूल्य, ये पूछ रहा है, यही तो पूछ रहा है ना, ध्यान दीजिए। तो आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है, ज्यादा कुछ नहीं करना है, लेवल आपका धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है, ध्यान दीजिएगा। रामलाल ने 12% लाभ लेकर अपने घोड़े को 616 रुपए में बेचा है। 12% लाभ का मतलब क्या होता है दोस्तों, 112%। आपको अब ऐसे सीखना है। 12% हानि पूछता बताता तो क्या करते दोस्तों, 100 में से घटा के लिखते। अभी हम आप लोगों को बताए हैं पिछले क्वेश्चन में, लाभ को 100 में जोड़ के लिखेंगे, हानि को 100 में घटा के लिखेंगे। तो कहने का मतलब यह है दोस्तों, 12% लाभ लेकर बेचा है, मतलब क्या दोस्तों, क्रय मूल्य पे 12% अधिक किया तो विक्रय मूल्य 616 हुआ, ठीक है, यानी कि 112% है, ठीक है। 112% किसके बराबर है दोस्तों, 616 रुपए के, ठीक है। तो पूछ क्या रहा है दोस्तों, क्रय मूल्य पूछ रहा है। क्रय मूल्य मतलब सीपी, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, 100%। ये क्या होता है दोस्तों, ये होता है आपका सीपी, मतलब कि क्रय मूल्य ये होता है। ये पूछ रहा है तो ध्यान दीजिए 112% बराबर 616, तो 100% बराबर क्या होगा, 616 बटा का 112 गुने क्या होगा दोस्तों आपका 100 गुने 100, इसलिए क्योंकि हमें सीपी क्रय मूल्य बताना है। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए। अब देखिए आप इसको अब कटा सकते हैं, ध्यान दीजिए किससे कटेगा, ये सात से कटा लीजिए। ध्यान दीजिए सात एकम सात, सात छक्के बयालीस, इसे देखिए सात बटे छप्पन, ध्यान दीजिएगा, उसके बाद से सात बटे छप्पन, इसे देखिए आठ से कटाइए, आठ दूना के सोलह, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी होता है तो ग्यारह हो जाएगा, दो से इसे कटाएंगे तो दो पच्चे दस पचास, ग्यारह गुने पचास करेंगे तो दोस्तों क्या हो जाएगा, ग्यारह पच्चे पचपन, पांच सौ पचास रुपए। हंड्रेड परसेंट यानी क्रय मूल्य क्या होगा, पांच सौ पचास रुपए होगा। यानी कहने का मतलब है सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, 550 रुपए जितने भी स्टूडेंट का आंसर आया आप सभी स्टूडेंट सही है। यहाँ पे क्या बोला था प्रश्न को पहले कॉन्सेप्ट क्लियर करिए। 12% लाभ लेकर अपने घोड़े को 616 रुपए में बेच डाला, यानी कि 112% पे बेचा है 616 में। तो पूछ रहा है क्रय मूल्य मतलब सीपी यानी 100% का मूल्य, तो 100% बराबर क्या होगा, 616 बटा 112 गुने 100, 550। जितने भी स्टूडेंट का आंसर आया है आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। तो क्या होगा दोस्तों, क्रय मूल्य 550 रुपए होगा। ये रुपए में है, ठीक है, रुपए में है, कंफ्यूज ना होइएगा। 550 रुपए यहां पे लिख देते हैं। क्या हुआ था दोस्तों, 550 रुपए। ये आपका क्या हो गया आंसर है। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड। जितने भी स्टूडेंट का 550 आया है आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, धीरे धीरे आप लोगों का लेवल बढ़ रहा है, ठीक है, अच्छे से बस समझिए, डायरेक्ट निकालना सीखिए। अब ये नहीं कि आप लोग निकालेंगे, घटाएंगे, गुना करेंगे, वैसे कंफ्यूज होंगे, ठीक है। देखिए 11 नंबर का क्या है क्वेश्चन है, 11 नंबर का क्वेश्चन है, हाँ ध्यान दीजिएगा, 11 नंबर का क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये है, 8000 रुपए की एक फोन को 25% की हानि पर बेच दिया गया। ध्यान ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, 8000 रुपए की एक फोन को 25% की हानि पर बेच दिया गया, तो फोन का विक्रय मूल्य ज्ञात करें। कितने परसेंट हानि पर बेच दिया गया, 25% की हानि पे। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, यानी 8000 रुपए की फोन है दोस्तों, यानी इसका सीपी जो है दोस्तों क्या है, 8000 है, 25% हानि पे बेचा गया है। हानि को क्या लिखते हैं दोस्तों बताइएगा, हानि को क्या करते हैं, 100 से घटा के, यानी आठ विक्रय मूल्य निकालने के लिए आप डायरेक्ट क्या करेंगे, 25% घटा के यानी 75% डायरेक्ट निकालेंगे। 8000 का क्या निकालेंगे, 75%।
ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, ज्यादा कुछ नहीं करना है, अच्छे से देखिए। यहाँ पे अब आपको एक बार और समझाते हैं। आठ हजार रुपए की एक फोन को पच्चीस परसेंट की हानि पर बेच दिया गया तो फोन का विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य पूछ रहा है मतलब एसपी पूछ रहा है। क्या होगा दोस्तों, डायरेक्ट आप देखिए आठ हजार का क्या करेंगे, पच्चीस परसेंट हानि मतलब पचहत्तर परसेंट, पचहत्तर परसेंट का मतलब पचहत्तर बटा सौ। ये सब आपको क्लियर होगा, परसेंटेज में कराए हुए हैं। बहुत अच्छे, very good, maximum student answer दे रहे हैं। पच्चीस या पचहत्तर, पच्चीस चौको सौ, चार से कटेगा दोस्तों, चार दुना के आठ और ये दो जीरो, तो दो हजार गुने तीन करेंगे तो क्या होगा, छह हजार रुपए। ठीक है, विक्रय मूल्य क्या होगा, छह हजार होगा। डायरेक्ट निकालना सीखिए। आठ हजार रुपए की एक फोन को पच्चीस परसेंट हानि पर बेच दिया गया तो फोन का विक्रय मूल्य क्या होगा, छह हजार रुपए। छह हजार रुपए जितने भी स्टूडेंट का आंसर आया है आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। छह सौ नहीं, छह हजार होगा, ध्यान दीजिएगा। आठ हजार का पचहत्तर परसेंट निकाल दीजिए। हाँ देखिए, मतलब पच्चीस परसेंट हानि का मतलब, हानि को दोस्तों क्या करते हैं, सौ से घटा के लिखते हैं, ध्यान दीजिएगा। हानि को सौ से घटा के लिखेंगे यानी कि हंड्रेड माइनस पच्चीस, तो क्या हो जाएगा दोस्तों, ये पचहत्तर परसेंट। अगर पचहत्तर परसेंट यानी पच्चीस परसेंट ये हानि हो गया तो पचहत्तर परसेंट डायरेक्ट निकालेंगे। अगर यही पच्चीस परसेंट लाभ होता दोस्तों तो क्या करते हैं, हंड्रेड प्लस पच्चीस यानी कि एक सौ पच्चीस परसेंट निकालते, ठीक है, अगर लाभ होता तो। लेकिन हानि को क्या करेंगे, सौ से घटा के लिखेंगे और लाभ को क्या करेंगे, सौ में जोड़ के लिखेंगे, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट क्लियर रखिए सभी स्टूडेंट, ध्यान दीजिए। चलिए उम्मीद करते हैं सभी स्टूडेंट समझ गए होंगे। वेरी गुड, बहुत अच्छे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोग देखिएगा, क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह, ध्यान दीजिए, अच्छे से देखिए, समझिए, तभी समझ में आएगा। एक टीवी को अठारह सौ रुपए में खरीदा गया तथा तीस प्रतिशत की हानि पर बेच बेचा गया, ठीक है, तो कितने रुपए का हानि हुआ तथा टीवी का विक्रय मूल्य क्या था? क्या पूछा है दोस्तों, एक टीवी को अठारह सौ रुपए में खरीदा गया तथा तीस प्रतिशत की हानि पर बेचा गया, तो कितने रुपए का हानि हुआ तथा टीवी का विक्रय मूल्य क्या था? ठीक है, यहाँ पे देखिए हानि के लिए आपको निकालना पड़ेगा, विक्रय मूल्य आप चाहे तो डायरेक्ट निकाल सकते हैं। ये देखिए अठारह सौ रुपए में खरीदा गया है, ठीक है, सीपी क्या है दोस्तों, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, कॉस्ट प्राइस क्या है अठारह सौ, तीस परसेंट की हानि पे बेचा गया है, यानी एसपी इसका क्या है, ध्यान दीजिएगा, एसपी तीस परसेंट की हानि, ध्यान दीजिए। तो आप डायरेक्ट यहां पे देखिए, लेकिन ये इसमें यह भी पूछा गया है तो कितने रुपए का हानि हुआ, तीस परसेंट का हानि हो रहा है तो लॉस के लिए हम क्या करेंगे, अठारह सौ का दोस्तों ध्यान दीजिएगा, और अठारह सौ का क्या करेंगे, अठारह सौ है, हाँ अठारह सौ का क्या करेंगे, तीस परसेंट निकालेंगे। अठारह सौ का क्या करेंगे, तीस परसेंट निकालेंगे। दो जीरो है, दो जीरो कैंसिल, अठारह तिहाई चौवन, पांच सौ चालीस, ठीक है।
540 रुपए का क्या हुआ, लॉस हुआ। फिर पूछ क्या रहा है दोस्तों हमसे, विक्रय मूल्य पूछ रहा है। तो एसपी क्या होगा दोस्तों, एसपी के लिए आप क्या करेंगे दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, 1800 माइनस, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, 1800 माइनस 540, ठीक है, 1800 माइनस 540। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए और इसको नोट आप लोग जरूर करिएगा, ठीक है। हाँ तो क्या हो जाएगा, वेरी गुड, बहुत अच्छे, 1260। कितने रुपए का हानि हुआ दोस्तों, हानि 540 का हुआ, ठीक है। विक्रय मूल्य पूछ रहा है तो घटा दीजिए 1800 में से 540, बारह सौ, बारह सौ साठ। हाँ बहुत अच्छे, वेरी गुड। जितने भी स्टूडेंट का 1260, 540 और 1260 आया है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ने की जरूरत है। यहाँ पे हम आप लोगों को एकदम बेसिक से सिखा रहे हैं, तो आप लोग सीखिए, मन लगा के अच्छे से तैयारी करिए। कहीं पे भी आपको कंफ्यूजन है, थोड़ा बहुत डाउट भी है, तो आप लोग हमसे पूछ सकते हैं। पूछने के लिए आप लोग स्वतंत्र हैं, ठीक है। फिर भी आपको अगर लगता है कि यहाँ पे नहीं पूछे तो आप लोग दोस्तों सभी स्टूडेंट इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा। इंस्टाग्राम पे SSC maker सर्च करिए और वहां पे क्या करिएगा, सभी स्टूडेंट जाके फॉलो कर लीजिए। SSC maker का इंस्टाग्राम आईडी आपको इंस्टाग्राम पे मिल जाएगा। इंस्टाग्राम पे SSC maker सर्च करिए, फॉलो कर लीजिए। कोई भी क्वेरी है, क्वेश्चन है तो वहां से आप पूछ सकते हैं, और कोई भी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन होगी तो वहां पे हम अपडेट करेंगे, ठीक है। तो सभी स्टूडेंट इंस्टाग्राम से जरूर जुड़ जाइए, ठीक है। इसका आंसर हो गया ये, बहुत अच्छे, 1260। अब देखिए ये तो इसमें पूछ दिया था कितने रुपए का हानि हुआ, तो ये बता दिए, ठीक है, ये आपका हो गया। और पूछा था टीवी का विक्रय मूल्य मतलब एसपी 1260, दोनों का आंसर यहाँ पे आ गया। अब देखिए यहां पे आपको डायरेक्ट विक्रय मूल्य निकालना होता दोस्तों तो 1800 का क्या करते, 30% की हानि पे बेचा है, डायरेक्ट 1800 का 70% निकालते, ठीक है। डायरेक्ट अगर दोस्तों हमें एसपी निकालना हो तो क्या करते हैं, 1800 का 70%, तो दो जीरो है, दो जीरो कट गया, अठारह सत्ते दोस्तों 126 और ये आपका एक जीरो, ठीक है, 1260 क्या हो जाता, 1260। इससे हम क्या करते हैं, डायरेक्ट क्या निकालते हैं दोस्तों, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, हाँ डायरेक्ट हम क्या करते हैं दोस्तों, 1260 निकाल लेते। डायरेक्ट दोस्तों अगर विक्रय मूल्य सिर्फ पूछता तो 1800 का 70% निकालते, क्योंकि यहां 30% हानि, 30% हानि का मतलब 100 माइनस थर्टी यानी कि 70%। ये करते, 30% का लाभ अगर होता तो 100 प्लस 30 130% निकालते, ठीक है। हाँ बहुत अच्छे, वेरी गुड। उम्मीद कर रहे हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे और सारा चीज आपको क्लियर होगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, धीरे धीरे आप लोग आगे भी बढ़ते रहिए।
धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे तभी कोर्स कंप्लीट होगा। ध्यान दीजिएगा, आप लोगों को थोड़ा सा समझना होगा, होमवर्क भी करना पड़ेगा। जो हम आप लोगों को डेली करा रहे हैं उसकी आप लोगों को प्रैक्टिस भी करना है। डेली प्रैक्टिस करेंगे तभी हम आगे बढ़ पाएंगे, अगर जो नहीं तो पीछे की तरफ जाएंगे तो इसमें महीनों नहीं साल लग जाएगा कोर्स कंप्लीट होने में, ठीक है। तो आप लोग अपने तरफ से खूब ज्यादा वर्क करिए, जितना पढ़ा रहे हैं उतना पढ़ के आइए और यहाँ पे फिर उसके बाद आगे पढ़िए, ठीक है। तो क्योंकि हम धीरे धीरे आगे की तरफ बढ़ेंगे, पीछे की तरफ नहीं बढ़ेंगे। ये नहीं पूछिएगा कि सर पहला क्वेश्चन कैसे बताए थे, दूसरा बता दीजिए, सर परसेंटेज का आठवां बता दीजिए, नहीं, ऐसी गलती बिल्कुल भी नहीं करना है, ठीक है। आपको आगे बढ़ना है, पीछे वाला आप लोग पढ़ते रहिए। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन, तेरह देखिए, इंपॉर्टेंट टाइप का क्वेश्चन है, अच्छे से देखिए। एक किताब को 10% की हानि पर एक सौ पैंतीस रुपए में बेच दिया जाता है, किताब का क्रय मूल्य ज्ञात करें। किताब का क्या बोल रहे हैं, क्रय मूल्य, मतलब 100% मूल्य ज्ञात करना है। 10% की हानि पे 135 में बेचा गया है। 10% हानि का मतलब दोस्तों क्या होगा, 10% हानि का मतलब दोस्तों क्या होगा, 90%। ध्यान दीजिएगा, 90% किसके बराबर है दोस्तों, 135, 135 के। तो पूछा क्या है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, पूछा हमसे क्या है, किताब का क्रय मूल्य। क्रय मूल्य मतलब दोस्तों क्या होता है, 100% मूल्य। 100% मूल्य ये क्या होता है दोस्तों, ये आपका सीपी होता है, क्रय मूल्य, ये पूछा है। तो 90% बराबर 135, तो 100% बराबर क्या होगा दोस्तों, 135 बटा का दोस्तों 90 गुने क्या होगा दोस्तों आपका 100, ठीक है। बहुत अच्छे, वेरी गुड। ध्यान दीजिए, ये जीरो है, ये जीरो, ये जो गुने में 100 होता है ऊपर होता है, ये तो हम आपको बताएं। 9 से कटेगा, 9 एकम, ध्यान दीजिए, 9 एकम 9, 9 4 13 होता है, 4 5 45 हो जाएगा, 9 25 45, 15 गुने 10 करेंगे तो दोस्तों क्या हो जाएगा बताइएगा, 15 दहा में 150, एक सौ पचास रुपए, यानी सीपी क्या हो जाएगा 150 रुपए, ठीक है। यही क्या हो जाएगा आपका आंसर आ जाएगा 150। हाँ, कुछ नहीं करना है, 135 का डायरेक्ट ध्यान दीजिए, यहां पे ये 10% हानि है तो यानी कि 90%, 90% बराबर क्या होगा 135। तो आपको बताना था क्या, किताब का क्रय मूल्य, क्रय मूल्य मतलब दोस्तों 100%, ठीक है, यानी सीपी 150 रुपए, ठीक है। ये सारा चीज आपको सीखना पड़ेगा, सीखेंगे तभी आएगा। ध्यान दीजिए यहां पे, उम्मीद करते हैं आप लोग सीख रहे होंगे। ध्यान दीजिए, 10% हानि पे बेचा गया है 135 रुपए, यानी 90% बराबर क्या है दोस्तों 135। तो बताना क्या है, क्रय मूल्य। क्रय मूल्य मतलब दोस्तों क्या होता है 100%, यही होता है दोस्तों आपका सीपी, कॉस्ट प्राइस, यही क्रय मूल्य है। तो 100% बराबर क्या होगा 135 बटा में चला जाएगा 90, बताना हमें क्या है 100% का, तो गुने क्या होगा दोस्तों 100। जो बताना होता है दोस्तों उसे हमें गुना में लिखना होता है, ठीक है। तो कुछ नहीं करना है, जीरो से जीरो कैंसिल, नौ एकम नौ, नौ नौ पच्चे पैंतालीस, तो पंद्रह दहा में डेढ़ सौ, ये आंसर हो जाएगा एक सौ पचास रुपए, ठीक है। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे। हाँ ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, यहाँ पे अच्छे से आप लोगों को समझा रहे हैं तो समझिए आप सभी स्टूडेंट, ठीक है। यहाँ पे धीरे पढ़ा रहे हैं, ठीक है। कुछ स्टूडेंट को लग रहा है कि सर को नींद लग रहा है, नींद नहीं लग रहा है। यहाँ पे आप लोगों को क्या है ना, सीखने की जरूरत है। हम आप लोगों को सिखा रहे हैं धीरे धीरे, तो स्टूडेंट, कुछ स्टूडेंट सोच रहे हैं कि नींद आ रहा है। ध्यान दीजिए, समझ में आ गया सर जी, वेरी गुड, समझ में सभी स्टूडेंट को आएगा, ठीक है। तो यही कॉन्सेप्ट क्लियर रखेंगे तो आगे आप दोस्तों ध्यान दीजिएगा, जो हम आप लोगों को कॉन्सेप्ट क्लियर कर रहे हैं, अगर ये कॉन्सेप्ट आपका क्लियर रहा तो आगे आप क्या करेंगे, बिना पेन उठाए प्रश्नों को सॉल्व करेंगे, ये गारंटी है, ठीक है। तो लेकिन बेसिक चीजें आपको जानना बेहद ही जरूरी है। बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा तो आगे हम डायरेक्ट करेंगे, ठीक है। जब हम आप लोगों को डायरेक्ट सिखाएंगे तो उस टाइम पे क्या होगा दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, उस टाइम पे आपको पेन उठाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप डायरेक्ट आंसर देंगे, दिमाग में ही कैलकुलेशन करेंगे। और हम आप लोगों को होमवर्क भी दिए थे, ध्यान दीजिएगा, हाँ हम आप लोगों को होमवर्क भी दिए थे। होमवर्क एक बार और आप लोगों को बता देते हैं, ध्यान दीजिए। होमवर्क में आप लोगों को क्या है कि एक से लेके सौ तक गिनती आपको याद होना चाहिए, और दोस्तों एक से लेके बीस तक क्या पहाड़ा यानी टेबल आपको याद होना चाहिए, और एक से लेके दोस्तों बीस तक का क्या दोस्तों स्क्वायर आप लोग वर्ग याद करिएगा। एक का स्क्वायर क्या होता है, दो का स्क्वायर चार, तीन का स्क्वायर नौ, चार का स्क्वायर सोलह, गुना करके लिख लीजिएगा, याद करिएगा। और दोस्तों एक से लेके बीस तक का क्यूब यानी घन आपको याद होना चाहिए, एक का क्यूब एक, दो का क्यूब आठ, तीन का क्यूब सत्ताईस, ऐसे आप लोग गुना करके जरूर याद कर लीजिएगा। ये होमवर्क के तौर पे है, इसे आप लोग याद कर लीजिएगा। याद करेंगे तो आगे और मजा आएगा, ठीक है। सभी स्टूडेंट याद जरूर करिए। चलिए आगे चलते हैं, आगे देखिएगा, आगे देखिए क्वेश्चन नंबर देखिए फोर, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, चौदह नंबर का है, अलग लेवल का है, ध्यान दीजिए ये लेवल इसका नेक्स्ट है, ठीक है। नेक्स्ट लेवल हम आपको करा रहे हैं, तीन चार लेवल तक तो सिंपल कराए, आगे से लेवल आपका धीरे धीरे बढ़ रहा है, ठीक है। क्वेश्चन ये है, किसी वस्तु को बारह सौ रुपए में बेचने पर बीस परसेंट का लाभ होता है, चालीस परसेंट का लाभ उठाने के लिए वस्तु को किस मूल्य पर बेचना चाहिए। देखिए क्वेश्चन समझिए, मैथ के प्रश्न कभी भी सॉल्व करिए या रीजनिंग के प्रश्न सॉल्व करिए या किसी अन्य सब्जेक्ट का आप सॉल्व करिए, प्रश्न को पढ़ के समझने का प्रयास आप लोग जरूर करेंगे। क्या बोला है दोस्तों, किसी वस्तु को बारह सौ रुपए में बेचने पर क्या होता है, बीस परसेंट का लाभ। लाभ मतलब एक सौ बीस परसेंट बराबर है दोस्तों बारह सौ के। तो पूछ रहे हैं चालीस परसेंट का लाभ उठाने के लिए वस्तु को किस मूल्य पर बेचना चाहिए, मतलब एक सौ चालीस परसेंट बराबर क्या होगा, ठीक है। डायरेक्ट देखिए, डायरेक्ट सभी स्टूडेंट देखिए, डायरेक्ट सीखिए, ध्यान दीजिए। बीस परसेंट का लाभ कब होता है, बारह सौ रुपए में बेचने पे, मतलब एक सौ बीस परसेंट बराबर है दोस्तों किसके, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, एक सौ बीस परसेंट बराबर क्या होगा दोस्तों, बारह सौ रुपए। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, तो कह रहा है चालीस परसेंट का लाभ उठाने के लिए, मतलब क्या होगा दोस्तों, एक सौ परसेंट बराबर क्या होगा ये बताना है। 120 परसेंट बराबर 1200, तो 140 परसेंट बराबर क्या होगा 1200 बटा का दोस्तों ये 120 आ जाएगा। और कितना बताना है दोस्तों, हमें बताना क्या है 140 परसेंट, तो गुने आपका क्या हो जाएगा 140, तो 120 दहा में 1200, 120 से कम 120 और ये जीरो 10 और 1400, यानी कि यहाँ पे 140 गुने 10 करेंगे तो क्या होगा बताइए 1400। वेरी गुड, बहुत अच्छे, सभी स्टूडेंट एकदम सही है। कुछ स्टूडेंट का आंसर 2400 आ रहा है, 2400 कहाँ से आ रहा है, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट अच्छे से समझिए। 20 परसेंट का लाभ पे क्या हुआ है दोस्तों बारह सौ रुपए में, ठीक है, यानी बारह सौ रुपए में बेचा है तो 20 परसेंट का लाभ है, तो उसे हम कह दिए 120 परसेंट बराबर बारह सौ। कह रहा है 40 परसेंट का लाभ उठाने के लिए वस्तु को किस मूल्य पर बेचना चाहिए, तो 140 परसेंट पे बेचेगा, तो 140 परसेंट बराबर क्या होगा बारह सौ बटा एक सौ बीस गुने एक सौ चालीस, ठीक है, तो क्या हो जाएगा बताइए दस गुने एक सौ चालीस यानी कि चौदह सौ। वेरी गुड, 1400 जितने भी स्टूडेंट का आंसर आया है आप सभी स्टूडेंट एकदम सही हैं। 1400 जितने भी स्टूडेंट का आंसर आया है आप सभी स्टूडेंट एकदम सही हैं, बहुत अच्छे, शानदार, बहुत अच्छे, वेरी गुड। हाँ क्या होगा 1400 आंसर होगा, ठीक है, ध्यान दीजिए। अगर यहां पे पूछता दोस्तों बारह सौ रुपए में बेचने पर 20 परसेंट का लाभ होता है, वस्तु का क्रय मूल्य पूछता, सीपी पूछता, तो हम क्या करते दोस्तों 100 परसेंट का मान बताते। सीपी अगर पूछता तो क्या करते दोस्तों हम 100 परसेंट, यानी 120 परसेंट बराबर 1200, तो 100 परसेंट बराबर क्या होता दोस्तों 1200 बटा 120 गुने 100। सीपी पूछता तो सीपी क्या निकालते दोस्तों, अगर प्रश्न में पूछता तो 120 परसेंट बराबर दोस्तों क्या है, ध्यान दीजिएगा 1200 है, ठीक है। तो सीपी मतलब अगर सीपी पूछता क्रय मूल्य तो 100 परसेंट, ये आपका क्या होता दोस्तों सीपी होता। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, तो ये क्या होता 1200 बटा का दोस्तों ये 120 और कितना हमें निकालना है 100 परसेंट क्रय मूल्य, तो गुने आपका क्या होता 100। ध्यान दीजिए, तो 120 में एक बार में जाएगा ये जीरो, 120 था हमें 1200, 10 गुने 100 यानी क्या हो जाता दोस्तों एक हजार रुपए। ये क्या हो जाता सीपी होता। सीपी अगर प्रश्न में हमसे पूछता क्रय मूल्य, हाँ ध्यान दीजिए सीपी पूछता तो ये हो जाता। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, समझिए, समझने का प्रयास करिए, हाँ समझ में आप लोगों को आएगा। यहाँ पे हम आप लोगों को इसलिए धीरे धीरे पढ़ा रहे हैं ताकि आप लोग सीख सके। जब बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा तब हम आप लोगों को स्पीड में कराएंगे, ठीक है। तो अच्छे से सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, हाँ आप लोगों को याद हो जाएगा, ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, मैक्सिमम स्टूडेंट समझ गए हैं, ठीक है। आगे देखिए, ये देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह, डायरेक्ट करिए, डायरेक्ट सीखिए। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, किसी वस्तु को चालीस रुपए में बेचने से बीस परसेंट की हानि होती है, दस परसेंट की हानि उठाने के लिए वस्तु को किस मूल्य पर बेचा जाना चाहिए? क्या होता है, चार सौ रुपए में बेचते हैं तो बीस परसेंट की हानि होती है। बोल रहा है कि सिर्फ दस परसेंट की हानि हो तो कितने रुपए में बेचेंगे? ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, हानि को क्या करते हैं, सौ से घटा के लिखते हैं। बीस परसेंट की हानि का मतलब क्या होगा दोस्तों, अस्सी परसेंट मूल्य। ठीक है, अस्सी परसेंट किसके बराबर है दोस्तों, चार सौ रुपए। देखिएगा क्या बोला है दोस्तों, क्या बोला है, चार सौ रुपए में बेचने पे बीस परसेंट की हानि होती है, यानी अस्सी परसेंट बराबर क्या है, चार सौ रुपए है। तो पूछ रहा है दस परसेंट की हानि उठाने के लिए, दस परसेंट हानि का मतलब क्या होगा, नाइंटी परसेंट, हंड्रेड माइनस टेन। बीस परसेंट हानि का मतलब दोस्तों क्या होता है, अस्सी परसेंट। ठीक है, ये सीखिए, अस्सी परसेंट बराबर क्या है दोस्तों, चार सौ। तो आपको बताना क्या है, दस परसेंट हानि मतलब नब्बे परसेंट। तो नब्बे परसेंट, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, नब्बे परसेंट बराबर क्या होगा, चार सौ बटा का अस्सी गुने कितना परसेंट का मान बताना है, नब्बे, जितना का बताना है गुने में वो रहेगा। ठीक है, तो यहां पे ध्यान दीजिए, अब आसान हो गया है। देखिए जीरो से जीरो कट जाएगा, आठ पच्चे चालीस। ठीक है, कटाना सीखिए, पांच नवा पैंतालीस और ये जीरो है, चार सौ पचास। चार सौ पचास में बेचेंगे दोस्तों तो क्या होगा, दस परसेंट का हानि होगा। अगर दोस्तों इसमें पूछता सीपी, ध्यान दीजिए सीपी मतलब दोस्तों क्रय मूल्य, ध्यान दीजिएगा क्रय मूल्य पूछता तो हम क्या करते दोस्तों, हंड्रेड परसेंट का मान बताते। ठीक है, हंड्रेड परसेंट का, तो यहां पे दिया हुआ है दोस्तों अस्सी परसेंट, ध्यान दीजिए अस्सी परसेंट क्या है, चार सौ है, तो हंड्रेड परसेंट यानी कि सीपी क्रय मूल्य क्या होता है, हंड्रेड परसेंट। ये आपका क्या है दोस्तों, सीपी है। ठीक है, तो ये हमें बताना है हंड्रेड परसेंट का, तो चार सौ बटा क्या होता दोस्तों, अस्सी गुने क्या करेंगे, हंड्रेड परसेंट यानी सीपी क्रय मूल्य का मान, तो गुने हंड्रेड, तो ये आठ पच्चे चालीस, पचास गुने, ध्यान दीजिए सॉरी यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका आठ पच्चे चालीस, ये पचास नहीं है पांच है, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, तो ये पांच बार में, तो पांच गुने ये आपका देखिए क्या है, आठ पच्चे चालीस, पांच गुने सौ मतलब पांच सौ रुपए। हाँ क्या हो जाता, पांच सौ रुपए हो जाता, पांच गुने सौ है, पांच कटा नहीं है, आठ पच्चे चालीस। ठीक है, क्रय मूल्य पूछता तो ये हम निकाले हैं क्रय मूल्य। ठीक है, लेकिन हमसे ये नहीं पूछा है, दस परसेंट की हानि पूछा है, तो नाइन्टी परसेंट का मान चार सौ पचास। आपका इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो चार सौ पचास होगा। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे। ठीक है, हाँ, बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे हैं, बहुत अच्छे तरीके से। हाँ, थोड़ा सा क्लास लंबा हो रहा है, लेकिन आ, क्या करना है, आप लोगों को पढ़ना ही है ना, तो आप लोग पढ़ लीजिए, ठीक है। चलिए, पांच सौ रुपये आपका क्रय मूल्य होगा। एक और क्वेश्चन देख लीजिए, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, अच्छे से देखिए, नोट जरूर करिएगा सभी स्टूडेंट। एक और क्वेश्चन देख लीजिए, उसके बाद हम नेक्स्ट लेवल का क्वेश्चन कराएंगे। क्वेश्चन नंबर 16, क्वेश्चन नंबर 16 इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देखिए। क्वेश्चन ये है, किसी वस्तु को 800 रुपए में बेचने पर 25% का हानि होता है, 20% का लाभ उठाने के लिए वस्तु को किस मूल्य पर बेचना चाहिए। क्वेश्चन देखिए, 800 रुपए में बेचने पे 25% का हानि होता है, बोल रहा है 20% का लाभ उठाने के लिए वस्तु को किस मूल्य पर बेचना चाहिए। यानी क्या दिया हुआ है दोस्तों, 25% की हानि होता है। 25% हानि का मतलब दोस्तों क्या होगा, 75%, ठीक है। 100 में से 25 घटाएंगे तो 75%, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, 75% का मान क्या दिया हुआ है दोस्तों, 800 रुपए। 75% बराबर है 800। तो पूछ रहा है 20% का लाभ, 20% लाभ का मतलब ध्यान दीजिए, यहां पे लाभ कह रहा है ना, तो 120% का मान बताना है, ठीक है। यहां पे हानि बोल रहा था ना, तो हानि को क्या करते हैं, 100 से घटा के लिखते हैं, लाभ को 100 में जोड़ के लिखते हैं। तो हमें बताना क्या है दोस्तों, 120% का मान बताना है, ठीक है। तो कुछ नहीं करना है दोस्तों, 800 बटा का क्या होगा, 75 गुने आपका क्या होगा, ध्यान दीजिए किस किसका मान बताना है, 120% यानी 20% लाभ, तो गुने आपका 120 होगा, ठीक है। अब देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, ध्यान, ज्यादा कुछ नहीं, पंद्रह पचे पचहत्तर, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, पांच से देखिए पांच से सोलह पचासी एक सौ साठ, सोलह बटे एक सौ अट्ठाईस, हाँ वन टू एट जीरो, बारह सौ अस्सी रुपए होगा वस्तु का क्या दोस्तों, जब बीस परसेंट लाभ पे। अगर दोस्तों हमसे क्रय मूल्य सीपी पूछता, ठीक है, यानी हमसे क्रय मूल्य पूछता, ध्यान दीजिएगा सीपी, यानी सीपी तो लिख दिए हैं, तो हम क्या बताते दोस्तों, हंड्रेड परसेंट का मूल्य, क्रय मूल्य या सीपी बोल सकते हैं, तो हंड्रेड परसेंट यहां पे किसी भी मूल्य पे आप दोस्तों क्रय मूल्य निकाल सकते थे, ठीक है। पचहत्तर परसेंट बराबर दोस्तों क्या है, आठ सौ रुपए, ठीक है। तो सीपी मतलब दोस्तों क्रय मूल्य क्या होता है, हंड्रेड परसेंट, ठीक है। ये आपका क्या होता है, सीपी क्रय मूल्य, हंड्रेड परसेंट बराबर आपका क्या होता है दोस्तों बताइएगा, आठ सौ रुपए। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, आठ सौ बटा का दोस्तों क्या होता है, पचहत्तर गुने कितना, सौ परसेंट, ठीक है। इसे आप सॉल्व कर लेते तो क्या आ जाता दोस्तों, सीपी आ जाता। हाँ बहुत अच्छे, इसे सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, सीपी आ जाएगा। सीपी आप लोग निकाल लीजिएगा, लेकिन प्रश्न में हमसे क्या पूछा था, बीस परसेंट लाभ के लिए, तो ये आपका क्या हो जाता आंसर, ठीक है, बारह सौ अस्सी, एक हजार दो सौ अस्सी। बहुत अच्छे, वेरी गुड। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। देखिए मन लगा के खूब अच्छे से तैयारी करिए, डेली कम से कम दोस्तों हम आपको बता दें, डेली कम से कम दोस्तों छह से आठ घंटे की तैयारी आप लोग जरूर करिए। आठ घंटे तो पढ़ना ही पढ़ना है, ज्यादा से ज्यादा समय मिल रहा है, ज्यादा से ज्यादा समय आप लोग पढ़ाई में लगाइए, ठीक है।
सरकारी नौकरी चाहे कोई भी हो, उसमें 100% सफलता के लिए आज ही Download करें SSC maker app. SSC maker app download करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करें।
नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से होंगे और आप लोगों की तैयारी भी बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी। क्लास वन में दोस्तों हम सारे बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर कर दिए हैं कि लाभ और हानि के प्रश्नों को कैसे सॉल्व किया जाता है। चलिए ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, अच्छे से देखिए, ये आपका profit and loss यानी कि लाभ और हानि का क्लास दूसरा है, ठीक है। तो क्लास दूसरा स्टार्ट करते हैं। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, प्रश्नों को नोट जरूर करेंगे। तो आज हम देखेंगे दोस्तों अनुपात पर आधारित प्रश्न। लाभ हानि में दोस्तों रेशियो से रिलेटेड भी क्वेश्चन आते हैं, अनुपात, ठीक है, ध्यान दीजिए। तो कैसे सॉल्व करना है रेशियो से रिलेटेड प्रश्नों को हम बता रहे हैं। सभी स्टूडेंट क्या करिए, प्रश्नों को एक बार अच्छे से देखिए। जो स्टूडेंट पहली बार पढ़ रहे हैं तो वो ध्यान से पहले देखेंगे, उसके बाद नोट करेंगे, ठीक है। पहले क्या करना है, आप सभी स्टूडेंट देखेंगे, देखिएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ऐसे प्रश्न एग्जाम में हमेशा पूछे भी जाते हैं, तो अच्छे से देखिए, सीखिए। यहाँ पे ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, ये कह रहा है दोस्तों एक सामान के क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य टू is to three के अनुपात में है, तो लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए, यानी कितने प्रतिशत का लाभ होगा ये पूछ रहा है। तो यहाँ पे ये बोल क्या रहा है दोस्तों, अच्छे से देखिएगा, ये एक सामान है दोस्तों, उसका क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का क्या दिया है, अनुपात दिया है। यानी क्रय मूल्य का क्या है दोस्तों, रेशियो दो है, और विक्रय मूल्य का रेशियो क्या है, तीन है। समझने का आप सभी स्टूडेंट प्रयास करिए, अच्छे से देखिए। क्रय मूल्य क्या है, दो है, विक्रय मूल्य क्या है, तीन है, ये रेशियो में है, तो आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है, सिंपल तरीका, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, सिंपल तरीका। यानी क्रय मूल्य मतलब दोस्तों क्या होता है, सभी स्टूडेंट बताइए, क्रय मूल्य मतलब कॉस्ट प्राइस, सीपी जिसे बोला जाता है। सीपी क्या है दोस्तों, दो है। और विक्रय मूल्य क्या है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, रेशियो में है तो हम यहाँ पे मान रहे हैं, ध्यान दीजिए, विक्रय मूल्य को क्या बोला जाता है, एसपी बोला जाता है, ठीक है। तो ये क्या है दोस्तों, तीन है। तो यानी दोस्तों दो रुपए में कोई वस्तु खरीदे और तीन रुपए में बेच दिए तो लाभ क्या होगा दोस्तों, प्रॉफिट क्या होगा बताइएगा, प्रॉफिट क्या होगा दोस्तों, प्रॉफिट बराबर होता है selling price minus cost price, यानी एसपी माइनस सीपी, यानी कि three minus two is equal to क्या होगा दोस्तों, वन। यानी प्रॉफिट दोस्तों क्या होगा, प्रॉफिट एक का होगा। लेकिन हमसे क्या पूछा है दोस्तों, हमसे पूछा है लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए, प्रॉफिट परसेंट पूछ रहा है। ध्यान दीजिए, मैक्सिमम स्टूडेंट सही आंसर दे रहे हैं, ध्यान दीजिए। तो प्रॉफिट परसेंट बराबर दोस्तों क्या होता है, हम आप लोगों को क्या बताए थे, प्रॉफिट बटा सीपी, ध्यान दीजिए, इंटू हंड्रेड, ये बताए थे। तो प्रॉफिट कितने का हो रहा है दोस्तों, एक का हो रहा है। कॉस्ट प्राइस सीपी क्या है दोस्तों, दो है, और गुने क्या करेंगे दोस्तों, सौ, तो दो से ये सौ कटेगा पचास बार में, तो आपका दोस्तों आ जाएगा प्रॉफिट परसेंट। प्रॉफिट परसेंट क्या होगा, पचास, पचास परसेंट का क्या हो रहा है दोस्तों, प्रॉफिट हो रहा है, फिफ्टी परसेंट।
हाँ, 50% जितने भी स्टूडेंट का आंसर आ रहा है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। प्रॉफिट परसेंट क्या होगा? 50। हाँ, 50% का लाभ। यहां पे हम आप लोगों को एक एक स्टेप इसलिए करा रहे हैं ताकि आप लोगों को यह पता चल जाए कि सीपी क्या होता है, एसपी क्या होता है, प्रॉफिट क्या होता है। सीपी मतलब कॉस्ट प्राइस, क्रय मूल्य, एसपी मतलब सेलिंग प्राइस मतलब विक्रय मूल्य। जब दोस्तों प्रॉफिट होगा, ध्यान दीजिएगा, प्रॉफिट के लिए क्या किया जाता है दोस्तों, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, एसपी में से क्या किया जाता है, सीपी घटाया जाता है। ये अभी आप समझिए, ठीक है। यानी विक्रय मूल्य में से क्रय मूल्य घटाएंगे तो क्या होगा, लाभ होगा। जब विक्रय मूल्य बड़ा होगा तभी दोस्तों क्या होगा, लाभ होगा। अगर देखिए लॉस होगा तो क्या होगा दोस्तों, सीपी माइनस एसपी। ध्यान दीजिए, अगर क्रय मूल्य बड़ा हो और विक्रय मूल्य छोटा हो तो यानी क्या हो जाएगा दोस्तों, हानि होगा। आप इसे भी नोट जरूर कर लीजिए सभी स्टूडेंट, क्योंकि आगे चल के इस पे भी हम आप लोगों को प्रश्न कराने वाले हैं, ठीक है, अभी कराएंगे, ध्यान दीजिए। अगर आप ज्यादा रुपए में खरीदे कम रुपए में बेच दिए तो क्या होगा, हानि होगा। अगर दोस्तों आप ज्यादा रुपए में बेचे और कम रुपए में खरीदे हैं तो क्या होगा, लाभ होगा, ठीक है। लाभ और हानि पढ़िए, ये आपके लाइफ से जुड़ी चीजें हैं, ठीक है। हाँ ध्यान दीजिए, तो ये आप लोग समझ गए होंगे उम्मीद करते हैं, लेकिन एग्जाम में आपको इतना नहीं करना है, ये हम आपको समझाने के लिए लिखे हैं। पेपर में आप कैसे करेंगे ध्यान दीजिए। यहाँ सीपी है, ये क्या है, सीपी है, ये क्या है दोस्तों, एसपी है। यानी दो रुपए में खरीदा, तीन रुपए में बेच दिया, तो एक रुपए का लाभ हुआ। किस पे लाभ हो रहा है दोस्तों, क्रय मूल्य पे, तो एक बटा दो गुने सौ, यानी कि दो से कटेगा तो क्या होगा, पचास परसेंट। क्या आंसर हो जाएगा, पचास परसेंट आंसर आ जाएगा। आप यहां पे डायरेक्ट ऐसे कर सकते हैं, पेपर में बस आपको इतना ही करना है। यह हम आपको समझाने के लिए लिख रहे हैं ताकि आप लोगों का पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए, आप लोग अच्छे से समझ जाएं और एग्जाम में क्वेश्चन आए तो कंफ्यूज ना हो, आप लोग आगे भी प्रश्न सॉल्व करें तो कंफ्यूज ना हो, बेहतर है, बहुत अच्छे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अगला देखिएगा, सभी स्टूडेंट अच्छे से समझते हुए चलिए चलिए आगे देखते हैं। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे हैं सभी प्रश्नों को। चलिए ये देखिए दूसरा क्वेश्चन है, दूसरा क्वेश्चन भी आप लोग साथ में सॉल्व करने का प्रयास करेंगे जो स्टूडेंट समझ रहे हैं, ठीक है। जो नहीं समझ रहे हैं वो देखेंगे, कंटिन्यू देखिए, समझने का प्रयास करिए। कह रहा है क्वेश्चन, किसी वस्तु के विक्रय मूल्य और क्रय मूल्य में पांच अनुपात चार यानी फाइव is to four का अनुपात है, बताइए वस्तु को बेचने में कितने प्रतिशत का लाभ होता है। ध्यान दीजिए यहां पे जो रेशियो दिया है एक बार ध्यान से देखिए। प्रश्न कभी भी दोस्तों आप सॉल्व करिए, मैथ्स के प्रश्न सॉल्व करिए या रीजनिंग के प्रश्न सॉल्व करिए, प्रश्न को पढ़ के समझने का प्रयास आप जरूर करिए। प्रश्न में क्या बोला है दोस्तों, विक्रय मूल्य और दोस्तों क्या बोला है, क्रय मूल्य। विक्रय मूल्य मतलब सेलिंग प्राइस एसपी, और क्रय मूल्य मतलब कॉस्ट प्राइस सीपी का दोस्तों यहाँ पे रेशियो दिया है फाइव टू फोर, यानी जो एसपी है दोस्तों फाइव है, सीपी है फोर है। अब क्या बोल रहा है, प्रॉफिट कितना होगा, ठीक है, ध्यान दीजिए। यहाँ पे बहुत से स्टूडेंट कंफ्यूज भी हो गए हैं, कुछ स्टूडेंट डायरेक्ट कर रहे हैं, ध्यान दीजिए। यहाँ पे दोस्तों जो रेशियो दिया है विक्रय मूल्य और क्रय मूल्य, विक्रय मूल्य मतलब दोस्तों एसपी, एसपी दोस्तों क्या है बताइएगा, एसपी है फाइव, ठीक है, और सीपी दोस्तों क्या है, सीपी मतलब कॉस्ट प्राइस, क्रय मूल्य, क्रय मूल्य का रेशियो क्या है दोस्तों फोर। यानी दोस्तों यहां पे क्या होगा, देखिए पांच रुपए में बेचा है, कितने रुपए में खरीदा है, चार रुपए में खरीदा है। ध्यान दीजिए, पांच रुपए में दोस्तों बेचा है, खरीदा कितने में है, चार में, तो लाभ होगा कि हानि होगा दोस्तों, लाभ होगा। और प्रतिशत पूछ रहा है तो प्रॉफिट कितने का होगा, प्रॉफिट बराबर होता है एसपी माइनस सीपी, यानी कि पांच में से चार कम कर देंगे, ठीक है। प्रॉफिट बराबर यहां पे हम लिख देते हैं एसपी माइनस सीपी, यही होता है ना। अब देखिए तो प्रॉफिट बराबर दोस्तों क्या होगा, पांच माइनस चार, यानी कि प्रॉफिट बराबर क्या होगा, एक रुपए। प्रॉफिट क्या हो रहा है, एक रुपए। तो प्रॉफिट परसेंट बराबर दोस्तों क्या होता है, तो प्रॉफिट बटा सीपी, यानी लाभ बटा क्रय मूल्य गुने सौ, यही होता है ना। ये प्रॉफिट परसेंट का फॉर्मूला है, आप लोग को पता होगा, पहले क्लास में बताए हैं। तो क्या होगा, प्रॉफिट एक का हो रहा है, सीपी दोस्तों क्या है, चार है, ध्यान दीजिए, और गुने क्या करना है आपको, सौ करना है, ये आपका परसेंट में आएगा। चार से सौ कटेगा पच्चीस परसेंट, आंसर क्या होगा, ट्वेंटी फाइव परसेंट। प्रॉफिट क्या होगा दोस्तों, पच्चीस परसेंट होगा। हाँ देखिए कुछ स्टूडेंट का बीस परसेंट आ रहा था, गलत कर रहे हैं। क्या आंसर होगा आप लोगों का, पच्चीस परसेंट। हाँ पच्चीस परसेंट होगा। समझिए, यहां पे इतना एक्सप्लेन करके आपको समझा रहे हैं, उम्मीद करते हैं आप लोग समझ रहे होंगे, लेकिन पेपर में आपको इतना नहीं करना है, ध्यान दीजिएगा। पेपर में आपको क्या करना है, ध्यान दीजिए, यहीं पे आंसर आपका आ जाएगा। ये विक्रय मूल्य और क्रय मूल्य का, यानी ये एसपी है और ये सीपी है, चार में खरीदा पांच में बेच दिया, ध्यान दीजिएगा। तो लाभ कितने का हुआ, एक का। क्रय मूल्य क्या है, चार पे, ठीक है, चार में ही तो खरीदा है, गुने क्या करेंगे, सौ, चार से सौ कटेगा पच्चीस, डायरेक्ट बोलेंगे पच्चीस परसेंट का लाभ, डायरेक्ट क्या बोलेंगे, पच्चीस परसेंट का लाभ, ठीक है। तो ये हो जाएगा। जितने भी स्टूडेंट का पच्चीस परसेंट आ रहा है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही हैं, बहुत अच्छे, वेरी गुड। हाँ ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, प्रश्नों को आप लोग नोट करिए, नोट जरूर करिए, धीरे धीरे लेवल बढ़ा रहे हैं, आपकी जो स्टेज है धीरे धीरे बढ़ रही है, ठीक है। तो अच्छे से समझते हुए चलिए, उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ गए हैं। हाँ ध्यान दीजिए। चलिए आगे चलते हैं। आगे देखिए तो क्वेश्चन नंबर थर्ड, ध्यान दीजिए। तीसरा क्वेश्चन देखिए कैसे करना है। तीसरा क्वेश्चन सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे। तीसरा क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या बोल रहा है दोस्तों, ये देखिए, बोल रहा है किसी वस्तु का क्रय मूल्य विक्रय मूल्य का तीन बटा चार है तो उस पर कितने प्रतिशत का लाभ होगा। क्वेश्चन देखिएगा, अच्छे से देखिए, यहां पे सीखिए, पूरी कॉन्सेप्ट क्लियर करिए, बेस एकदम मजबूत करिए। जितना ही अच्छा बेस होगा उतना ही आगे अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे, ठीक है। तो बेस यहाँ पे आपकी अच्छी होनी चाहिए। क्या बोला है, किसी वस्तु का क्रय मूल्य मतलब सीपी, विक्रय मूल्य क्या क्या है दोस्तों, तीन बटा चार है, तो पूछ रहा है उस पर कितने प्रतिशत का लाभ होगा। तो ध्यान दीजिए, ज्यादा कुछ नहीं करना है। हम क्रय मूल्य को दोस्तों हमेशा सीपी लिखेंगे और विक्रय मूल्य को एसपी लिखेंगे, ये आप लोग याद कर लीजिए। देखिए क्रय मूल्य विक्रय मूल्य क्या क्या है दोस्तों, तीन बटा चार है। ये जो दोस्तों सीपी है, ध्यान दीजिए क्या है दोस्तों, एसपी का, ध्यान दीजिएगा विक्रय मूल्य का यानी एसपी का क्या है, का मतलब क्या होता है, गुना होता है। ध्यान दीजिएगा क्या है, तीन बटा चार है, ठीक है। अब देखिए ज्यादा आपको कुछ नहीं करना है, अच्छे से देखिए। ये सीपी है ना, हम यहाँ पे सीपी लिख दिए, ध्यान दीजिए सीपी लिख दिए, और ये एसपी गुने में है, बराबर किधर आएगा, भाग में हो जाएगा। ये कहाँ हो जाएगा, एसपी हो गया, ठीक है। बराबर उधर क्या बच जाएगा दोस्तों, तीन बटा चार। अब देखिए, अब डायरेक्ट कंपेयर करेंगे, डायरेक्ट क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे। डायरेक्ट कंपेयर का मतलब ये होता है सीपी तीन है, एसपी चार है। ध्यान दीजिए सीपी तीन है, एसपी चार है, तो क्या होगा दोस्तों, यानी क्रय मूल्य तीन है, विक्रय मूल्य चार है, तो लाभ क्या होगा, एक का। तो यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, प्रॉफिट। प्रॉफिट क्या होगा दोस्तों, एसपी माइनस सीपी कर सकते हैं ना, यानी चार में से तीन घटाएंगे एक। यहाँ पे डायरेक्ट लिख रहे हैं, उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे। तीन रुपए में खरीदा, चार रुपए में बेचा, यहाँ रुपए नहीं है, तीन रेशियो में खरीदा, चार रेशियो में बेचा, तो एक रेशियो का क्या हो रहा है, लाभ। तो यहाँ पे हमसे पूछ क्या रहा है, कितने प्रतिशत का लाभ होगा, प्रॉफिट परसेंट पूछ रहा है। तो प्रॉफिट परसेंट के लिए क्या बताए थे, प्रॉफिट अपान क्या, सीपी। सीपी क्या है, तीन, एक बटा तीन गुने सौ, यही तो बताए थे। तो ये सौ एकम सौ, सौ बटा तीन हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा, अब यहाँ पे हम थोड़ा सा समझाएंगे, कुछ स्टूडेंट यहाँ पे नहीं समझ पाएंगे। प्रॉफिट परसेंट बराबर दोस्तों क्या होगा, ये सौ ऊपर वाले का गुना होता है, ठीक है, तो क्या होगा, सौ बटा तीन परसेंट, ठीक है। तो सौ बटा तीन का मतलब क्या होता है, तैंतीस सही एक बटा तीन परसेंट या तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंट होता है ना। ध्यान दीजिए, तो आपको ज्यादा कुछ नहीं करना, जो स्टूडेंट नहीं समझ रहे। सौ बटा तीन का मतलब क्या होता है यहां पे समझ लेंगे, थोड़ा सा समझिए, कुछ स्टूडेंट कमजोर हैं जिनको समझाना बेहद ही जरूरी है। सौ बटा तीन का मतलब सौ को तीन से भाग करना, तीन तिरी का दोस्तों क्या होगा, नौ, दस में से नौ जा एक, ये जीरो, फिर तीन तिरी का दोस्तों क्या होगा, नौ, ठीक है। अब देखिए एक, आप चाहें तो दशमलव लगा के जीरो बढ़ाएंगे तो तैंतीस दशमलव तीन तीन करके ऐसे आएगा, ठीक है, तो भी आपका सही है। आप चाहें तो दोस्तों इसको यहाँ पे ऐसे लिख सकते हैं, ये तैंतीस है, ध्यान दीजिए इसकी जगह पे क्या लिखेंगे, ये तैंतीस है तो तैंतीस को सही में लिखेंगे, जो दोस्तों यहाँ पे आया है, ध्यान दीजिए शेष में, इसको अंश के रूप में लिखते हैं, जिससे भाग किए हैं इसको हर के रूप में लिखते हैं, तो तैंतीस सही एक बटा तीन हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों, प्रॉफिट परसेंट क्या हो जाएगा, तैंतीस सही एक बटा तीन, ये परसेंट में आएगा आपका, क्योंकि प्रॉफिट परसेंट पूछा है, ठीक है, तैंतीस सही एक बटा तीन परसेंट। अब चाहे तो दोस्तों इसको ऐसे भी कर सकते हैं, दशमलव लगाएंगे जीरो बढ़ेगा, ठीक है। अब देखिए तो फिर तीन तिरी का दोस्तों क्या हो जाएगा, नौ हो जाएगा, एक दशमलव लगाए जीरो बढ़ा लीजिए, ठीक है, तो तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंट भी जिसका आ रहा है वो भी सही है, तैंतीस सही एक बटा तीन परसेंट भी आ रहा है वो भी सही है। एग्जाम में दोस्तों इस फॉर्मेट में ज्यादा देता है, कभी कभी तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंट भी दे देता है, ठीक है। तो आप लोग परेशान बिल्कुल भी नहीं होंगे, उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ गए होंगे। देखिए जितने भी क्वेश्चन करा रहे हैं सारे इंपॉर्टेंट टाइप के क्वेश्चन हैं, सभी प्रश्नों को अच्छे से देखिए, एकदम बेसिक से करा रहे हैं, कमजोर छात्र हैं तो परेशान बिल्कुल भी नहीं होना है, आप सभी को नोट जरूर करना है। चलिए आगे चलते हैं, ये तो समझ गया, ये भी समझिए क्योंकि ये कोई आपको बताएगा नहीं, बहुत से स्टूडेंट होंगे आज, आज की क्लास में और इस इसमें जितने भी बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जो एडमिशन लिए हैं जिनको ये सब पता नहीं है, तो ये भी साथ में बता देते हैं ताकि सीख ले, और सीखने का प्रयास करिए, बार बार ये हम आप लोगों को नहीं बताएंगे, ठीक है। सौ बटा तीन को डायरेक्ट हम लिखेंगे तैंतीस से एक बटा तीन परसेंट, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। चलिए आगे देखिए क्वेश्चन नंबर फोर, सभी स्टूडेंट ध्यान देंगे, क्या है क्वेश्चन नंबर फोर, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट। क्वेश्चन नंबर फोर है दोस्तों, पच्चीस वस्तुओं का क्रय मूल्य बीस वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है हो तो लाभ या हानि प्रतिशत ज्ञात करें। लाभ या हानि प्रतिशत क्या होगी यह बताना है। क्या बोल रहा है, एक बार और प्रश्न को पढ़िएगा, ध्यान दीजिए क्या कह रहे हैं, पच्चीस वस्तुओं का क्रय मूल्य बीस वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर हो तो लाभ या हानि प्रतिशत कितना होगा, ठीक है, लाभ या हानि प्रतिशत कितना होगा ये है, ठीक है, लाभ या हानि प्रतिशत कितना होगा ये आपको बताना है, ठीक है, ध्यान दीजिए क्या बोल रहा है। देखिए पच्चीस वस्तुओं का क्रय मूल्य क्या है दोस्तों, पच्चीस वस्तु का क्या है क्रय मूल्य मतलब सीपी किसके बराबर है दोस्तों, बीस वस्तुओं के विक्रय मूल्य यानी कि बीस वस्तुओं के सेलिंग प्राइस के बराबर है। तो पूछ क्या रहा है दोस्तों, तो लाभ या हानि प्रतिशत कितना होगा, ठीक है। तो यहां पे देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, ये फॉर्मेट पहले बनाना सीखिए, जो लिखा है वो हम लिख दिए। पच्चीस वस्तुओं का क्या है क्रय मूल्य मतलब सीपी, बीस वस्तुओं के विक्रय मूल्य मतलब एसपी के बराबर है। तो लाभ या हानि परसेंट अब ज्यादा कुछ नहीं करना है, यहाँ पे इधर एसपी है इधर सीपी है, तो इधर आप सीपी रहने दीजिए, ठीक है। उधर एसपी क्या है गुने में, तो यहाँ पे आएगा भाग में, ये हो जाएगा आपका एसपी, ठीक है, बराबर में ये क्या है दोस्तों बीस है, ध्यान दीजिए बीस है ना, अब देखिए ये 25 इधर गुने में है, इधर आएगा तो क्या होगा, भाग में हो जाएगा। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, तो यहाँ पे देखिएगा क्या होगा, यहाँ पे सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, सीपी डायरेक्ट कंपेयर करिए, सीपी 20 है, एसपी क्या है दोस्तों 25 है, यानी रुपए में भी सोच सकते हैं, बीस रुपए में खरीदे पच्चीस रुपए में बेच दिए, तो प्रॉफिट क्या होगा दोस्तों बताइएगा, प्रॉफिट कितने का होगा, बीस में खरीदे पच्चीस में बेच दिए, यानी एसपी माइनस सीपी, प्रॉफिट बराबर क्या होता है, ध्यान दीजिए एक बार और बताते हैं, प्रॉफिट बराबर क्या होता है, एसपी माइनस सीपी, यही तो होता है, विक्रय मूल्य में से क्रय मूल्य घटाएंगे, तो यानी कि ये विक्रय मूल्य से क्रय मूल्य घटाएंगे तो क्या होगा, पांच, पांच का दोस्तों क्या हो रहा है, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, पांच रुपए का क्या हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है। अगर बीस रुपए में खरीदे पच्चीस रुपए में बेच रहे हैं तो कितने का हो रहा है, पांच रुपए का प्रॉफिट हो रहा है। यहाँ पे प्रॉफिट परसेंट लॉस नहीं हो रहा है, ध्यान दीजिएगा, सीपी बीस है, एसपी पच्चीस है, तो पांच का प्रॉफिट। हमसे पूछा है कितने प्रतिशत का लाभ या हानि होगा, तो प्रॉफिट होगा, तो प्रॉफिट परसेंट बराबर दोस्तों क्या होता है, अभी हम आप लोगों को बताएं, प्रॉफिट अपान सीपी, सीपी क्या है दोस्तों बीस है, पांच बटा बीस गुने सौ, ठीक है। तो अब देखिए पांच से भी ये कट जाएगा बीस, पांच चौको बीस, चार से ये पच्चीस, ठीक है। सभी स्टूडेंट अच्छे से ध्यान दीजिएगा, या बीस पच्चीस सौ, पांच पच्चीस पच्चीस, ऐसे भी करते, तो प्रॉफिट परसेंट आपका क्या होगा दोस्तों 25 परसेंट, ठीक है। प्रॉफिट क्या होगा 25 परसेंट, परसेंट में पूछेगा 25 परसेंट का क्या हो रहा है दोस्तों, प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे। ध्यान दीजिए, जितने भी स्टूडेंट का 25 परसेंट आंसर आया, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। हाँ, प्रॉफिट परसेंट क्या होगा 25, हाँ 25 परसेंट, वेरी गुड, बहुत अच्छे। जितने भी स्टूडेंट का 25 आया, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। जो ये हम फॉर्मेट बताए हैं इसे आप लोग सीखिए। सीपी इधर है, एसपी इधर है, तो सीपी बटा एसपी हो गया, 20 इधर है, 25 इधर है, तो 20 बटा 25 हो गया, ठीक है। यहाँ पे हम आप लोगों को सिखाए हैं, क्या सिखाए हैं दोस्तों बताइएगा, क्या सिखाए हैं, पक्षांतर करना, ठीक है। ये चीज ध्यान दीजिए, नहीं सीखे हैं तो यहाँ पे सीख लीजिए, यहाँ पे भी हम एक्सप्लेन पूरा कर रहे हैं। बहुत अच्छे, वेरी गुड। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे। देखिए यहाँ पे जो आपकी क्लास चल रही है थोड़ा सा धीरे चलेगा, ठीक है, क्योंकि मैक्सिमम स्टूडेंट 90 से 95% स्टूडेंट वीक है, ठीक है। तो हम उनको दोस्तों कुछ दिन में उस लेवल में ला देंगे कि वो तेज भी अगर हम पढ़ाएंगे तो पूरा 100% कैप्चर करेंगे, ठीक है। तो उस लेवल में हम लाने का प्रयास कर रहे हैं। और जो वीक स्टूडेंट है मेहनत करना स्टार्ट कर दे, डेली कम से कम दो चार घंटे प्रैक्टिस आप जरूर करिए, ठीक है। जितने क्वेश्चन करा रहे हैं इन सभी प्रश्नों को प्रैक्टिस करिए, अपने आप से भी सॉल्व करिए। चलिए आगे अब हम चलते हैं, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव, ध्यान दीजिए।
ये रहा क्वेश्चन नंबर फाइव, ध्यान दीजिएगा, अच्छे से देखिए सभी स्टूडेंट, सभी स्टूडेंट कह रहे हैं प्रश्नों को क्या करिए, अच्छे से देखिए। प्रश्न क्या कह रहा है दोस्तों, ये बोल रहा है यदि सतीश 18 आम उतने में ही बेचता है जितने में उसने 21 आम खरीदे थे, बताओ उसे कितने प्रतिशत का लाभ या हानि हुई। क्या पूछ रहा है दोस्तों, ध्यान दीजिए, लाभ या हानि हुई पूछ रहा है। देखिए 18 आम उतने में ही बेचता है जितने में, ध्यान दीजिए, उसने 21 आम खरीदे थे। बेचना का मतलब क्या होता है, सेलिंग। खरीदना का मतलब क्या होता है, कॉस्ट, कॉस्ट प्राइस, क्रय मूल्य, ये बोल रहा है। ध्यान दीजिए, तो ज्यादा कुछ नहीं करना है, सिंपल भाषा में समझिए। सतीश 18 आम उतने में ही बेचता है, यानी कि 18 वस्तु का, ठीक है, यानी 18 आम का एसपी क्या है दोस्तों, बराबर है किसके, 21 आम के, किसके दोस्तों, सीपी के, यही है ना। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, तो सीपी एसपी आप कर लेंगे। ध्यान दीजिए, ये एसपी है तो एसपी आपका रहेगा, बटा में क्या हो जाएगा, उधर से आएगा तो सीपी हो जाएगा, बराबर उधर 21 है तो 21 रहेगा, ये गुने में है तो क्या होगा, उधर जाएगा तो भाग में हो जाएगा, तो 21 बटे क्या हो जाएगा, 18 हो जाएगा। यानी सीपी क्या है, 18 है, और एसपी क्या है दोस्तों, 21 है। डायरेक्ट कंपेयर करिए सभी स्टूडेंट, अच्छे से देखिएगा। हाँ, सीपी क्या है, 18 है, एसपी क्या है, 21 है। तो यहाँ पे दोस्तों क्या होगा बताइएगा, प्रॉफिट होगा। प्रॉफिट कितने का होगा दोस्तों, प्रॉफिट is equal to क्या होता है, एसपी माइनस सीपी, 21 में से 18 घटाएंगे 3 का, 3 का प्रॉफिट है। और हमें क्या बताना है, प्रॉफिट परसेंट। क्या बताना है हमें दोस्तों, प्रॉफिट परसेंट बताना है। तो प्रॉफिट परसेंट बराबर क्या होता है दोस्तों, प्रॉफिट अपान सीपी इंटू हंड्रेड, यही होता है ना, यही होता है ना। तो प्रॉफिट परसेंट क्या होगा दोस्तों बताइएगा, 3 बटा सीपी दोस्तों क्या है, 18, यानी क्रय मूल्य क्या है दोस्तों, 18, क्रय क्या है, 18, यानी कि जितने में दोस्तों यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे अगर क्रय विक्रय डायरेक्ट करने लगेंगे तो कंफ्यूज हो जाएंगे, यानी 18 सीपी है और एसपी क्या है, 21 है, ठीक है। यहाँ पे उल्टा होता है, गुने में रहता है, ठीक है। तो यहाँ से डायरेक्ट आंसर मत दीजिएगा, आप ये वाला जो हम फॉर्मेट बताए हैं ना, ध्यान दीजिएगा, ये वाला फॉर्मेट, जितने में दोस्तों 18 बेचता है उतने में 21 खरीदा था, यहाँ पर आपको ये देखना है। तो प्रॉफिट क्या हो रहा है, क्रय मूल्य पे, तो तीन बटा अठारह गुने आपको क्या करना है दोस्तों, 100 करना है। तो यहाँ पे तीन बटा अठारह का मतलब क्या होगा, तीन छके अठारह। अब दो से देखिए, यहाँ पे दो तिहाई छह, दो से ये पचास, पचास बटा तीन, पचास बटा तीन को हम क्या लिखते हैं दोस्तों, सोलह सही दो बटा तीन परसेंट, ये आपका आंसर होगा। ध्यान दीजिए, सोलह सही दो बटा तीन परसेंट। अब यहाँ पे हम आपको बता रहे हैं पचास बटा तीन, पचास बटा क्या या तीन, पचास बटा तीन का मतलब क्या होता है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, पचास को तीन से भाग करना, तीन एकम दोस्तों तीन, यहाँ पे पांच में से तीन जा दो, बीस, तीन छक्के दोस्तों क्या होगा, ध्यान दीजिए सब स्टूडेंट, तीन छक्के क्या होगा अठारह, और यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, 20 में से 18 जाएगा तो क्या होगा, दो, ठीक है। अब देखिए भाग तो नहीं जाएगा, तो इसको हम देखिए 16 को सही में लिख देंगे, जो यहाँ शेष आया इसको अंश के रूप में, ये जिससे भाग दिए इसको हर के रूप में, यानी 16 सही दो बटा तीन इसको हम लिख सकते हैं पचास बटा तीन को, ठीक है। आप चाहें तो कुछ स्टूडेंट ऐसे भी कर सकते हैं, यहाँ पे आपका दो आया है, ध्यान दीजिएगा, तो दशमलव लगा के जीरो बढ़ा लेंगे तो सोलह तीन छके फिर क्या हो जाएगा अठारह, और यहाँ पे हो जाएगा आपका दो, फिर जीरो बढ़ाएंगे तो फिर तीन छके अठारह, सोलह दशमलव छह छह भी जिन स्टूडेंट का आंसर आ रहा है वो भी आप सही है। हाँ, सोलह से ही दो बटा तीन परसेंट आंसर होगा, जिन स्टूडेंट का सोलह दशमलव छह छह ऐसे भी आ रहा है वो भी सही है, ठीक है। एग्जाम में ज्यादातर ऐसे दिया होता है इस फॉर्मेट में, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, कभी कभी ऐसे भी दिया रहता है सोलह दशमलव छह छह, ठीक है। बहुत अच्छे, वेरी गुड, बहुत अच्छे, शानदार। देखिए मन लगा के खूब अच्छे से तैयारी करिए, उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट अच्छे से पढ़ भी रहे होंगे, अच्छे से एकदम पढ़िए, सभी जो भी हम आपको सिखा रहे हैं यहाँ पे सीखिए, क्योंकि इतना बेसिक से आपको कोई कराएगा नहीं। अगर आप इतना बेसिक से कर लेंगे तो आगे आप सुपर फास्ट होंगे, ठीक है। हाँ, बहुत तेजी से सॉल्व करेंगे प्रश्नों को। तो अभी सीखिए, जब आप सीख जाएंगे तो बिना पेन उठाए सॉल्व करने लगेंगे, ठीक है। पेपर में हम इतना आपको नहीं करना है, ध्यान दीजिए, एक बार और बता देते हैं, पेपर में आपको इतना नहीं करना है। यहाँ क्या रहता है दोस्तों, अठारह क्या था, अठारह दोस्तों एसपी था, ठीक है, अठारह एसपी बराबर है कितने के दोस्तों, इक्कीस सीपी के। तो आप डायरेक्ट क्या करते हैं दोस्तों, यहाँ पे एसपी बटा सीपी, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, तो क्या होता है दोस्तों, इक्कीस बटा अठारह, सीपी अठारह है, ये इक्कीस है, तो प्रॉफिट क्या होगा तीन का, किस पे हो रहा है, क्रय मूल्य पे, तो तीन बटा अठारह गुने सौ, तीन छह के अठारह, सौ बटा छह का मतलब क्या होगा, दो तिहाई छह, दो तिहाई छह और दो से पचास, पचास बटा तीन का मतलब क्या होता है बताइएगा, पचास बटा तीन का मतलब सोलह सही दो बटा तीन परसेंट। आप डायरेक्ट आंसर देते यहाँ पे ना, जब आप 18 और 21 देखते हैं ना, डायरेक्ट आंसर बोलते हैं। 18 21 का मतलब क्या होता है, 16 सही दो बटा तीन परसेंट, आप डायरेक्ट देते हैं, ठीक है। कब देंगे ये, जब प्रैक्टिस करेंगे, लेकिन इससे पहले आपको जो हम बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर कर रहे हैं, बेसिक चीजें जो बता रहे हैं, ये आपको सीखना होगा, ठीक है। चलिए अभी ये चीज ना ध्यान दीजिए, पहले आप इस पे दीजिए। चलिए आगे चलते हैं। हाँ, ये इंपॉर्टेंट टाइप का क्वेश्चन है, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे तभी समझ में आएगा, ठीक है। हाँ, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए तभी समझ में आएगा, ध्यान दीजिएगा। हाँ, डाउट एक भी परसेंट नहीं रहेगा, ध्यान दीजिए। क्या कह रहा है दोस्तों, जब बारह वस्तुओं का क्रय मूल्य सोलह वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर हो तो प्रतिशत हानि क्या है, ठीक है, सेम है, कुछ नहीं करना है। अभी इसके आगे वाला जो क्वेश्चन आएगा वो इंपॉर्टेंट टाइप का होगा, ठीक है। यहां पे ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, क्या बोल रहा है, जब 12 वस्तुओं का क्रय मूल्य 16 वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर हो तो हानि प्रतिशत प्रतिशत हानि क्या है? कुछ नहीं करना है, सेम वैसे ही करना है। 12 वस्तुओं का क्रय मूल्य मतलब 12 सीपी, यानी 12 वस्तु का सीपी कितने के बराबर है? 16 वस्तुओं के विक्रय मूल्य मतलब 16 वस्तुओं के एसपी के बराबर है, ठीक है। तो पूछ रहा है हानि क्या होगा, तो ध्यान दीजिए कुछ नहीं है, सीपी इधर है, आप लिख लीजिए सीपी, बटा में आ जाएगा दोस्तों आपका क्या, एसपी। 16 उधर है, 16 रहने दीजिए, ये 12 है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, तो इधर क्या होगा, इधर आ जाएगा, तो क्या हो जाएगा, ये 12 हो जाएगा। अब ध्यान दीजिए क्या हो रहा है दोस्तों, सीपी क्या है दोस्तों, 16 है, एसपी क्या है दोस्तों, 12 है। ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, अच्छे से देखिए तब समझ में आएगा। यहाँ पे आंसर आप लोगों का गलत आ रहा है, ध्यान दीजिए क्या है दोस्तों, क्रय मूल्य 16 है, विक्रय मूल्य 12 है। मतलब दोस्तों हम 16 में खरीदे हैं और 12 में बेच रहे हैं, तो हमें क्या होगा, लाभ होगा कि हानि होगा, बताइए। 16 रुपए का मान लीजिए कोई वस्तु खरीदे, 12 रुपए में बेच दिए, तो क्या होगा, आपको लॉस होगा। ध्यान दीजिए क्या होगा, लॉस। और ध्यान दीजिए यहाँ पे हम आपको बता दें दोस्तों, लॉस बराबर क्या होता है, यानी हानि बराबर दोस्तों क्या होता है बताइएगा। सीपी बड़ा होता है, एसपी छोटा होता है, यानी क्रय मूल्य में से विक्रय मूल्य जब घटाएंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, लॉस होगा। आप इसे नोट कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहां पे दोस्तों क्या होगा बताइएगा, लॉस बराबर क्या होगा, 16 माइनस बारह, सोलह माइनस बारह, तो क्या हो जाएगा दोस्तों, लॉस बराबर चार, चार का हानि हो रहा है। तो आपको बताना क्या है दोस्तों, लॉस परसेंट, हानि परसेंट, तो चार की हानि हो रही है। क्रय मूल्य दोस्तों इसका क्या है, ध्यान दीजिए, क्रय मूल्य क्या है, अब आंसर आएगा आप लोगों का। क्रय मूल्य क्या है, सीपी क्या है, सोलह, तो चार बटा सोलह गुने क्या करेंगे दोस्तों, सौ। तो ध्यान दीजिए चार चौको सोलह और चार से सौ कटेगा पच्चीस बार में, यानी कि लॉस परसेंट आपका क्या होगा, ट्वेंटी फाइव, ठीक है। यानी लॉस क्या होगा दोस्तों, पच्चीस परसेंट। हाँ, पच्चीस परसेंट जितने भी स्टूडेंट का आंसर आ रहा है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। हाँ, पच्चीस परसेंट, वेरी गुड, बहुत अच्छे, शानदार। यहां पे देख लीजिए, ठीक है। लॉस कब होता है, जब दोस्तों ध्यान दीजिएगा क्रय मूल्य बड़ा होता है, विक्रय मूल्य छोटा होता है। जब आप दोस्तों सीपी में से एसपी घटाएंगे तो क्या होगा, लॉस होगा। हाँ, बहुत अच्छे, समझ रहे हैं आप सभी स्टूडेंट, उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे। समझिए, सीखने का प्रयास करिए, सीखने का प्रयास करेंगे सीख जाएंगे, ठीक है। अच्छे से देखिए बस, ठीक है। चलिए ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ध्यान दीजिएगा, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिएगा अगला क्वेश्चन दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइप का क्वेश्चन है। सभी प्रश्न जितने भी करा रहे हैं एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन है, ऐसे ही प्रश्न पूछे जाते हैं और ऐसे प्रश्न बार बार पूछे गए हैं, ठीक है। ध्यान दीजिए, ये सातवां जो क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइप का क्वेश्चन है, अच्छे से समझना है, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन क्या है दोस्तों? क्वेश्चन है यदि 120 वस्तुओं को बेचने पर 30 वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ हो तो प्रतिशत लाभ क्या होगा? ध्यान दीजिएगा, यहां पे क्वेश्चन जो हम पिछला करा रहे थे वो नहीं है। यहां पे देखिए क्या बोल रहा है, प्रश्न को थोड़ा सा समझिए। 120 वस्तुओं को बेचने पर 30 वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है। 30 वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर क्या होता है? लाभ होता है। तो क्या पूछता है? लाभ हो तो प्रतिशत लाभ, लाभ प्रतिशत लाभ पूछ रहा है। ध्यान दीजिए, इसको आप ऐसे सॉल्व नहीं करेंगे सभी स्टूडेंट, ध्यान दीजिए। प्रॉफिट बराबर क्या अभी हम बताए दोस्तों, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, प्रॉफिट बराबर क्या बताए थे दोस्तों? प्रॉफिट बराबर क्या होता है बताइएगा? प्रॉफिट बराबर होता है एसपी माइनस सीपी, यानी क्या होता है? सेलिंग प्राइस में से दोस्तों हम क्या करते हैं, कॉस्ट प्राइस यानी विक्रय मूल्य में से जब क्रय मूल्य दोस्तों घटाते हैं तो क्या आता है दोस्तों? लाभ आता है। समझने का आप सभी स्टूडेंट प्रयास करिए। ये जो कॉन्सेप्ट है यहां पे ध्यान दीजिएगा, यहां पे जो इक्वेशन हम बना रहे हैं, समीकरण बनाएंगे, ठीक है, उसे आप लोगों को समझना बेहद जरूरी है। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, ध्यान दीजिए। प्रॉफिट बराबर क्या होता है? एसपी माइनस सीपी। तो कहने का मतलब यह है, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, तभी समझ में आप लोगों को आएगा। यहां पे देखिए, 120 वस्तुओं को बेचने पर 30 वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है। 30 वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है, मतलब 30 वस्तुओं, प्रॉफिट की जगह पे सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, प्रॉफिट कितने का हो रहा है दोस्तों? 30 वस्तुओं के विक्रय मूल्य, यानी कि 30 एसपी का प्रॉफिट हो रहा है। कब प्रॉफिट हो रहा है दोस्तों? 120 वस्तुओं को बेचने पे। तो अब आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है, 120, ध्यान दीजिए, एसपी माइनस 120 सीपी, ध्यान दीजिएगा। यहां पे ये जो इक्वेशन बना रहे हैं, समीकरण बना रहे हैं, इसे आप लोग सीखिए तभी आंसर आप लोगों को आएगा। कुछ स्टूडेंट का आंसर आ रहा है, लेकिन ये आपको पहले सीखना पड़ेगा। ध्यान दीजिए, प्रॉफिट क्या हो रहा है? 30 वस्तुओं के विक्रय मूल्य, तो क्या हो जाएगा प्रॉफिट? 30 वस्तुओं का सेलिंग प्राइस के बराबर लाभ होता है। लाभ कब होता है दोस्तों? ध्यान दीजिए, सेलिंग प्राइस में से कॉस्ट प्राइस घटाएंगे, 120 वस्तु में से 120 वस्तु का सीपी घटाएंगे, 120 वस्तुओं के विक्रय मूल्य में से 120 वस्तुओं का क्रय मूल्य घटाएंगे, तो ही दोस्तों क्या होगा? लाभ होगा। और लाभ कितने का हो रहा है? 30 वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर। समझिए सभी स्टूडेंट, अगर इतना समझ गए तो बहुत ही अच्छा बात है, ठीक है। हाँ दे दो, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, लाभ कितना हो रहा है? ध्यान दीजिए, 30 वस्तुओं के विक्रय मूल्य, प्रॉफिट कितना हो रहा है? 30 वस्तु के सेलिंग प्राइस के बराबर। लाभ कब होता है? एसपी माइनस सीपी, तो 120 वस्तु का एसपी माइनस 120 वस्तु का सीपी। ध्यान दीजिएगा, 120 वस्तु को जब हम बेचते हैं तभी लाभ होता है। तो लिखने का जो ये तरीका है ये है, बहुत अच्छे समझ रहे हैं, ठीक है, समझिए आप लोग।
यहां पे प्रॉफिट, इसी इसी कॉन्सेप्ट को पहले क्लियर करिएगा तब ये क्लियर होगा। प्रॉफिट क्या हो रहा है 120। प्रॉफिट कब होता है? सेलिंग प्राइस में से कॉस्ट प्राइस घटाते हैं, ठीक है, ध्यान दीजिए। तो प्रॉफिट क्या हो रहा है? 30 वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर। तो यहां पे देखिए कंफ्यूज ना होइएगा, 120 वस्तु का बेचने पर यानी कि 120 वस्तु का एसपी माइनस 120 वस्तु का सीपी किसके बराबर होगा दोस्तों? 30 वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ हो रहा है, तो ऐसे लिख दिए, ठीक है। अब देखिए ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, अब देखिए कि कुछ नहीं करना है, एसपी सीपी एक तरफ करना है। ये 120 सीपी क्या है दोस्तों? माइनस में है, बराबर किधर आएगा तो क्या हो जाएगा? 120 सीपी प्लस में हो जाएगा। ये देखिए 120 क्या है दोस्तों? एसपी है, यहां पे लिख दे रहे हैं ताकि सभी स्टूडेंट अच्छे से समझ सके। 120 और ये 30 एसपी है, बराबर उधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा। क्या दोस्तों? 30 एसपी। अच्छे से देखिए, अब देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना है दोस्तों, यहां पे ध्यान दीजिए, ये 120 क्या है दोस्तों? सीपी है, ठीक है। 120 एसपी में से 30 एसपी जाएगा तो क्या होगा? 90 एसपी हो जाएगा, ये होगा। अब देखिए सीपी इधर है, फिर बटा में इधर आएगा तो आपका एसपी हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा? 90 बटा 120। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, 90 बटा 120, डायरेक्ट कंपेयर करिए। सीपी दोस्तों क्या है? 90 है, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा। एसपी क्या है? 120 है, ध्यान दीजिए। सीपी बटा एसपी यहां पे लिख रहे हैं, ध्यान दीजिए, सीपी बटा एसपी क्या आया है दोस्तों? 90 बटा 120, 90 बटा 120 आया है, ठीक है। सीपी 90 है, एसपी क्या है? 120। तो क्या होगा? क्रय मूल्य 90 है, विक्रय मूल्य 120 है, तो क्या हो जाएगा दोस्तों बताइएगा? प्रॉफिट होगा। प्रॉफिट कितने का होगा दोस्तों बताइए? एसपी में से सीपी यानी 120 में से 90 घटाएंगे, 90 का खरीदे 120 का बेचे, तो ऐसे भी सोच सकते हैं 30 का प्रॉफिट हो रहा है, 30 का प्रॉफिट हो रहा है ना, तो आपको बताना क्या है? प्रॉफिट परसेंट बताना है। तो प्रॉफिट परसेंट बराबर दोस्तों क्या होगा? प्रॉफिट अपान सीपी, यानी सीपी क्या है दोस्तों? 90, तो 30 बटा का 90 गुने आपका क्या होगा? 100, ठीक है। तो 30 तिहाई 90, या क्या हो जाएगा दोस्तों ये 100 बटा तीन, 100 बटा तीन अभी बताए हैं तैंतीस सही एक बटा तीन परसेंट या तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंट। हाँ बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे सभी स्टूडेंट अच्छे से। आंसर क्या होगा? तैंतीस सही एक बटा तीन परसेंट। जितने भी स्टूडेंट का आंसर है आप सभी स्टूडेंट एकदम सही हैं। हाँ इस वाले इक्वेशन में आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहे होंगे, लेकिन कंफ्यूज नहीं होना है, इस वाले इक्वेशन को आपको देखना है। कब दोस्तों प्रॉफिट होगा, ध्यान दीजिएगा, 120 वस्तुओं को बेचने पर 30 वस्तुओं का विक्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है, तो प्रॉफिट बराबर एसपी माइनस सीपी, ठीक है। हाँ प्रॉफिट बराबर क्या होता है? सेलिंग प्राइस में से कॉस्ट प्राइस घटाते हैं। हाँ सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, बहुत अच्छे, जितने भी स्टूडेंट का तैंतीस से एक बटा तीन परसेंट या तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंट आ रहा है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। अच्छे से समझिए, इंपॉर्टेंट टाइप का है, सभी स्टूडेंट नोट करिए, प्रश्नों को सीखिए, समझिए, उसके बाद सॉल्व करिए, ठीक है। तो यहाँ पे ये 120 वस्तु का एसपी में से 120 वस्तु का सीपी घटाए हैं, तब ये किसके बराबर आया, 30 वस्तुओं के विक्रय मूल्य। तो यहाँ पे बहुत से स्टूडेंट ये सोच रहे होंगे 120 सीपी कैसे आया, ये बहुत से स्टूडेंट ये सोच रहे होंगे कि सीपी क्यों घटाए। तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे जो प्रॉफिट हो रहा है, तो प्रॉफिट बराबर क्या होता है, एसपी माइनस सीपी। अच्छे से समझिए, हाँ तो समझ में आएगा। हाँ अब समझ में आप लोगों को आ गया है, ठीक है। तो 120 वस्तु का दोस्तों ध्यान दीजिए क्या है, 120 वस्तु का एसपी माइनस 120 वस्तु का सीपी बराबर है दोस्तों किसके, 30 वस्तु के, ठीक है। लाभ लिख रहे हैं, प्रॉफिट है, प्रॉफिट कब होता है, एसपी में से सीपी घटाते हैं, ठीक है, समझ में आ गया। हाँ ध्यान दीजिए, समझ में सभी स्टूडेंट को आ गया, बहुत अच्छे, वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट चलते हैं आगे, देखिए समझने का प्रयास करेंगे, सब कुछ समझ में आएगा। ये इंपॉर्टेंट टाइप का है, अच्छे से समझिए, ठीक है, अच्छे से समझिए, जब इसे सॉल्व करेंगे तब अच्छा लगेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखिएगा। चलिए आठवां क्वेश्चन देखिए, आठवां क्वेश्चन भी वैसे ही है, ध्यान दीजिए। यदि 200 वस्तुओं को बेचने से 50 वस्तुओं के एसपी मतलब विक्रय मूल्य के बराबर हानि हो तो हानि प्रतिशत क्या है? लॉस बराबर दोस्तों क्या होता है बताइएगा, यहां पे ध्यान दीजिए, लॉस बराबर क्या होता है, लॉस बराबर दोस्तों क्या होता है, हानि कब होती है दोस्तों, जब दोस्तों क्रय मूल्य बड़ा होता है और विक्रय मूल्य छोटा होता है। तो अभी हम आपको लॉस बराबर क्या बताए दोस्तों, ध्यान दीजिए, सीपी माइनस एसपी, यही तो बताए। ये जो हम इक्वेशन बना रहे हैं, आप बस इसे समझिए, एकदम आसान हो जाएगा। लॉस कब होता है, जब क्रय मूल्य में से विक्रय मूल्य को घटाते हैं। यानी कि दोस्तों कोई वस्तु आप दस रुपए में खरीदे, छह रुपए में बेच दिए, तो क्या किए, क्रय मूल्य में से विक्रय मूल्य घटाएंगे तो दस में से छह घटाएंगे तो चार रुपए की हानि, ठीक है, ऐसे समझ रहे हैं ना। तो यहाँ पे लॉस कब होता है, जब क्रय मूल्य में से विक्रय मूल्य घटाया जाता है। तो यहाँ पे दोस्तों कह रहे हैं दो सौ वस्तुओं को बेचने पर, ध्यान दीजिएगा, पचास वस्तुओं के एसपी के बराबर हानि होता है। हानि कितने वस्तुओं के बराबर होती है दोस्तों, पचास वस्तुओं के सेलिंग प्राइस, यानी लॉस जो है दोस्तों पचास वस्तुओं के एसपी के बराबर होता है, ठीक है। कितने वस्तुओं को बेचने पे दो सौ, तो अब कुछ नहीं करना है, दोनों के साथ दो सौ जोड़ दीजिए। दो सौ वस्तुओं का दोस्तों सीपी माइनस दो सौ वस्तुओं का एसपी, अब समझ में आएगा, ठीक है। बस ये आपका क्या हो गया, लॉस हो गया। कितने का दोस्तों लॉस हुआ है, पचास वस्तुओं के सेलिंग प्राइस से, ठीक है।
यहां पे देखिए, अब आपको कुछ नहीं करना है, अब आपको कुछ नहीं करना है, अब आप डायरेक्ट आंसर देंगे। ध्यान दीजिए, सीपी एसपी एक तरफ करिए, यहां पे देखिए क्या है दोस्तों, एसपी है ना माइनस में, तो इधर ला दीजिए, तो ये क्या हो जाएगा 200, क्या हो जाएगा आपका एसपी, 200 ही है, हाँ 200 एसपी बराबर ये 200 क्या होगा दोस्तों, ध्यान दीजिए 200 सीपी है माइनस ये 50, यहाँ पे, यहाँ पे सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, यहाँ पे थोड़ा सा गड़बड़ हो रहा है, थोड़ा सा गड़बड़ हो रहा है, यहाँ पे, यहाँ पे देखिए माइनस में करेंगे तो भी हो जाएगा, किसी को किसी तरफ कर लेंगे तो भी हो जाएगा, ठीक है। तो आप क्या करिए दोस्तों ना, यहाँ पे देखिए अगर दोस्तों ये माइनस में है तो प्लस में आएगा, ठीक है, ध्यान दीजिए। तो ये एसपी है, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, पहले से क्या है 50 एसपी ही है, ठीक है, एसपी है, ये माइनस में है, ये भी आएगा तो क्या हो जाएगा प्लस में हो जाएगा, ये 200 क्या हो जाएगा एसपी हो जाएगा, ठीक है, ध्यान दीजिए, बराबर क्या होगा ये 200 सीपी। कंफ्यूज ना होइएगा दोस्तों, आप किसी को किसी तरफ रख सकते हैं, ये बस होगा माइनस में आएगा तो दोनों तरफ माइनस काट, काटना पड़ेगा, ठीक है, समझिएगा। ये हो गया। अब देखिए 50 एसपी और 200 एसपी मिलके क्या हो जाएगा दोस्तों 250 एसपी, मतलब 250 सेलिंग प्राइस, ठीक है। ये इधर क्या है दोस्तों 200 क्या है सीपी है। ध्यान दीजिए एक एक स्टेप लिख रहे हैं ताकि आप इस सभी स्टूडेंट समझ सके। अब यहां पे आपको क्या करना है, ध्यान दीजिए, अब यहां से हम यहां लिख रहे हैं, ये डायरेक्ट देखिए एसपी, उधर सीपी है तो बटे में आएगा क्या हो जाएगा सीपी, उधर क्या है दोस्तों 200 है, इधर क्या है 250 है, उधर जाएगा तो क्या होगा भाग में हो जाएगा 250, ठीक है। अच्छे से देखिए सभी स्टूडेंट समझ रहे हैं। अब देखिए क्या हो रहा है, सीपी क्या है दोस्तों 250 है, एसपी क्या है 200 है, तो यहां पे क्या होगा क्रय जो है दोस्तों 250 है, विक्रय जो है 200 है, तो क्या होगा हानि होगा, क्या होगा लॉस होगा। लॉस कितने का होगा, लॉस बराबर अभी हम आपको क्या बताए थे दोस्तों सीपी माइनस एसपी, यही तो बताए थे ना लॉस। तो लॉस बराबर दोस्तों क्या होगा, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, सीपी 250, 250 में से एसपी 200 घटाएंगे तो क्या होगा 50 का। समझिएगा सभी स्टूडेंट अच्छे से समझिए, एक एक स्टेप लिख रहे हैं, ये लिखने वाली स्टेप नहीं है लेकिन समझाने के लिए हम लिख रहे हैं। तो आपको बताना है हानि प्रतिशत, तो लॉस परसेंट आपको के लिए क्या होगा दोस्तों, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, ये 50 है, ठीक है। लॉस क्या हो रहा है दोस्तों 50 का हो रहा है, कितने पे लॉस हो रहा है सीपी पे, तो 250। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, 50 बटा 250 गुने क्या करेंगे 100, ठीक है, तो पांच पचे पच्चीस, ठीक है, पचास पच्चे दो सौ पचास, ठीक है, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए। अब ये पांच से कटेगा बीस पच्चीस सौ, ठीक है, तो लॉस परसेंट आपका क्या होगा, लॉस परसेंट क्या होगा दोस्तों ट्वेंटी परसेंट। लॉस परसेंट क्या होगा दोस्तों ट्वेंटी परसेंट। हाँ वेरी गुड, बहुत अच्छे, जितने भी स्टूडेंट का ट्वेंटी परसेंट लॉस आया है, ठीक है, पच्चीस यानी बीस परसेंट जितने भी स्टूडेंट का क्या आया है हानि आया, आप सभी स्टूडेंट सही है। पच्चीस नहीं होगा, अभी कुछ स्टूडेंट 25 बता रहे हैं, 25 क्यों बता रहे हैं, कितने का हानि हो रहा है दोस्तों बताइएगा। 250 में खरीदा, 200 में बेच दिया, 50 का, तो डायरेक्ट 50 नहीं बोलिए, 50 का हो रहा है तो परसेंट में बताना है, 50 बटा 250 गुने 100, तो ये 50 250 से कटेगा 5 बार में और 5 से 100 कटेगा 20 बार में, लॉस परसेंट 20% आंसर होगा, ठीक है। जितने भी स्टूडेंट का 20% आंसर आया, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। उम्मीद कर रहे हैं सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे। हम्म, हाँ बहुत अच्छे, ठीक है, वेरी गुड। जितने भी स्टूडेंट का 20% आ रहा है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। लॉस परसेंट क्या होगा, 20%। ये चीज सीखिए, ये जो हम इक्वेशन बना रहे हैं ये, ये तो आपको पता ही हो गया, इसी इक्वेशन पे ये बन रहा है। अगर ये समीकरण बनाना सीख गए तो आप डायरेक्ट आंसर देंगे। इसके लिए शॉर्ट ट्रिक भी होता है, ठीक है, शॉर्ट ट्रिक भी होता है। शॉर्ट ट्रिक एक लाइन में आंसर आता है, लेकिन शॉर्ट ट्रिक अभी आपको समझाएंगे तो समझ में आएगा, बाद में क्या होगा ना, बाद में भूल जाएंगे, पेपर के टाइम पे वो ट्रिक भूल जाएंगे, ठीक है। तो ट्रिक ना अपनाइए, आप इसे करिए, ठीक है। बस इतना करेंगे, ध्यान दीजिएगा, जब आप इतना करेंगे ना, इतना सीखे रहेंगे तो इतना आपको नहीं करना है, आप डायरेक्ट आंसर देंगे। आप डायरेक्ट दोस्तों यही स्टेप लिखेंगे और डायरेक्ट दोस्तों क्या करेंगे, 20% आंसर देंगे। जब हम आप लोगों की प्रैक्टिस आगे कराएंगे तो बताएंगे डायरेक्ट कैसे आंसर दिया जाता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए शॉर्ट ट्रिक के चक्कर में अभी ना पड़िए, ठीक है, शॉर्ट ट्रिक बता देंगे कंफ्यूज भी हो जाएंगे, ठीक है। तो अभी शॉर्ट ट्रिक हम आपको नहीं बताएंगे, ध्यान दीजिए। हाँ 20% लॉस, ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। जितने भी स्टूडेंट का आंसर आया, उम्मीद करें आप सभी स्टूडेंट समझ रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, आगे देखिए तो आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 9, ध्यान दीजिए क्वेश्चन वही है, ठीक है, जैसे हम आप लोगों को कराए सेम उसी टाइप का क्वेश्चन है, सेम क्या है, उसी टाइप का क्वेश्चन है। अच्छे से देखिए क्वेश्चन नौवां है दोस्तों, 20 वस्तुओं को बेचने से 5 वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर क्या होता है, लाभ। ध्यान दीजिएगा, लाभ होता है, लाभ प्रतिशत क्या होगा, क्या बोल रहे हैं दोस्तों, 20 वस्तुओं को बेचने से 5 वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है, लाभ प्रतिशत क्या होगा, लाभ बराबर दोस्तों क्या होता है बताइएगा सभी स्टूडेंट, हम आप लोगों को बताए हैं, ठीक है। लाभ बराबर दोस्तों क्या होता है, ध्यान दीजिएगा, एसपी माइनस सीपी क्या होता है, सेलिंग प्राइस में से हम कॉस्ट प्राइस घटाते हैं, ठीक है, ध्यान दीजिए, सेलिंग प्राइस में से क्या करते हैं, कॉस्ट प्राइस घटाते हैं। अगर दोस्तों कोई वस्तु है, ध्यान दीजिए, यहां पे प्रॉफिट है ना, हाँ क्या पूछा है, लाभ प्रतिशत पूछा है, ठीक है। प्रॉफिट बराबर क्या होता है, एसपी माइनस सीपी। अगर कोई वस्तु हम दोस्तों छह रुपए में खरीदे दस रुपए में बेच दिए, ठीक है। या मतलब मान लीजिए दोस्तों बीस रुपए में कोई वस्तु खरीदे, तीस रुपए में आप क्या किए, बेच दिए। ध्यान दीजिए, बीस रुपए में खरीदे, तीस रुपए में बेच दिए, लाभ कितने का हुआ? यानी तीस रुपए में से बीस रुपए घटाएंगे, तीस रुपए में बेचे उसमें से क्या करेंगे, बीस रुपए घटाएंगे, तो क्या होगा, दस रुपए। वही कर रहे हैं, प्रॉफिट क्या होता है, एसपी माइनस सीपी, यानी कि विक्रय मूल्य में से क्रय मूल्य घटाएंगे, जो बचेगा वो क्या होगा, लाभ होगा। अच्छे से सभी स्टूडेंट समझिए, हाँ ध्यान दीजिए, ट्रिक अभी आप लोगों को हम नहीं बताएंगे, ट्रिक देखिए, ट्रिक बता देंगे, एक लाइन में आंसर तो आएगा, लेकिन इसमें अलग-अलग टाइप के क्वेश्चन होते हैं, सब पे अलग-अलग ट्रिक लगता है। आपको तीन या चार ट्रिक या चार ट्रिक याद करने पड़ जाएंगे, ठीक है, ध्यान दीजिए, चार ट्रिक याद करने पड़ जाएंगे और चारों ट्रिक में कंफ्यूज हो जाएंगे। जो अभी यहाँ पे हम बेसिक कॉन्सेप्ट बता रहे हैं ये सीखिए, ये आपके दोस्तों लाइफ टाइम काम आएगी। ट्रिक क्या होगी, नहीं अगर जो यूज में है तो भूल जाएंगे, ठीक है। ट्रिक कब काम करता है, जब आप प्रैक्टिस कर रहे होते हैं। तो ट्रिक हम आप लोगों को बताएंगे, अभी नहीं, समझिएगा बाद में, पहले ये सीखिए। तो ये बोल रहा है। अब आगे प्रश्न में चलते हैं। बीस वस्तुओं को बेचने से, ध्यान दीजिएगा, पांच वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर क्या होता है, लाभ होता है। प्रॉफिट क्या होता है दोस्तों, पांच वस्तुओं के सीपी के बराबर होता है, ठीक है। कब होता है दोस्तों, बीस वस्तुओं को बेचने से। तो क्या लिखेंगे, दोनों जगह बीस लिखिए, बीस दोस्तों एसपी माइनस होगा क्या दोस्तों, बीस सीपी, ठीक है। यहां पे क्या होगा दोस्तों, अच्छे से सभी स्टूडेंट देखिए, बीस एसपी माइनस बीस सीपी, ठीक है। अब देखिए कुछ नहीं करना है, सीपी एसपी एक तरफ, सीपी दोस्तों उधर क्या है माइनस में, बराबर किधर लाइए, जो इधर है ना वो उसी को लाया जाता है, ठीक है। तो इधर ला दीजिए तो क्या हो जाएगा, फाइव सीपी। आप डायरेक्ट लिख दे, डायरेक्ट लिख देते हैं, एक स्टेप नहीं लिखेंगे। बीस सीपी है माइनस में, इधर आएगा तो प्लस में हो जाएगा, तो प्लस ये पांच और बीस वो क्या हो जाएगा दोस्तों, ट्वेंटी फाइव सीपी, ठीक है। यहां पे देखिए माइनस बीस है, बराबर किधर आएगा, प्लस बीस, प्लस बीस सीपी और पांच सीपी मिलके क्या हो जाएंगे, पच्चीस सीपी। लिख दिए, कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। बराबर उधर क्या बच गया आपका दोस्तों, बीस एसपी। क्या बच गया दोस्तों, बीस एसपी। अब देखिए सीपी है बराबर उधर एसपी है तो क्या हो जाएगा, एसपी हो जाएगा, बीस उधर है, इधर क्या है, पच्चीस है। ध्यान दीजिए ये हो गया आपका पच्चीस, ठीक है। अब डायरेक्ट कंपेयर करिए, सीपी बीस है, ध्यान दीजिए एसपी पच्चीस है। देखिए ध्यान दीजिए सीपी बीस है, एसपी पच्चीस है, तो क्या होगा दोस्तों, प्रॉफिट होगा। प्रॉफिट बराबर क्या होता है दोस्तों, एसपी माइनस सीपी, यानी पच्चीस में से बीस घटाएंगे, बीस में दोस्तों खरीदे, पच्चीस में बेच रहे हैं, तो प्रॉफिट कितने का होगा, पांच का होगा। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, प्रॉफिट क्या होगा, पांच। प्रॉफिट कितना होगा, पांच, ठीक है। हमें प्रॉफिट नहीं बताना, हमें प्रॉफिट परसेंट बताना है। ध्यान दीजिए, तो प्रॉफिट परसेंट बराबर दोस्तों क्या होता है, प्रॉफिट अपान सीपी।
इंटू हंड्रेड, ये होता है, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट। तो प्रॉफिट परसेंट बराबर क्या होगा, पांच बटा क्रय क्या है दोस्तों, सीपी क्या है बीस गुने क्या होगा सौ, तो बीस पच्चीस सौ, पांच गुने पांच पच्चीस। प्रॉफिट परसेंट दोस्तों क्या होगा ट्वेंटी फाइव, यानी प्रॉफिट क्या होगा दोस्तों पच्चीस परसेंट। हाँ क्या होगा पच्चीस परसेंट होगा। हाँ वेरी गुड, बहुत अच्छे, जितने भी स्टूडेंट का पच्चीस परसेंट आंसर आया आप सभी स्टूडेंट एकदम सही हैं। हाँ ध्यान दीजिए, अच्छे से प्रश्नों को सीखिए, देखिए सीखिए तभी समझ में आएगा। बस ये वाला इक्वेशन समझिए, प्रॉफिट बराबर क्या होता है एसपी माइनस सीपी। तो बस कुछ नहीं, कितने का दोस्तों प्रॉफिट हो रहा है, पांच वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर क्या होता है लाभ, यही लिखें फाइव सीपी के बराबर प्रॉफिट है। कब है, एसपी माइनस सीपी, तो बीस वस्तु का एसपी यहां लिखा है, बीस वस्तु को बेचने पे, फिर बीस वस्तु का सीपी घटाएंगे तो क्या होगा, प्रॉफिट होगा पांच वस्तु के क्रय मूल्य के बराबर। ठीक है, हाँ क्या हो गया 25 परसेंट। जितने भी स्टूडेंट का आंसर आया आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, बहुत अच्छे शानदार। उम्मीद करें आप सभी स्टूडेंट समझ रहे हैं अच्छे से। आप सभी स्टूडेंट समझिए, नोट जरूर करिए, अच्छे से आप लोग समझिए और नोट जरूर करिए। नोट करेंगे तभी समझ में आएगा। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, नोट करिए, ये वाला स्टेप समझिए, बस इतना समझ जाएंगे सॉल्व करने लगेंगे। लाभ कब होता है, जब सेलिंग प्राइस में से कॉस्ट प्राइस घटाते हैं। तो 20 वस्तु के सेलिंग प्राइस में से 20 वस्तु के कॉस्ट प्राइस घटा देंगे तो पांच वस्तु के दोस्तों कॉस्ट प्राइस के बराबर लाभ होगा। यही क्वेश्चन में कहा है, ध्यान दीजिए। हाँ 25%, वेरी गुड, बहुत अच्छे शानदार, सभी स्टूडेंट एकदम सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोग देखिएगा। अगला क्वेश्चन है 10 नंबर का क्वेश्चन, अच्छे से देखिए सभी स्टूडेंट, नोट आप लोग जरूर करिए, ध्यान दीजिए। दसवां क्वेश्चन ये रहा, काफी इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देखना है। क्वेश्चन है दसवां दोस्तों, 25 वस्तुओं को बेचने से, ध्यान दीजिएगा, 25 वस्तुओं को बेचने से पांच वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर क्या होती है, हानि होती है। हानि प्रतिशत क्या होगा, ध्यान दीजिएगा, 25 वस्तुओं को बेचने से पांच वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर हानि होती है, हानि प्रतिशत क्या होगा, ध्यान दीजिएगा क्या बोल रहा है, अच्छे से देखिए। हाँ 25 वस्तुओं को बेचने से पांच वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर हानि होती है, हानि प्रतिशत क्या होगा, लॉस परसेंट पूछ रहा है। तो लॉस बराबर दोस्तों क्या होता है बताइएगा, लॉस बराबर क्या होता है दोस्तों, सीपी माइनस एसपी। ध्यान दीजिए क्या होता है दोस्तों, सीपी माइनस एसपी। ये हम आप लोगों को कई बार करा चुके हैं, देखिए इसलिए हम करा रहे हैं ताकि सभी स्टूडेंट अच्छे से समझ सके, और समझना बेहद ही जरूरी है। समझना क्या है, बहुत ही जरूरी है, समझेंगे अच्छे से तभी सॉल्व करेंगे। आने वाले टाइम में बहुत सारे एग्जाम है, मन लगा के अच्छे से तैयारी करिए, डेली कम से कम आठ से दस घंटे पढ़िए, मिनिमम आठ घंटा तो पढ़ना ही पढ़ना है, और ज्यादा से ज्यादा समय मिल रहा है वो भी आप पढ़ाई में लगाइए, ठीक है। तो देखिए लॉस बराबर क्या होता है, सीपी माइनस एसपी। अगर दोस्तों कोई वस्तु हम, ध्यान दीजिए, अगर दोस्तों कोई वस्तु हम तीस रुपए में खरीदे, मान लीजिए पचास रुपए में खरीदे, ठीक है, कोई वस्तु मान लीजिए पचास रुपए में खरीदे और चालीस रुपए में आप बेच दिए, तो आपको क्या होगा? हानि होगा कितने का? दस का। तो हम कैसे पता किए दस का हानि होगा? हम पचास में खरीदे थे, पचास रुपए क्रय मूल्य था, चालीस रुपए विक्रय था, क्रय मूल्य में से क्या किए? विक्रय मूल्य माइनस किए, ठीक है, तो क्या आ गया? हानि आया, ठीक है। तो वही कर रहे हैं, क्रय मूल्य में से विक्रय मूल्य घटाते हैं तो क्या आता है? लॉस आता है, हानि आता है। बस अब देखिए कुछ नहीं करना है, पच्चीस वस्तुओं को बेचने पर पांच वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर हानि होती है। हानि कितने होती है? हानि कितनी होती है? लॉस दोस्तों कितना होता है? पांच वस्तुओं के क्रय मूल्य यानी कि फाइव सीपी के बराबर होती है। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, यहां पे लिख रहे हैं लॉस कितना का होता है दोस्तों? पांच वस्तुओं के क्रय मूल्य। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, यहां पे जो लिखा है वही लिख रहे हैं, पांच वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर क्या होती है? हानि होती है। तो लॉस की जगह फाइव वस्तु का सीपी लॉस हो गया। अब देखिए कितने वस्तुओं को बेचने पे? पच्चीस वस्तु, तो पच्चीस वस्तु का ध्यान दीजिएगा क्या होगा दोस्तों, सीपी माइनस करेंगे पच्चीस वस्तु के एसपी से। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, बस आपका समीकरण बनके तैयार। अब आप डायरेक्ट आंसर दे सकते हैं। इधर दोस्तों सीपी है, ध्यान दीजिए, इधर सीपी है, आप चाहे तो इधर सीपी ला दीजिए या इधर एसपी ला दीजिए। उधर माइनस में जो है ध्यान दीजिए, माइनस में है तो आप उसको ला दीजिए, ध्यान दीजिए, चाहे तो इधर भी कर सकते हैं, इधर भी कर सकते हैं, ठीक है। तो बस ये होगा, थोड़ा सा माइनस करना पड़ेगा। आप चाहें तो ये 25 सीपी है तो ला देंगे माइनस ट्वेंटी फाइव सीपी, तो माइनस क्या हो जाएगा, 20 सीपी हो जाएगा, और इधर माइनस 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 कैंसिल करना पड़ेगा। तो सिंपल है, माइनस में ये है तो इसको इधर ला दीजिए, तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, ध्यान दीजिए, माइनस है तो क्या हो जाएगा, इधर आएगा तो प्लस में, प्लस क्या हो जाएगा आपका दोस्तों 25 एसपी, ध्यान दीजिए बराबर किधर आया तो ये 25 क्या है दोस्तों, सीपी है, ध्यान दीजिए 25 सीपी है, ये 5 सीपी है, बराबर को उधर सीपी की तरफ लेते जाइए तो क्या होगा माइनस फाइव सीपी, ठीक है, समझ में आ रहा होगा उम्मीद कर रहे हैं, ठीक है। ये पक्षांतर करना तो आप सभी स्टूडेंट सीख ही गए होंगे। तो यहाँ पे क्या है दोस्तों 25 एसपी, ध्यान दीजिए क्या है दोस्तों 25 सीपी में से 5 सीपी घटाएंगे 20 सीपी, ठीक है। अब देखिए सीपी बटा एसपी या एसपी बटा सीपी कुछ भी कर सकते हैं, ध्यान दीजिए एसपी इधर है बराबर कोई उधर सीपी है, ध्यान दीजिएगा, तो सीपी आएगा तो भाग में हो जाएगा, ठीक है। उधर क्या है 20 है और इधर क्या है 25 है, इधर जाएगा तो क्या होगा भाग में हो जाएगा, ध्यान दीजिए। यानी सीपी क्या है 25 है, एसपी क्या है 20 है, ध्यान दीजिए। क्रय क्या है 25 है, क्रय मूल्य क्या है 25 है, विक्रय मूल्य क्या है 20 है। तो क्या होगा दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, लॉस होगा। क्या होगा दोस्तों बताइएगा, लॉस होगा। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिएगा, लॉस बराबर क्या होता है सीपी माइनस एसपी, ध्यान दीजिए।
हम दोस्तों 25 में खरीदे 20 में बेच दिए, तो कितने का लॉस हुआ दोस्तों? पांच का हुआ। यही तो हुआ। अब हमसे ये नहीं पूछा है, लॉस परसेंट पूछा है, हानि परसेंट। तो लॉस परसेंट बराबर दोस्तों क्या होगा बताइएगा? लॉस अपॉन सीपी, यानी कि पांच का हानि हुआ, क्रय क्या है दोस्तों 25 है, और गुने क्या करना है आपको 100, तो पांच से 25 कट जाएगा, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, पांच से 25 कटेगा, पांच पच्चे पच्चीस, पांच दूना के दस बीस, आप चाहे तो पच्चीस चौको सौ, पांच चौको बीस, ऐसे भी कर सकते थे। लॉस परसेंट दोस्तों क्या होगा 20 परसेंट, लॉस परसेंट क्या होगा 20, ठीक है, यानी हानि क्या होगा 20 परसेंट। बहुत अच्छे, 20 परसेंट जितने भी स्टूडेंट का आंसर आ रहा है आप सभी स्टूडेंट एकदम सही हैं। 20 परसेंट जितने भी स्टूडेंट का आंसर आ रहा है आप सभी स्टूडेंट एकदम सही हैं। बहुत अच्छे, वेरी गुड। उम्मीद कर रहे हैं सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे। हाँ ध्यान दीजिएगा, हाँ क्या होगा 20 परसेंट। बहुत अच्छे, हाँ बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। उम्मीद करते हैं सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे। लॉस परसेंट क्या होगा 20 परसेंट। बहुत अच्छे, वेरी गुड। जितने भी स्टूडेंट का 20 परसेंट आंसर आया आप सभी स्टूडेंट एकदम सही हैं। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, ध्यान दीजिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी स्टूडेंट, आगे देखिए, आगे देखते हुए चलिए, ध्यान दीजिए, हाँ जल्दीबाजी में भागिएगा नहीं, ठीक है, सभी प्रश्नों को देखना है, ये नहीं कि निकल लिए, सारे प्रश्नों को देखिए, सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट है। आइए चलिए, क्वेश्चन तो इतना किए, आइए कुछ सिंपल क्वेश्चन की ओर लेके चलते हैं ताकि आप लोगों का थोड़ा माइंड फ्रेश हो, ठीक है, ध्यान दीजिए, यहां से आपकी थोड़ी माइंड फ्रेश होगी, ध्यान दीजिए। क्वेश्चन है, एक रेडियो को 760 रुपए में बेचने से उतना ही लाभ होता है जितना 540 रुपए में बेचने से हानि होती है, उसका क्रय मूल्य क्या है? उसका क्या पूछ रहा है, क्रय मूल्य क्या है? ध्यान दीजिए, किसी वस्तु को 760 रुपए में बेचने से उतना ही लाभ होता है, ध्यान दीजिएगा, जितना 540 रुपए में बेचने से हानि होती है। उसका क्या पूछ रहा है, क्रय मूल्य। ज्यादा कुछ नहीं करना है दोस्तों, क्रय मूल्य पूछ रहा है यानी सीपी पूछ रहा है, ठीक है, तो मान लेंगे सीपी एक्स है। ध्यान दीजिए, सीपी क्या है, एक्स है। ध्यान दीजिए, तो लाभ कब होता है दोस्तों, विक्रय मूल्य। यहां देखिए 760 रुपए में बेचने से उतना ही लाभ होता है। लाभ कब होता है दोस्तों, विक्रय मूल्य में से क्रय मूल्य घटाते हैं, यानी कि 760, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, 760 में से अगर हम x घटाएंगे तो क्या होगा, लाभ होगा, ठीक है, ध्यान दीजिए, क्रय मूल्य घटा देंगे तो क्या होगा, लाभ। जित कितना लाभ होता है और किसके ये बराबर है दोस्तों, 540 रुपए में बेचने से हानि। हानि कब होती है, सीपी में से एसपी घटाते हैं, यानी कि x माइनस क्या होगा दोस्तों, 540। x माइनस क्या होगा, 540। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, ये ये क्या हो गया आपका समीकरण बन रहा है। अब इसके लिए शॉर्ट ट्रिक बताएंगे, इसके लिए हम आपको शॉर्ट ट्रिक बताएंगे, ध्यान दीजिएगा।
तो ये हो गया। अब देखिए आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है, 540 माइनस में है, बराबर किधर आएगा, तो ये क्या हो जाएगा 760 प्लस 540, ठीक है, बराबर ये x है, ध्यान दीजिएगा x इधर भी माइनस x है तो प्लस क्या होगा x, ठीक है, तो x x क्या हो जाएगा दोस्तों 2x हो जाएगा। 760 और 540 दोस्तों मिलके क्या हो जाएगा, 40 में 60 जोड़ेंगे तो ये 800 हो जाएगा, 8 5 1300 हो जाएगा, ठीक है, यानी कि ये 1300 बराबर क्या हो जाएगा 2x। ध्यान दीजिए, तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं 2x बराबर 1300, ठीक है, कंफ्यूज ना होइएगा, बराबर है तो इधर का उधर भी लिख सकते हैं, ठीक है, कुछ नहीं। अब देखिए x बराबर दोस्तों क्या होगा, ध्यान दीजिए 1300 बटा का 2, तो x बराबर दोस्तों क्या होगा बताइएगा 650। वस्तु का ध्यान दीजिए, अभी हम आपको आसान तरीका बताएंगे। x बराबर 650 आ गया, यानी क्रय मूल्य दोस्तों जो था वो क्या हो गया 650। अब आप यहाँ पे थोड़ा सा देख सकते हैं, अगर 650 दोस्तों यहाँ पे देखिएगा ये आपका आंसर आ गया है, ठीक है, यही आपका आंसर है, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ा सा रफ वर्क करें, अगर क्रय मूल्य दोस्तों 650 होता है, x की जगह 650 करते तो क्या होता दोस्तों, 700 में से देखिए 760 में से 650 हम क्या करते, घटाते, ध्यान दीजिएगा, हाँ 760 में से क्या करते 650 घटाते तो क्या होता दोस्तों 110 इधर आता। अगर इधर दोस्तों हम 650 रख दे, ठीक है, तो क्या होता दोस्तों 110 आता, ठीक है। यानी क्या हो रहा है दोस्तों, दोनों तरफ 110 आ रहा है, यानी कहने का मतलब है 760 रुपए में बेचने से उतना ही लाभ होता है जितना 540 रुपए में बेचने पे से हानि होती है, ठीक है। प्रश्न को सभी स्टूडेंट समझिए, तो आंसर क्या होगा दोस्तों 650 होगा, ठीक है, आंसर क्या होगा 650 होगा। ये तो हम प्रूव करने के लिए बताएं, इसे आपको नोट नहीं करना, ठीक है, नोट आपको इसे करना है, ठीक है। अब देखिए, अब यहां पे हम आप लोगों को क्या बता रहे हैं, एक शॉर्ट ट्रिक बता रहे हैं। ये जो रहा दोस्तों बेसिक कॉन्सेप्ट रहा, ठीक है। अब यहां पे सभी स्टूडेंट शॉर्ट ट्रिक नोट करिएगा, ठीक है, ध्यान दीजिए। शॉर्ट ट्रिक क्या है, शॉर्ट ट्रिक को नोट करना है। जब किसी कॉपी में लिखेंगे, जब किसी वस्तु को, ठीक है, एक्स रुपए में, ठीक है, एक्स रुपए में बेचने से उतना ही लाभ होता है जितना वाई रुपए में बेचने से हानि होती है, तो उस वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा, उस वस्तु का सीपी दोस्तों क्या होगा, x plus Y by two. Note करिएगा इसे, जितना हम बोले हैं नोट आप लोग जरूर करिएगा, ध्यान दीजिए, नोट करके लिखिएगा। क्या लिखेंगे, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट एक बार और बोलते हैं, जब किसी वस्तु को एक्स रुपए में बेचने से उतना ही लाभ होता है जितना वाई रुपए में बेचने से हानि होती है, तो उस वस्तु का क्रय मूल्य होता है x plus Y by two, यानी सीपी बराबर x plus Y by two, यानी कि दोनों जो मूल्य है दोनों मूल्य को क्या करेंगे, जोड़ेंगे और क्या करेंगे दोस्तों, दो से भाग करेंगे। यानी कहने का मतलब है 760 प्लस दोस्तों यहां पे देखिएगा, यहां पे आप सभी स्टूडेंट देखिए 760 प्लस क्या होगा दोस्तों 540 बटा का क्या होगा दो, ठीक है। तो क्या हो जाएगा बताइए सभी स्टूडेंट, यहां पे हो जाएगा 1300, जोड़ेंगे तो 1300 बटा का दो मतलब क्या हो जाएगा 650, और यहां पे भी आपका आया था 650, तो आंसर क्या हो जाएगा 650। हाँ, उम्मीद करें आप लोगों को समझ में आया होगा। ये क्या है दोस्तों, क्रय मूल्य निकालने के लिए डायरेक्ट फॉर्मूला है। इतना आपको नहीं करना है पेपर में। पेपर में आपको क्या करना है ध्यान दीजिएगा, पेपर में आपको क्या करना है अच्छे से देखिए। पेपर में क्या करना है, जब कभी भी ऐसे आए कि किसी वस्तु, यहां रेडियो की जगह कोई भी वस्तु दे सकता है, 760 रुपए में बेचने पे उतना ही लाभ होता है जितना इतना रुपए में बेचने पे हानि, यानी एक्स रुपए में बेचने से उतना ही लाभ होता है जितना वाई रुपए में बेचने से क्या होती है, हानि होती है। तो इस दशा में दोस्तों क्रय मूल्य निकालने के लिए, सीपी निकालने के लिए आप क्या करेंगे, x plus Y by two, ये क्या होगा दोस्तों, शॉर्ट ट्रिक होगा, ठीक है। अब देखिए x की जगह क्या है दोस्तों, 760 रुपए है। x की जगह कोई भी मूल्य हो सकता है, y की जगह की कोई भी मूल्य हो सकता है। Y की जगह क्या है दोस्तों, 540 है, बटा में क्या करेंगे दो, 760 540 जोड़ेंगे 1300, 1300 बटा का दो यानी कि 650। सीपी क्या हो जाएगा 650 और यही आपका आंसर होगा। तो ये शॉर्ट ट्रिक यूज करेंगे, दोनों को जोड़ के आधा करना है यानी भाग देना है, ठीक है। उम्मीद कर रहे हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से सीख रहे होंगे, समझ रहे होंगे और आप लोगों को अच्छा भी लग रहा होगा। ये आसान तरीका है, जब कभी भी जो नोट करने के लिए बोले हैं नोट आप लोग करिएगा, ध्यान दीजिएगा। किसी वस्तु को दोस्तों एक्स रुपए में बेचने से उतना ही लाभ होता है जितना वाई रुपए में बेचने से हानि, क्या होती है, हानि होती है। और उस वस्तु का क्रय मूल्य पूछे, सीपी पूछे, तो डायरेक्ट फॉर्मूला होता है x plus Y by two, ठीक है। यानी दोनों मूल्यों को जोड़ के दो से भाग कर दीजिए, क्रय मूल्य आ जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर आ गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तो इसका आंसर आप लोग दीजिएगा। हाँ, क्वेश्चन नंबर 12, इसका आंसर आप लोगों को देना है, ध्यान दीजिए। किसी वस्तु को छह सौ अड़सठ रुपए में बेचने से उतने ही रुपए का लाभ होता है जितना चार सौ बानवे रुपए में बेचने से हानि होती है। उस वस्तु को उस वस्तु को कितने रुपए में खरीदा गया था? खरीदा गया था मतलब उसका सीपी, कॉस्ट प्राइस क्या था, ये पूछ रहा है, क्रय मूल्य पूछ रहा है, ठीक है। क्या पूछ रहा है? क्रय मूल्य पूछ रहा है। तो ध्यान दीजिए, ज्यादा आपको कुछ नहीं करना है, क्रय मूल्य पूछ रहा है, ध्यान दीजिएगा। जब ये क्रय मूल्य पूछ रहा है तो सीपी के लिए हम आपको क्या बताए हैं, X plus Y by two. ये अभी हम आपको क्या बताएं, शॉर्ट ट्रिक बताएं, ठीक है। आपको पूरा नहीं लगाना है। X की जगह पे क्या है छह सौ अड़सठ, ठीक है, Y की जगह क्या है चार सौ बानवे। तो यहाँ पे आपको क्या करना है दोस्तों, ध्यान दीजिए, आपको सीपी ही बताना है ना। तो यहाँ पे क्या है सिक्स सिक्स एट, छह सौ अड़सठ प्लस क्या होगा दोस्तों चार सौ बानवे बटा का क्या होगा दो, जो आएगा वो आपका आंसर आ जाएगा। ऐसे जोड़ भी सकते हैं, छह सौ अड़सठ चार सौ बानवे, आठ दो दस का जीरो हासिल एक, नौ छह पंद्रह एक सोलह, ठीक है, सोलह का छह हासिल एक, छह चार दस एक ग्यारह, ग्यारह सौ साठ, ग्यारह सौ साठ बटा दो, ग्यारह सौ साठ बटा का दो क्या होगा दोस्तों पांच सौ अस्सी, क्या होगा पांच सौ अस्सी, पांच सौ अस्सी रुपए हो जाएगा। उस वस्तु का सीपी क्या होगा पांच सौ अस्सी। ध्यान दीजिए, हाँ पांच सौ अस्सी जितने भी स्टूडेंट का आंसर है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, ठीक है। देखिए समझ में आ रहा है ना, जब कभी भी कहे किसी वस्तु का, किसी वस्तु को एक्स रुपए में बेचने से उतना ही रुपए का लाभ होता है जितना वाई रुपए में बेचने से हानि होती है, ठीक है। और वस्तु का क्रय मूल्य पूछे, ठीक है, तो direct x plus Y by two दोनों मूल्यों को जोड़ के आधा करेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, आगे देखिए, उम्मीद कर रहे हैं आप लोग समझ रहे हैं, बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे हैं, समझ गए हैं, अच्छी बात है। ध्यान दीजिए क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, क्वेश्चन नंबर तेरह है दोस्तों, किसी वस्तु को सात सौ रुपए में बेचने से हुआ लाभ तीन सौ रुपए में बेचने से हुई हानि के बराबर है, उस वस्तु का क्रय मूल्य क्या है? तो दोस्तों फॉर्मूला वही है, एक और क्वेश्चन टेस्ट के तौर पे है, इसका आंसर देने का प्रयास करेंगे। क्या कह रहे हैं, सात सौ रुपए में बेचने से हुआ लाभ तीन सौ रुपए बेचने में से हुई हानि के बराबर है। किसी वस्तु को दोस्तों अभी हम आपको क्या बताएं, एक्स रुपए में बेचने से हुआ लाभ वाई रुपए में दोस्तों बेचने से, ध्यान दीजिएगा ये x की जगह 700 y की जगह 300 है, x रुपए में बेचने से हुआ लाभ y रुपए में बेचने से हुई हानि के बराबर है, तो वस्तु का क्रय मूल्य सीपी बराबर दोस्तों क्या होगा, अभी हम आप लोगों को क्या बताएं, x plus Y by two, ठीक है। क्रय मूल्य पूछेगा तो क्या बोलेंगे, ध्यान दीजिए x plus Y by two, ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड, शानदार। तो क्या है दोस्तों, x की जगह 700 है और y की जगह 300 है, बटा में क्या करेंगे दो, यानी सात तीन दोस्तों क्या हो जाएगा 10, यानी 1000 आपका ही हो जाएगा, और बटा में दो मतलब क्या हो जाएगा, सीपी क्या हो जाएगा 500, ठीक है, क्या होगा सीपी 500 रुपए। वेरी गुड वेरी गुड, बहुत अच्छे।
सरकारी नौकरी चाहे कोई भी हो, उसमें 100% सफलता के लिए आज ही Download करें SSC maker app. SSC maker app download करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करें।
नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से होंगे और आप लोगों की तैयारी भी बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी। देखिए, आज हम आप लोगों को दोस्तों, आज की क्लास में हम आप लोगों को बताएंगे profit and loss यानी लाभ और हानि का क्लास थ्री है दोस्तों। अब इसमें हम बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराएंगे जो आपके आगामी एग्जाम के लिए, ध्यान दीजिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। चलिए क्वेश्चन एक बताते हैं दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। इसको दोस्तों हम परसेंटेज में कराए थे इस टाइप के, ध्यान दीजिएगा। इस टाइप के प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए हम परसेंटेज में आपको एक रूल भी बताए थे, एक्स वाई वाला मेथड। हो सके तो आप सभी को याद भी होगा, उस टाइम पे हम बोले भी थे एक्स वाई वाला मेथड जो है बहुत इंपॉर्टेंट है और आप लोग याद रखिएगा। तो याद रखे होंगे तो इस टाइप के प्रश्नों को तुरंत आंसर देंगे, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट। देखिए क्वेश्चन ये है, एक दुकानदार वस्तु को खरीदते समय 30% का धोखा करता है और वस्तु को बेचते समय 20% का धोखा करता है। ज्ञात कीजिए पूरे व्यापार में कितने प्रतिशत का लाभ हुआ। ध्यान दीजिए, क्वेश्चन को एक बार अच्छे से पढ़िए और सॉल्व करने का प्रयास करेंगे सभी स्टूडेंट, और साथ में आंसर भी देंगे। एक दुकानदार दोस्तों वस्तु को खरीदते समय क्या करता है, 30% का धोखा करता है और वस्तु को बेचते समय भी क्या करता है, 20% का धोखा करता है। ज्ञात कीजिए इसे पूरे व्यापार में कितने प्रतिशत का लाभ होगा। तो ध्यान दीजिए क्वेश्चन ये है, जब ये दोस्तों धोखा करता है तो क्या चाहता है, धोखा का मतलब क्या, फायदा। ये फायदा करता है दोस्तों 30% का, जब खरीदा तो उस टाइम पे भी 30% का फायदा ले लिया, उसके बाद दोस्तों जब बेचा, बेचते टाइम पे, उस टाइम पे भी क्या हुआ दोस्तों, 20% का धोखा करता है, 20% का फायदा ले लिया। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, हाँ बहुत से स्टूडेंट एकदम सही आंसर दे रहे हैं। तो ध्यान दीजिए, अगर यहाँ पे दोस्तों दुकानदार है, क्या है दोस्तों, दुकानदार, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, यहाँ पे दुकानदार है, जब ये दोस्तों खरीदने गया तो क्या किया दोस्तों, 30% का धोखा किया। मतलब ध्यान दीजिए, कभी भी स्टूडेंट ऐसे क्वेश्चन आए, 30% की जगह कोई भी परसेंट दे सकता है, एक्स परसेंट का प्रॉफिट लिया दोस्तों यहाँ पे खरीदते टाइम, फिर दोस्तों इसको बेचा है तो क्या किया है, ध्यान दीजिएगा, बेचा है तो क्या किया है, वाई परसेंट का प्रॉफिट लिया है, ठीक है, वाई परसेंट मतलब 20%, एक्स परसेंट मतलब 30%। ध्यान दीजिए, तो ऐसे प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए हम आपको क्या बताए थे दोस्तों, एक फॉर्मूला बताए थे। फॉर्मूला क्या बताए थे, आप सभी स्टूडेंट को पता होगा, वो फॉर्मूला था दोस्तों, ध्यान दीजिए, प्रॉफिट परसेंट बराबर क्या होगा, ध्यान दीजिएगा, फॉर्मूला वही था। देखिए सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, x plus y plus X Y बटा हंड्रेड परसेंट, यही था ना। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, ये बताए थे हम आप लोगों को, आप सभी स्टूडेंट को याद भी होगा, ठीक है। तो ये आपका क्या होता है, प्लस होता है, plus minus x plus minus y, ठीक है, plus minus x y upon hundred, ये बताए थे। वेरी गुड, बहुत अच्छे। हाँ, अब देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना है दोस्तों, x की जगह क्या रखना है 30 और y की जगह 20 रखना है, डायरेक्ट आपका आंसर आ जाएगा पूरे व्यापार में कितने परसेंट का प्रॉफिट हुआ। तो ध्यान दीजिए ज्यादा कुछ नहीं करना है दोस्तों, यहाँ पे हम डायरेक्ट फॉर्मूले पे लिखते हैं। देखिएगा 30 प्लस क्या होगा दोस्तों 20 प्लस क्या होगा 30 गुने 20, यही होता है ना एक्स वाई, 30 गुने 20 बटा में 100। ध्यान दीजिए जीरो से जीरो, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, तीस बीस दोस्तों क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिए 50 और प्लस तीन दोना के क्या हो जाएगा 6। ये क्या है दोस्तों परसेंट में है, तो ये भी क्या होगा आपका परसेंट में होगा, तो बराबर में दोस्तों क्या होगा 50 और 6 जोड़ेंगे तो छप्पन परसेंट क्या होगा दोस्तों, छप्पन परसेंट क्या होगा आंसर होगा। ध्यान दीजिए छप्पन परसेंट क्या होगा आंसर होगा। जितने भी स्टूडेंट का छप्पन परसेंट आंसर आया है आप सभी स्टूडेंट एकदम सही हैं, 56%, वेरी गुड। जितने भी स्टूडेंट का आंसर आया है आप सभी स्टूडेंट एकदम सही हैं, बहुत अच्छे। ध्यान दीजिए हम आप लोगों को बता रहे हैं दोस्तों, अगर आप परसेंटेज नहीं क्लियर किए हैं तो परसेंटेज पूरा क्लियर कर लीजिए, क्योंकि परसेंटेज दोस्तों अरिथमेटिक की जान होती है, जड़ होती है, समझ लीजिए। अगर परसेंटेज पूरा आपका क्लियर है तो अरिथमेटिक आपके उंगलियों पे घूमेगा, ठीक है। कब? जब परसेंटेज पूरा क्लियर होगा तब। तो परसेंटेज पूरा क्लियर होना चाहिए, क्योंकि परसेंटेज से रिलेटेड क्वेश्चन आपके पूरे अरिथमेटिक में देखने को मिलेंगे, ठीक है, सब जगह देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो परसेंटेज जरूर क्लियर करिए। तो डायरेक्ट आंसर देने के लिए कुछ नहीं, 30 प्लस 20 50 और तीन दूना के छह, छप्पन, डायरेक्ट आंसर, ठीक है। बहुत अच्छे, वेरी गुड। उम्मीद करते हैं सभी स्टूडेंट समझ गए। चलिए आगे चलते हैं, आगे ध्यान दीजिएगा, आगे देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं। ऐसे प्रश्न क्या होते हैं दोस्तों, हमेशा पूछे जाते हैं। ये भी पूछा गया प्रश्न है। प्रश्न है दोस्तों, एक बेईमान दुकानदार अपनी वस्तुओं को क्रय मूल्य पर ही बेचने का दावा करता है, परंतु त्रुटिपूर्ण बाट का प्रयोग करके एक किलोग्राम के स्थान पर 950 ग्राम ही तौलता है। ज्ञात कीजिए इसे पूरे व्यापार में कितने प्रतिशत का लाभ हुआ। तो पहले क्या करिए, सभी स्टूडेंट क्वेश्चन को पढ़ के समझने का प्रयास करिए, फिर आंसर दीजिएगा। क्या है दोस्तों, एक बेईमान दुकानदार अपनी वस्तुओं को क्या करता है दोस्तों, क्रय मूल्य पर बेचने का दावा करता है। यानी बोल रहा है दोस्तों जितने में हम खरीदे हैं उतने में ही आपको दे रहे हैं। या क्या बोलता है दोस्तों, जितने में हम खरीदे हैं उतने में ही दे रहे हैं, लेकिन क्या करता है, परंतु त्रुटिपूर्ण बाट का प्रयोग करके जो उसका दोस्तों जो बटखरा होता है वो गलत होता है। एक किलो का के स्थान पे क्या होता है, 950 ग्राम ही क्या करता है, तौलता है। ज्ञात कीजिए इसे पूरे व्यापार में कितने प्रतिशत का लाभ हुआ। आंसर देने का आप सभी स्टूडेंट प्रयास करिए, ध्यान दीजिए।
देखिए अगर दोस्तों ध्यान दीजिए, एक ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा इसको हम छोटा करते हैं ताकि आप सभी स्टूडेंट को समझ सके। देखिए देखिएगा, अब हम आपको बता रहे हैं, मान लीजिए सभी स्टूडेंट क्या करिए, एक बार देखिए यहाँ पे आंसर दीजिएगा, अभी आंसर दीजिएगा, बहुत अच्छे, कुछ स्टूडेंट का आंसर आ रहा है, लेकिन अभी क्या है ना, आंसर आप लोगों का, हाँ कुछ ही स्टूडेंट का सही आ रहा है, सभी का नहीं आ रहा है। तो ध्यान दीजिए, अगर दोस्तों यहाँ पे सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, एक हजार ग्राम, ठीक है, एक हजार ग्राम है, ठीक है, मान लीजिए दोस्तों एक हजार ग्राम, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, एक हजार ग्राम का सीपी मान लीजिए, क्रय मूल्य क्या है दोस्तों, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, पहले समझिए, अभी डायरेक्ट आंसर आएगा, एक हजार रुपए है। कितना है ये, एक हजार रुपए। ये क्या कर रहे हैं, मान रहे हैं, माना, ठीक है। क्या दोस्तों, एक हजार ग्राम का सीपी क्या है, एक हजार है, ठीक है। अब देखिए तो एक हजार ग्राम का दोस्तों एसपी क्या होगा, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, एक हजार ग्राम का एसपी, ये क्रय मूल्य मान लीजिए एक हजार रुपए है, एसपी क्या होगा दोस्तों, ये बोल रहा है क्या दोस्तों, क्रय मूल्य पर बेचने का दावा करता है, ठीक है। क्रय मूल्य पर बेचने का मतलब ये बोल रहा है कि दोस्तों हम एक हजार रुपए में ही बेचेंगे, ठीक है। एक हजार रुपए क्या हो जाएगा, इसका एसपी हो जाएगा। लेकिन यहां पे ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, यहां पे आप सबको क्या करना है, थोड़ा सा ध्यान देना है, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए। लेकिन ये एक हजार ग्राम नहीं देता है, कितना देता है दोस्तों, नौ सौ पचास ग्राम ही देता है। यहां पे कह रहा है एक किलोग्राम में कितना होता है, एक हजार ग्राम होता है। यहां पे कंफ्यूज ना होइएगा, नौ सौ ग्राम का ये एसपी दोस्तों क्या है, एक हजार हो रहा है। देखिए नौ सौ पचास है, नौ सौ पचास ग्राम का, सभी स्टूडेंट यहां ध्यान से देखिएगा, तो नौ सौ पचास ग्राम का सीपी क्या होगा, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, नौ सौ पचास ग्राम, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, नौ सौ पचास ग्राम का सीपी क्या होगा दोस्तों, सभी स्टूडेंट बताइएगा, नौ सौ पचास रुपए होगा। क्या होगा दोस्तों, नौ सौ पचास रुपए होगा, नौ सौ पचास रुपए होगा। सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करिएगा, नौ सौ पचास रुपए। तो इसे प्रॉफिट क्या हो रहा है दोस्तों, नौ सौ पचास ग्राम का, देखिएगा नौ सौ पचास ग्राम की जगह पे ये बेच कितने में रहा है, नौ सौ पचास रुपए की वस्तु को बेच कितने में रहा है बताइएगा सभी स्टूडेंट, एक हजार रुपए में। ध्यान दीजिएगा, नौ सौ पचास रुपए की वस्तु को ये बेच रहा है कितने में, एक हजार रुपए में। अच्छे से समझिए, अभी समझ में आप लोगों को आएगी, ठीक है। देखिए तो यहां पे इसे प्रॉफिट क्या होगा दोस्तों, प्रॉफिट बराबर क्या होगा, ये एसपी माइनस सीपी, यानी कि एक हजार में से क्या करिए दोस्तों, नौ सौ पचास ग्राम घटाइए। अभी यहां पे कॉन्सेप्ट क्लियर करिए, अभी आसान तरीका भी बताएंगे। तो प्रॉफिट बराबर दोस्तों क्या हो जाएगा, पचास, पचास रुपए का क्या हो गया दोस्तों, प्रॉफिट। लेकिन हमसे पूछ रहे हैं प्रॉफिट परसेंट, ध्यान दीजिएगा नौ सौ पचास ग्राम का सीपी क्या है, नौ सौ पचास, ठीक है। तो अच्छे से समझिए, तो प्रॉफिट परसेंट आपको बताना है। प्रॉफिट परसेंट बराबर दोस्तों क्या होगा, पचास बटे 950 गुने क्या होगा दोस्तों? 100 ये होगा। अब देखिए कुछ नहीं करना है, सभी स्टूडेंट अच्छे से समझिए। देखिए जीरो से जीरो कैंसिल, पांच से उन्नीस पच्चे पंचानवे, उन्नीस, सौ बटा उन्नीस, ठीक है। प्रॉफिट परसेंट बराबर दोस्तों क्या आया? सौ बटा उन्नीस। सौ बटा उन्नीस का मतलब क्या होता है, ध्यान दीजिए, सौ बटा उन्नीस का मतलब होता है सौ को उन्नीस से भाग करना। तो उन्नीस पच्चे दोस्तों पंचानवे, सौ में से दोस्तों पंचानवे जब आप घटाएंगे तो क्या होगा? पांच होगा, ठीक है। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, तो क्या होगा? पांच सही पांच बटा उन्नीस परसेंट। क्या होगा दोस्तों, इसकी जगह पे हम क्या लिख सकते हैं? पांच सही पांच बटा उन्नीस, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, परसेंट का प्रॉफिट। हाँ, जितने भी स्टूडेंट का ये आंसर आया है पांच सही पांच बटा उन्नीस परसेंट, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। हाँ, ज्यादातर स्टूडेंट ध्यान दीजिए, हाँ बहुत अच्छे। जितने स्टूडेंट का सौ बटा उन्नीस भी आया है वो भी सही है, जितने स्टूडेंट का सौ बटा उन्नीस भी आया है वो भी सही है। आगे थोड़ा सा बढ़ा देंगे तो ये आ जाएगा, ठीक है। बहुत अच्छे, वेरी गुड। समझ में आया कि नहीं? अभी हम आपको आसान तरीका बता रहे हैं, ध्यान दीजिएगा। अभी हम आपको और आसान तरीका बता रहे हैं। ये क्या है ना, ये क्या है ना, आपको समझाने के लिए लिखे ताकि आप सभी स्टूडेंट इसको समझें, कॉन्सेप्ट क्लियर करें, तब जाके आंसर दे, ठीक है। हाँ बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड। हाँ बहुत अच्छे, ये समझिएगा। हाँ सौ बटा उन्नीस जितने भी स्टूडेंट का आया है, ठीक है, बहुत अच्छे, सभी स्टूडेंट एकदम सही है। देखिए लेकिन एग्जाम में आपको इतना नहीं करना है। अब आपको ये समझ में आ गया होगा दोस्तों, 1000 ग्राम का सीपी 1000 है तो 950 ग्राम का सीपी क्या होगा, 950 ग्राम का सीपी क्या होगा, 950 रुपए होगा। लेकिन ये क्या कर रहा है, यहाँ पे क्रय मूल्य पर ही क्या करता है दोस्तों, बेचने का वादा करता है। मतलब बोलता है 1000 रुपए में खरीदे हैं, हम आपको 1000 रुपए में ही दे रहे हैं, लेकिन वो वस्तु 950 ग्राम ही देता है। ध्यान दीजिएगा, 950 ग्राम ही देता है, कितने में, 1000 रुपए में। तो 950 ग्राम का ही तो क्रय मूल्य हुआ। तो बस आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है दोस्तों, ऐसे प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए इतना कुछ नहीं करना है। 1000 ग्राम यानी एक किलो के स्थान पे 950, तो फायदा कितना का हुआ दोस्तों, 50 का। और कितना दे रहा है दोस्तों, 950 ग्राम ही दे रहा है, तो 950 ग्राम का मूल्य क्या होगा दोस्तों, 950 ग्राम का मूल्य 950 रुपए ही होगा। मतलब अगर मान रहे हैं एक किलो का 1000 रुपए है तो 950 ग्राम का क्या होगा, 950। तो 50 बटा, ध्यान दीजिएगा, 950 गुने क्या करेंगे दोस्तों, 100, यही आपका आंसर हो जाएगा। तो जीरो से जीरो कैंसिल, पांच से काटेंगे तो दोस्तों 19 हो जाएगा, 19 बटा सौ बटा उन्नीस, ठीक है, सौ बटा उन्नीस, ठीक है। तो यानी कि पांच सही पांच बटा उन्नीस परसेंट का प्रॉफिट, डायरेक्ट आंसर, ठीक है। हाँ बस इतना ही करना है, ज्यादा कुछ नहीं करना है, बस हम आपको समझाने के लिए लिखे थे ताकि आप सभी स्टूडेंट अच्छे से समझ सके, ठीक है। चलिए आ गया समझ में, बहुत अच्छे, वेरी गुड। चलिए आगे चलते हैं, आगे देखिए अब धीरे धीरे क्वेश्चन की लेवल आप लोगों की बढ़ेगी, ठीक है। तो आप सभी स्टूडेंट क्या करिए ना, अच्छे से देखिए, अच्छे से देखिए प्रश्नों को। हाँ ये रहा क्वेश्चन नंबर तीसरा, देखिए तो सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए और नोट जरूर करिएगा। क्वेश्चन नंबर तीसरा काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं। प्रश्न ये है दोस्तों, दो वस्तुओं को छह छह सौ रुपए में बेचा जाता है, एक एक पर ध्यान दीजिएगा, एक पर 20 परसेंट का लाभ तथा दूसरे पर 20 परसेंट की हानि होती है। ज्ञात कीजिए पूरे व्यापार में कितने प्रतिशत का लाभ अथवा हानि होगी। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, क्या होता है दोस्तों, दो वस्तुओं को छह छह सौ रुपए में बेचा जाता है। क्या होता है, बेचा जाता है। एक पे दोस्तों क्या होता है, 20 परसेंट का लाभ और दूसरे पे क्या होती है, 20 परसेंट की हानि। तो इस दशा में दोस्तों क्या होगा बताइए सभी स्टूडेंट। हाँ हाँ ध्यान दीजिए, बहुत अच्छे ध्यान दीजिए। एक पे 20 परसेंट का लाभ हुआ, एक परसेंट पे 20 परसेंट की हानि, पूरे व्यापार में कितने प्रतिशत का लाभ अथवा हानि हुआ। ज्यादा कुछ नहीं करना है, बहुत आसान तरीका बता रहे हैं, ध्यान दीजिए। छह सौ रुपए में बेचा गया है तो क्या हुआ है दोस्तों, एक पे 20 परसेंट का क्या हुआ है, लाभ हुआ है। ध्यान दीजिए, यानी कि 120 परसेंट बराबर, पहले का हम सीपी निकाल रहे हैं, क्रय मूल्य निकाल रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, पहले का सीपी निकाल रहे हैं, 120 परसेंट बराबर क्या हो रहा है दोस्तों, 600 रुपए। तो 100 परसेंट क्या होगा दोस्तों, 100 परसेंट मतलब सीपी, ध्यान दीजिए सीपी पहले का सीपी वन निकाल रहे हैं, तो 100 परसेंट बराबर दोस्तों क्या होगा, 600 बटा 120 गुने क्या करेंगे 100, 100 परसेंट का ही तो मान निकाल रहे हैं। अब देखिए कुछ नहीं करना है, जीरो से जीरो कैंसिल, बारह पच्चीस साठ, पांच गुने सौ करेंगे तो क्या होगा 500, क्या होगा दोस्तों 500। पहले का क्रय मूल्य क्या आ गया दोस्तों 500, दूसरे का निकालिए, यहां पे ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, दूसरे को दोस्तों 600 में बेचा गया है तो 20 परसेंट की हानि हो रही है, यानी कि 80 परसेंट बराबर, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, 80 परसेंट बराबर दोस्तों आपका क्या होगा, हानि होती है तो क्या करते हैं, 100 से घटा के लिखते हैं, लाभ होता है तो 100 में जोड़ के लिखते हैं, ये हम आप लोगों को बताए हैं, ध्यान दीजिए। हाँ कुछ स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं, एकदम सही दे रहे हैं, तो ध्यान दीजिए यहां पे क्या होगा, 80 परसेंट बराबर दोस्तों क्या हो जाएगा 600, ठीक है। तो 100 परसेंट बराबर, 100 परसेंट का मतलब दोस्तों क्या होगा सीपी, सीपी आपका कौन, दूसरा, पहले का तो सीपी आ गया दोस्तों कितना 500, ठीक है, पहले का सीपी ये 500 आया, दूसरे का देखिए तो 100 परसेंट बराबर दोस्तों क्या होगा 600 बटा का 80 गुने क्या करना है 100 परसेंट के, यानी क्रय मूल्य निकालना है। तो आपको कुछ ज्यादा नहीं करना है, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, बीस चौको अस्सी, बीस पच्चीस सौ, चार से कटेगा पंद्रह चौको साठ, एक सौ पचास, पंद्रह पच्चे क्या होगा पचहत्तर, सात सौ पचास रुपए। ये आपका क्या आ गया दोस्तों सीपी टू, यानी कि दोनों वस्तु का हम क्रय मूल्य निकाल लिए। ध्यान दीजिएगा, एक का 500 आया है, एक का 750 आया है, दोनों का क्रय मूल्य जोड़ेंगे, यानी जो टोटल सीपी होगा, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, जो टोटल सीपी आपका होगा वो क्या होगा दोस्तों, 500 प्लस क्या है 750, यानी ध्यान दीजिए 500 प्लस क्या है 750। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे ये ये वाला दूसरा पार्ट है, ठीक है, समझिए सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, ठीक है, यहाँ पे, ठीक है, ये देखिए, तो ये जोड़ेंगे तो दोस्तों क्या होगा, सात पांच बारह सौ पचास, बारह सौ पचास हुआ, टोटल सीपी क्या हुआ बारह सौ पचास, ठीक है, और छह छह सौ रुपए में बेचा गया है, तो टोटल जो एसपी होगा, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, जो टोटल आपका क्या होगा एसपी होगा, यानी विक्रय मूल्य है, तो क्या है दोस्तों छह सौ छह सौ, यानी कि छह सौ प्लस क्या है दोस्तों छह सौ, मतलब क्या है दोस्तों बारह सौ। ध्यान दीजिएगा, क्रय मूल्य क्या है 1250, विक्रय मूल्य क्या है ध्यान दीजिएगा 1200। तो इस दशा में क्या होगा, हानि होगा, यानी 1250 रुपए में आप क्या किए हैं, खरीदे हैं और 1200 रुपए में बेच रहे हैं, तो आपको क्या होगा दोस्तों बताइएगा। 1250 में खरीदे हैं, ये सीपी है, ये कॉस्ट प्राइस है, ये एसपी है, सेलिंग प्राइस है, तो 1250 में खरीद के 1200 में बेच दिए तो क्या होगा दोस्तों, आपको हानि होगा, ठीक है, हानि होगा। क्या होगा दोस्तों, लॉस। लॉस कितने का होगा दोस्तों, 50 का। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, अच्छे से देखेंगे तभी समझ में आएगा कितने पे हो रहा है लॉस। परसेंट बराबर दोस्तों क्या होता है, लॉस बटा सीपी, यानी कि 50 बटा क्रय मूल्य। क्रय मूल्य दोस्तों क्या है आपका सीपी 1250, यही है ना, गुने क्या करेंगे आप 100, यही करेंगे। अभी शॉर्ट ट्रिक बताएंगे, एक लाइन में आंसर आएगा, पहले यहाँ पे सीखिए आप सभी स्टूडेंट सॉल्व करने के लिए। जीरो से जीरो कैंसिल, यहाँ पे पांच पच्चीस, ठीक है, पांच दूना के दस, पांच पच्चे पच्चीस, पच्चीस चौको सौ। लॉस परसेंट बराबर क्या हो गया दोस्तों चार परसेंट, यानी टोटल जो इसका आंसर जो आया दोस्तों वो आया लॉस परसेंट बराबर क्या हुआ फोर परसेंट, यानी चार परसेंट की क्या होगी दोस्तों हानि होगी। क्या होगी दोस्तों, हाँ चार परसेंट की क्या होगी हानि। जितने स्टूडेंट का चार परसेंट आंसर आया है आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, ध्यान दीजिए, चार परसेंट का क्या हो गया हानि। अभी इसको हम शॉर्ट ट्रिक भी बता रहे हैं, इसको सॉल्व करने के लिए हम शॉर्ट ट्रिक बता रहे हैं, बहुत अच्छे। हाँ चार परसेंट की क्या होगी हानि होगी, नोट कर लीजिएगा सभी स्टूडेंट, ठीक है। यहाँ पे टोटल सीपी टोटल एसपी निकाल लिए हैं, तो क्या हुआ है दोस्तों लॉस हुआ है पचास का, तो चार परसेंट का लॉस, आंसर आ गया।
हाँ वेरी गुड, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, सभी स्टूडेंट एकदम सही है, जितने भी स्टूडेंट का चार परसेंट आया है। देखिए इसको दोस्तों ना सॉल्व करने के लिए एक शॉर्ट ट्रिक है, ध्यान दीजिएगा। इसके इसको सॉल्व करने के लिए एक शॉर्ट ट्रिक है। शॉर्ट ट्रिक क्या है दोस्तों, शॉर्ट ट्रिक क्या है समझिएगा। जब कभी भी दोस्तों दो वस्तुओं को देखिएगा, देखिएगा, जब कभी भी दो वस्तुओं का विक्रय मूल्य समान हो और एक वस्तु पे ध्यान दीजिएगा बेचने पे एक्स परसेंट का लाभ और दूसरे वस्तु को बेचने पे ध्यान दीजिएगा एक्स परसेंट की हानि हो, तो उस दशा में क्या होता है दोस्तों, सदैव क्या होता है, हानि होता है। और हानि कितने का होता है दोस्तों, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, इस दशा में क्या होता है, हानि होता है। हानि क्या होता है दोस्तों, कि हानि कितने का होता है, यानी परसेंट में होता है, हानि परसेंट बराबर एक्स स्क्वायर अपान हंड्रेड परसेंट का। कितने का होता है दोस्तों हानि, एक्स स्क्वायर अपान हंड्रेड परसेंट का। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा। हाँ अभी हम आपको बता रहे हैं और तरीका बता रहे हैं, ध्यान दीजिए, इसे आप नोट करिएगा, एक बार नोट नीचे डालिएगा, ठीक है, जो क्वेश्चन सॉल्व किए हैं उसके नीचे नोट डाल के लिखिएगा। जब देखिएगा, लिखिएगा, जब दो वस्तुओं का विक्रय मूल्य समान हो और एक वस्तु पे दोस्तों ध्यान दीजिएगा, एक वस्तु पे 20 परसेंट का लाभ और दूसरे पे 20 परसेंट की हानि, यानी कि एक वस्तु पे x percent का लाभ। नोट डाल के क्या लिखेंगे, जब दो वस्तुओं का विक्रय मूल्य समान हो, यानी जैसे यहाँ छह छह सौ है, देखिएगा नोट डाल के लिखिएगा, नोट डाल के लिखना है नीचे क्या, जब दो वस्तुओं का विक्रय मूल्य समान हो, एक वस्तु पे 20 परसेंट का, 20 परसेंट नहीं लिखना है, एक वस्तु पे x percent का लाभ तथा दूसरे पे x percent की हानि हो, तो इस दशा में सदैव हानि होती है। और हानि कितने की होती है, हानि परसेंट बराबर एक्स स्क्वायर अपान हंड्रेड परसेंट की। एक्स की जगह क्या है, दोनों जगह समान रहेगा, तो ध्यान दीजिएगा विक्रय मूल्य समान है और एक्स भी दोनों जगह क्या है, समान है, तो क्या हो जाएगा, आप इस पे रखेंगे तो एक्स की जगह पे क्या है 20, 20 का स्क्वायर बटा 100 परसेंट, मतलब दोस्तों क्या होगा, 20 का स्क्वायर क्या होगा, 400 बटा में 100, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, तो क्या हो जाएगा दोस्तों 4 परसेंट, ठीक है, ये परसेंट में, ठीक है, 4 परसेंट की क्या होगी दोस्तों, हानि होगी। हाँ बहुत अच्छे, वेरी गुड, हाँ ठीक है, उम्मीद करते हैं आप लोग समझ रहे होंगे। ये फॉर्मूला है, आप इसे नोट कर लीजिए। और हम आपको बता दें दोस्तों, इस क्वेश्चन के लिए ध्यान दीजिएगा, जब विक्रय मूल्य समान हो और इस टाइप का क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा, हाँ हाँ, तो आप लोग यहां पे इस क्वेश्चन के लिए पर्टिकुलर एक्स वाई वाला भी फॉर्मूला लगा सकते हैं, हाँ इसी क्वेश्चन के लिए लगा सकते हैं, ठीक है।
हाँ तो आप लोग ये वाला नोट करिएगा, एक्स स्क्वायर अपान हंड्रेड परसेंट, ठीक है, ये नोट कर लीजिए। एक्स की जगह 20 है, 20 का स्क्वायर 400 बटा हंड्रेड परसेंट, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, चार परसेंट आएगा, और ये चार परसेंट क्या है, हानि होता है, ठीक है, इसे नोट कर लीजिए सभी स्टूडेंट। हाँ बहुत अच्छे, एक्स वाई वाला भी यहाँ पे लगा सकते हैं। चलिए यहाँ पे इस, इसी सेम टाइप के क्वेश्चन के लिए आप एक्स वाई वाला भी लगा सकते हैं। बीस परसेंट का क्या हुआ है, लाभ, प्लस बीस, एक पे बीस परसेंट की हानि माइनस बीस। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, प्लस माइनस माइनस बीस गुने बीस बटा में सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, ये प्लस बीस माइनस बीस लिख देते हैं, प्लस बीस माइनस बीस माइनस दो दूना के चार, प्लस बीस माइनस बीस कट जाएगा, माइनस फोर परसेंट, क्योंकि ये परसेंट में होता है, ठीक है। तो माइनस फोर परसेंट माइनस किसको प्रदर्शित करता है दोस्तों, कमी या हानि को, कमी या हानि को प्रदर्शित करता है, ठीक है। ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे हैं। हाँ, लेकिन आप याद रखिएगा दोस्तों, एक्स स्क्वायर अपान हंड्रेड परसेंट ये, ठीक है, बीस का स्क्वायर क्या होगा, डायरेक्ट आंसर आएगा चार सौ बटा सौ, यानी चार परसेंट की हानि। सदैव क्या होता है दोस्तों, लॉस होता है, और लॉस परसेंट बराबर ये होता है, ठीक है। बहुत अच्छे, चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन सभी स्टूडेंट देखिएगा, अच्छे से देखिए प्रश्नों को, प्रश्नों को देखिए, सभी प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए हम शॉर्ट ट्रिक भी बताएंगे, ध्यान दीजिए। क्वेश्चन क्या है दोस्तों, दो वस्तुओं को ध्यान दीजिएगा, दो वस्तुओं को, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, दो वस्तुओं को 440 440 रुपए में बेचा जाता है। यदि दोनों को 10-10% के लाभ पर बेचा गया हो तो पूरे व्यापार में कितने प्रतिशत का लाभ होगा। ध्यान दीजिए, 440 440 रुपए में बेचा जाता है, यदि दोनों को ध्यान दीजिएगा 10-10% के लाभ पर बेचा गया हो तो पूरे व्यापार में कितने प्रतिशत का लाभ होगा। ध्यान दीजिए, इसको बेसिक से कराते हैं, फिर हम आपको शॉर्ट ट्रिक बताएंगे। देखिए पहले हम इसको बेसिक से बताते हैं, फिर शॉर्ट ट्रिक बताएंगे। शॉर्ट ट्रिक बहुत आसान होगा। ध्यान दीजिए, 440 में बेचा गया है तो क्या है, 10% का लाभ है, यानी कि ध्यान दीजिए 110% बराबर क्या है दोस्तों, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, 110% बराबर क्या है, 440। तो 100% मतलब क्या होगा दोस्तों, उसका सीपी 100% क्या होता है, क्रय मूल्य होता है। तो क्या होगा दोस्तों, 440 बटा का 110 गुने क्या होगा आपका 100, यही होगा ना। देखिए जीरो से जीरो कैंसिल, ग्यारह चौक चौवालीस, चार गुने सौ करेंगे तो दोस्तों क्या होगा 400, ठीक है। पहले का सीपी क्या आ गया 400, दूसरे का भी सीपी 400 ही आएगा। आप देख सकते हैं दूसरे का भी अगर हम करें, ध्यान दीजिए ये आपका पहले का आ गया, अगर हम दूसरे का भी करेंगे तो यही तो करेंगे, 110 परसेंट बराबर दोस्तों क्या है, 440। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, 110 परसेंट बराबर 440, तो 100 परसेंट बराबर दोस्तों क्या होगा, 100 परसेंट मतलब सीपी, यानी 440 बटा का दोस्तों 110 गुने क्या होगा 100, यही होगा। जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, ग्यारह चौक चौवालीस, चार गुने सौ करेंगे तो क्या होगा 400 होगा, ये 400 होगा। ध्यान दीजिए ये दूसरे का सीपी है। टोटल सीपी क्या हो गया, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, टोटल सीपी क्या होगा, सभी स्टूडेंट अच्छे से ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, जो टोटल, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, जो टोटल सीपी होगा, कॉस्ट प्राइस होगा, क्या होगा 400 प्लस 400, ध्यान दीजिएगा 400, ध्यान दीजिए 400 प्लस 400, अच्छे से देखिए टोटल सीपी क्या हो जाएगा 800 हो जाएगा, ठीक है। टोटल एसपी क्या है दोस्तों, ध्यान दीजिए, जो टोटल क्या है एसपी, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, टोटल एसपी दिया है 440, 440 में बेचा जाता है, तो यानी कि 440 प्लस 440 मतलब क्या हो जाएगा 880। ध्यान दीजिए, देखिए क्या होता है अभी यहां पे आप सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, खरीदे कितने में 800 में, बेचे कितने में 880 में। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, पहले क्रय मूल्य 800, विक्रय मूल्य 880, तो क्या होगा दोस्तों इस दशा में प्रॉफिट होगा। प्रॉफिट कितने का होगा दोस्तों 880। ध्यान दीजिए एसपी माइनस सीपी होता है ना, 880 में से 800 घटाएंगे तो प्रॉफिट कितने का होगा 80 का। तो हमें क्या बताना है, प्रॉफिट परसेंट बताना है, तो 80 का प्रॉफिट हो रहा है। सीपी दोस्तों क्या है 800, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए 800 गुने आपको क्या करना है 100%, ठीक है। तो ध्यान दीजिए आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है, दो जीरो है, दो जीरो कैंसिल, आठ दहा में अस्सी, यानी प्रॉफिट परसेंट आपका क्या होगा दोस्तों 10%। क्या होगा दोस्तों 10% की प्रॉफिट होगी। पूरे व्यापार में कितने प्रतिशत का लाभ होगा, 10% का लाभ होगा। हाँ, पिछला क्वेश्चन अलग था, ये क्वेश्चन अलग है। उसमें क्या था, 20% का एक पे लाभ हो रहा था, एक पे 20% की हानि हो रही थी, तो हम लगाए। यहां पे क्या हो रहा है, दोनों पे 10-10% का लाभ हो रहा है। क्या आंसर होगा, 10% का प्रॉफिट होगा। प्रॉफिट परसेंट क्या होगा, पूरे व्यापार में कितने प्रतिशत का लाभ हुआ, तो आंसर इसका होगा दोस्तों 10%। ये आंसर होगा। जितने भी स्टूडेंट का 10% आंसर आया है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, ठीक है, ध्यान दीजिए। हाँ, अभी भी बहुत से स्टूडेंट एक्स वाई वाला मेथड लगा रहे हैं, मैक्सिमम स्टूडेंट, तो एक्स वाई वाला मेथड यहाँ पे काम नहीं करेगा, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे उसी लिए इसीलिए हम यहाँ पे क्या किए हैं, पूरा एक्सप्लेन किए हैं ताकि आप लोग समझ सके। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, क्या होगा यहाँ पे प्रॉफिट परसेंट 10% होगा। 10% जितने भी स्टूडेंट का आया है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही हैं। ध्यान दीजिए यहाँ पे क्या कह रहे हैं, 440 440 में बेचा जाता है। यदि दोनों पे ध्यान दीजिएगा, दोनों को 10-10% पर लाभ होता है, यानी दोनों पे क्या होता है 10-10% लाभ पर बेचा गया है, तो पूरे व्यापार में कितने परसेंट का लाभ होगा ये बोल रहा है। हाँ।
टेन परसेंट इसका आंसर होगा। ये पूरा आपके सामने हम एक्सप्लेन कर दिए हैं, इसे आप लोग नोट करिएगा। एक्स वाई वाला मेथड यहाँ के लिए भूल जाइए, प्रॉफिट लॉस के लिए एक्स वाई वाला मेथड अभी भूल जाइए, ठीक है। पिछला क्वेश्चन क्या था, 20 परसेंट का लाभ होता है, 20 परसेंट की हानि होती है, तो एक्स वाई वाला मेथड से तो आ गया, लेकिन सभी प्रश्न में नहीं आता है, ध्यान दीजिएगा। एक्स वाई से तो आ गया, उसके लिए हम आपको फॉर्मूला बताए थे एक्स स्क्वायर अपान हंड्रेड परसेंट, या आप एक्सप्लेन करके लिखिए। तो आप याद रखिएगा, जब किसी भी वस्तु को, ध्यान दीजिएगा, जब दो वस्तुओं का विक्रय मूल्य समान हो, पिछले क्वेश्चन के लिए एक पे एक्स परसेंट का लाभ, दूसरे पे एक्स परसेंट की हानि होती है, इस दशा में सदैव क्या होता है, हानि होता है। हानि कितने का होता है, एक्स स्क्वायर अपान हंड्रेड परसेंट का, पिछले क्वेश्चन के लिए। इसका क्या है दोस्तों, ध्यान दीजिए, इसके लिए भी एक शॉर्ट ट्रिक है। इसके लिए शॉर्ट ट्रिक यह है, जब दो वस्तुओं का विक्रय मूल्य समान हो और दोनों पे दोस्तों ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, दोनों पे एक्स परसेंट एक्स परसेंट यानी एक्स परसेंट का लाभ हो, तो इस दशा में सदैव लाभ होता है कितने का, एक्स परसेंट का, यानी दस दस परसेंट का लाभ है तो डायरेक्ट आंसर देंगे टेन परसेंट का लाभ, ठीक है। इसे आप क्या करेंगे, डायरेक्ट आंसर देंगे टेन परसेंट का लाभ, ठीक है। शॉर्ट ट्रिक इसके लिए क्या है सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, डायरेक्ट इसको आंसर देना है टेन परसेंट की प्रॉफिट, ठीक है। देखिए इसमें नोट करके आप लोग लिखिएगा, जब दो वस्तुओं का विक्रय मूल्य समान हो और एक पे 10 परसेंट यानी एक पे एक्स परसेंट और दूसरे पे भी एक्स परसेंट का लाभ हो, इस दशा में सदैव एक्स परसेंट का प्रॉफिट होता है, ठीक है, यानी लाभ होता है, ठीक है। इतना आपको नहीं करना है एग्जाम में, ध्यान दीजिए, हम एक्सप्लेन इसलिए किए हैं ताकि आप लोग एक्स वाई वाला जो मेथड लगा रहे हैं उसे समझ सके, क्योंकि वो यहाँ पे नहीं फॉलो करता है, ठीक है। बहुत अच्छे, वेरी गुड। ध्यान दीजिए, अब हम आप लोगों को बता रहे हैं, देखिए ऐसे जब कभी भी क्वेश्चन दोस्तों आए, जब दो वस्तुओं का विक्रय मूल्य क्या हो, समान हो, जैसे 440 440 में बेचा और दोनों को पे दोस्तों क्या हो रहा है, दोनों को 10-10 परसेंट लाभ पर बेचा गया है, तो इस दशा में दोस्तों क्या होगा, ध्यान दीजिए, पूरे व्यापार में लाभ तो होगा ही, कितने का होगा दोस्तों, 10 परसेंट का ही होगा। यहां पे दोस्तों कोई भी मूल्य हो, और यहाँ पे दोस्तों तीन तीन सौ रुपए भी रहता, ध्यान दीजिएगा, तीन तीन सौ रुपए भी होता तो भी क्या होता, टेन परसेंट का ही लाभ होता। यहाँ पे दोस्तों पांच पांच सौ रुपए भी होता, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, तो भी क्या होता, टेन परसेंट का ही लाभ होता। क्वेश्चन समझिएगा, यहाँ पे दोस्तों चार चार सौ रुपए होता तो भी क्या होता दोस्तों, टेन परसेंट का लाभ होता। चार चार सौ रुपए अभी रखेंगे तो सही बटा में, यानी बटा में आने लगेगा आंसर आपका, ठीक है। फिर उसके बाद लास्ट में सॉल्व करेंगे तो टेन परसेंट ही आएगा। यानी क्वेश्चन का पैटर्न समझिए, कॉन्सेप्ट क्लियर करिए सभी स्टूडेंट, ध्यान दीजिए, नोट करके जरूर लिखिएगा, नोट में ही लिखिएगा, ध्यान दीजिए, जब दो वस्तुओं का विक्रय मूल्य समान हो और दोनों पे x percent का लाभ हो तो इस दशा में सदैव x percent का लाभ होता है। दोनों पे क्या है, x x percent का लाभ है, ठीक है, दोनों पे लाभ समान है तो इस दशा में सदैव लाभ कितने का होगा, x percent का ही होगा, यानी कि टेन परसेंट का ही होगा, ठीक है। ये इसके लिए शॉर्ट ट्रिक है, डायरेक्ट आंसर दीजिए टेन परसेंट, नहीं दे पा रहे हैं तो सॉल्व करिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा सभी स्टूडेंट, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ये देखिए फाइव, अच्छे से देखिए, एक्सप्लेन कर रहे हैं, समझिए। देखिए दो वस्तुओं को सात सात सौ रुपए में बेचा जाता है, यदि दोनों पर तीस तीस परसेंट की हानि होती है, हानि होती हो तो पूरे व्यापार में कितने प्रतिशत की हानि होगी? ध्यान दीजिएगा, इसका आंसर दीजिए सभी स्टूडेंट। इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को देना है। दो वस्तुओं को सात सात सौ रुपए में बेचा जाता है, यदि दोनों पर तीस तीस परसेंट की हानि होती हो तो पूरे व्यापार में कितने प्रतिशत की हानि होगी? तो इसका आंसर आप लोगों को डायरेक्ट देना है। देखते हैं कितने स्टूडेंट आंसर देते हैं। हम्म। आप लोगों को थोड़ा सा टाइम देते हैं, लगा भी सकते हैं। देखिए अभी हम आप लोगों को क्या बताएं दोस्तों, अभी हम आप लोगों को क्या बताएं, अभी हम आप लोगों को क्या बताएं, ध्यान दीजिएगा। देखिए अभी हम आप लोगों को क्या बताएं, पिछला जो इसके पहले का क्वेश्चन था उसमें क्या था, दोनों पे 10-10 परसेंट का लाभ था, ठीक है, दोनों का विक्रय मूल्य समान था तो 10 परसेंट का लाभ हुआ। यहां पे भी दोनों का क्या है, विक्रय मूल्य यानी बेचा जाता है समान है, सात सात सौ रुपए, और दोनों पे क्या होता है दोस्तों, तीस बीस परसेंट की हानि होती है, ठीक है। तो इस दशा में भी क्या होगा, हानि होगी। क्या होगी दोस्तों, लॉस होगा। और लॉस कितने का होगा दोस्तों, तीस परसेंट का। डायरेक्ट आंसर देंगे तीस परसेंट। अब यहां पे चाहें तो हम आपको एक्सप्लेन करके भी दिखा देते हैं, ध्यान दीजिए, एक्सप्लेन करके दिखा देते हैं, लेकिन पेपर में आपको एक्सप्लेन नहीं करना है, टाइम लगेगा, ठीक है। आप इसे देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, इन सब प्रश्नों को नोट करके ध्यान देना है। दो वस्तुओं को सात सात सौ रुपए में बेचा गया, दोनों पे तीस तीस परसेंट की हानि होती है, यानी कि सत्तर परसेंट। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, सत्तर परसेंट बराबर क्या हो रहा है दोस्तों, हानि हो रही है तो सौ से घटा के लिखेंगे, सत्तर परसेंट बराबर क्या है दोस्तों, सात सौ रुपए। तो हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट का मतलब दोस्तों क्या होता है, सीपी होता है ना, सीपी निकाल रहे हैं, क्या होगा, 700 बटा का 70 गुने 100, यही होगा ना, 70 दहा में 700, 10 गुने 100 करेंगे 1000 रुपए। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, पहले का सीपी क्या आया 1000, दूसरे का भी सीपी ध्यान दीजिए, ये पहले का सीपी 1000 आया, दूसरे का भी दोस्तों क्या होगा, दूसरे का भी सीपी क्या होगा, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए 1000 ही होगा, ठीक है। टोटल सीपी क्या हो जाएगा दोस्तों, कुल सीपी, ध्यान दीजिएगा, हम यहां पे लिख रहे हैं कुल सीपी मतलब टोटल सीपी क्या हो जाएगा दोस्तों, 1000 प्लस 1000 कितना हो जाएगा, 2000। देनिए ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट। अब देखिए कुल एसपी, टोटल एसपी क्या होगा, यानी कुल विक्रय मूल्य क्या होगा, 700 700। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, 700 प्लस 700 क्या हो जाएगा, 1400। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए, क्रय मूल्य क्या है दोस्तों, 2000 है, विक्रय मूल्य क्या है, 1400 है। तो इस दशा में क्या होगा दोस्तों, हानि होगा, क्योंकि क्रय मूल्य बड़ा है विक्रय मूल्य छोटा है, तो हानि बराबर क्या होगा दोस्तों, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, हानि हानि कितने का होगा दोस्तों? 2000 माइनस चौदह सौ बराबर क्या होगा दोस्तों? 600। ठीक है, 600 की हानि हो रहा है तो आपको क्या बताना है? हानि परसेंट बताना है। क्या बताना है दोस्तों? हानि परसेंट। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, आपको क्या बताना है? हानि प्रतिशत। हानि परसेंट बराबर क्या होगा दोस्तों? हानि बटा क्रय मूल्य। क्या है क्रय मूल्य दोस्तों? ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, 2000 है। 600 बटा, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, 600 बटा क्या होगा? 2000 गुने 100। ठीक है, यही होता है ना, कुछ नहीं करना है, एक दो एक दो, फिर एक कट गया, दो से साठ कटेगा तीस। हानि परसेंट यानी कि लॉस परसेंट बराबर क्या होगा? थर्टी, यानी कि तीस परसेंट की क्या होगी? हानि होगी। हाँ, हानि क्या होगी दोस्तों? तीस परसेंट की हानि होगी। सभी स्टूडेंट आप इसे नोट करिए। ठीक है, तो ये रहा, हम क्या किए, पूरा एक्सप्लेन किए हैं। हाँ, हम क्या किए हैं दोस्तों, पूरा एक्सप्लेन किया है यहाँ पे। ठीक है, लेकिन आपको क्या करना है पेपर में, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा। हाँ देखिएगा, पेपर में आपको क्या करना है, सभी स्टूडेंट ध्यान देंगे, पेपर में आपको इतना नहीं करना है, ये तो हम आपको समझाने के लिए लिखे हैं। पेपर में इतना नहीं करना है, हम आपको समझाने के लिए लिखे हैं। देखिए पेपर में आपको क्या करना है, डायरेक्ट आप नोट करिएगा, नोट कर लीजिएगा। क्वेश्चन ये जो सॉल्व किए थे इसके पहले आपको नोट, इसके बाद नोट करना है। दो वस्तुओं को दोस्तों ध्यान दीजिएगा, जब दो वस्तुओं का विक्रय मूल्य समान हो, दोनों पे दोस्तों एक्स परसेंट एक्स परसेंट की हानि हो तो पूरे व्यापार में एक्स परसेंट की ही हानि होगी। ध्यान दीजिएगा, यानी 30-30 परसेंट की हानि हो रही है तो डायरेक्ट इसको दोस्तों आंसर देंगे 30 परसेंट की हानि। ठीक है, उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे। समझ में आ रहा है कि नहीं, एक बार बताइए आप सभी स्टूडेंट, समझ में आ रहा है कि नहीं? हाँ, बहुत अच्छे, वेरी गुड। हाँ, जितने भी स्टूडेंट का तीस परसेंट आ रहा है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। हाँ हाँ, देखिए, जब कभी भी दोस्तों विक्रय मूल्य समान हो और एक्स परसेंट एक्स परसेंट की हानि हो, यानी हानि भी समान है, समझ रहे हैं ना, तो सदैव क्या होगी, हानि होगी उतने ही परसेंट की। ठीक है, पिछला वाला इसका क्वेश्चन क्या था वो हम आपको बताएं, एक पे एक्स परसेंट का लाभ था, एक पे एक्स परसेंट की हानि थी। इस दशा में उस दशा में क्या होता था, x square upon hundred percent. ठीक है, ये बहुत अच्छे। एक्स वाई वाला मेथड अभी नहीं यहाँ पे लागू होगा, एक्स वाई वाला मेथड जहां लागू होगा बताएंगे, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट। चलिए बहुत अच्छे, वेरी गुड, ध्यान दीजिए। चलिए आगे चलते हैं, सभी स्टूडेंट समझ गए, सभी स्टूडेंट समझ गए, बहुत अच्छे। चलिए ये क्वेश्चन देखिए, छठा क्वेश्चन, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, नोट जरूर करिए। छठा क्वेश्चन पढ़िएगा, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन।
दो वस्तुओं को पांच पांच सौ रुपए में खरीदा गया, एक को 40 परसेंट लाभ पर तथा दूसरे को 10 परसेंट की हानि पर बेच दिया जाता है। ज्ञात कीजिए पूरे व्यापार में कितने प्रतिशत का लाभ अथवा हानि होगी। अब देखिए वो हम क्या कर रहे थे, पिछला क्वेश्चन विक्रय मूल्य पे गणना कर रहे थे, ये क्रय मूल्य आ गया तो ये सिंपल हो गया। ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, ध्यान दीजिए, ये आपका क्या आ गया, क्रय मूल्य। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, तो अब हम आपको समझाते हैं, समझिएगा। दो वस्तुओं को पांच पांच सौ रुपए में खरीदा गया यानी क्रय किया गया, एक को 40 परसेंट लाभ तथा दूसरे को 10 परसेंट हानि। पहले का ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, पहले का दोस्तों एसपी, एसपी वन निकालेंगे, ठीक है। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, एसपी वन पहले का सेलिंग प्राइस, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट क्या है दोस्तों, यहाँ पे पांच सौ रुपए में खरीदा गया है। ध्यान दीजिए पहले यहाँ पे सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, पांच पहले ध्यान दीजिए पांच सौ रुपए में क्या है वह है दोस्तों खरीदा गया है, ठीक है। ये क्या है, सीपी वन है, ध्यान दीजिए क्रय मूल्य आपका पहले का है, ठीक है, सीपी वन है, क्या है दोस्तों पांच सौ रुपए, ठीक है। और एक को चालीस परसेंट लाभ पे, लाभ पे बेचा गया है, यानी कि सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए अच्छे से देखिए एसपी वन, ठीक है। चालीस परसेंट लाभ का मतलब क्या होगा दोस्तों, पांच सौ का डायरेक्ट कर दीजिए एक सौ चालीस परसेंट, समझ रहे हैं ना। यहाँ पे सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे तभी समझ में आएगा, वरना आप लोगों को नहीं समझ में आएगा। सभी स्टूडेंट क्या करिए, अच्छे से देखिए, ठीक है, हाँ अच्छे से देखिए। तो 500 का क्या कर देंगे, 40 परसेंट लाभ है तो 140 बटा सौ, ठीक है, ध्यान दीजिए। तो ये आपका दो जीरो है, एक जीरो दो जीरो, चौदह पच्चे सत्तर, यानी कि सात सौ रुपए हो गया। पहला दोस्तों 500 में खरीदे, 700 में बेचे। देखिए अब दूसरा क्या है दोस्तों, सीपी टू यानी क्रय मूल्य दूसरा, क्रय मूल्य दूसरा क्या है, ये भी दोस्तों 500 में ही खरीदा गया है। लेकिन क्या हो रहा है दोस्तों, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जो एसपी टू है वो क्या है दोस्तों, 10 परसेंट की हानि पे बेचा गया है, ठीक है। 10 परसेंट हानि का मतलब क्या होगा, 500 का दोस्तों 90 परसेंट, यानी क्या करेंगे 90 बटा सौ, ठीक है। ध्यान दीजिए दो जीरो है, दो जीरो कैंसिल, पांच नवा क्या हो जाएगा 45, यानी कि 450 रुपए। अब यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है दोस्तों, एक दोस्तों यहाँ पे ध्यान दीजिए, खरीदे कितने में है, पांच पांच सौ रुपए में, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं दोस्तों टोटल सीपी यानी कुल सीपी। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, कुल सीपी क्या हो गया दोस्तों, 500 500 प्लस क्या हो जाएगा, 1000 हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा 500 500 में। और कुल एसपी ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, कुल सेलिंग प्राइस विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा दोस्तों, 700 और 450, सात चार ग्यारह सौ पचास, क्या हो जाएगा दोस्तों 1100। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए 1150। तो हमें लाभ कितने का हुआ दोस्तों, हमें प्रॉफिट हुआ कितने का हुआ दोस्तों, 150 का, ठीक है। हमें बताना क्या है, प्रॉफिट परसेंट बताना है। 150 का दोस्तों लाभ कितने पे, कुल सीपी क्या है दोस्तों 1000 है, ध्यान दीजिए, गुने क्या करना है आपको 100 करना है, यही तो करना है ना। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए अच्छे से देखिए, तो ये क्या हो जाएगा, दो जीरो है, दो जीरो कैंसिल, एक जीरो है, एक जीरो कैंसिल, यानी टोटल दोस्तों जो लाभ हुआ वो कितने परसेंट का हुआ, पंद्रह परसेंट। ध्यान दीजिए, इसके लिए एक और हम तरीका बताते हैं, ध्यान दीजिएगा। दोनों वस्तुओं को क्या है, क्रय मूल्य, यानी क्रय मूल्य समान है। एक पे दोस्तों क्या हो रहा है, एक्स परसेंट का लाभ, दूसरे पे वाई परसेंट की हानि। ध्यान दीजिएगा, तो इस दशा में क्या करेंगे, ध्यान दीजिएगा, यहां पे आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है। जब क्रय मूल्य दिया हो, ध्यान दीजिएगा, जब क्रय मूल्य दिया हो तो ये क्या है दोस्तों, प्लस चालीस है, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, और ये क्या है, माइनस दस है, दस परसेंट की हानि, बटा दो करिए, क्योंकि दो वस्तु है ना और क्रय मूल्य दोनों का क्या है, समान है। तो चालीस में से दस घटाएंगे तो दोस्तों क्या हो जाएगा, तीस बटा दो, यानी क्या हो जाएगा, पंद्रह परसेंट। ठीक है, पंद्रह परसेंट क्या होगा, प्रॉफिट होगा। क्या होगा, पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट होगा। ठीक है, प्लस में आ रहा है ना, पंद्रह परसेंट का क्या हो जाएगा, प्रॉफिट हो जाएगा। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, क्या करना है आपको, शॉर्ट ट्रिक भले भूल जाइए, ध्यान दीजिए, लेकिन आपको क्या करना है, कॉन्सेप्ट क्लियर रखना है। कॉन्सेप्ट क्या करना है, क्लियर रखना है। एक बार और समझा देते हैं, ध्यान दीजिएगा, आपको वो सारी चीजें समझा दी है। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पे क्रय मूल्य है, इसमें देखिए क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य में बहुत कंफ्यूजन होता है। अगर आप नए हैं तो बहुत कंफ्यूजन होगा, ठीक है, लेकिन कंफ्यूजन दूर हो जाता है मात्र एक से दो दिन में। कब, जब उसकी प्रैक्टिस करेंगे तो। जितने भी क्वेश्चन हम आज कराए हैं सभी प्रश्नों को आपको क्या करना है, प्रैक्टिस करना है। यहां पे देखिए 40% लाभ है, दूसरे पे 10% हानि है, यानी क्या है दोस्तों, प्लस चालीस माइनस दस बटा का दो, यानी कि तीस बटा का दो, यानी पंद्रह परसेंट। ये पंद्रह परसेंट दोस्तों आपका क्या आया है, प्रॉफिट आया है। ठीक है, तो क्या होगा दोस्तों, इस व्यापार में पंद्रह परसेंट का लाभ होगा। ठीक है, ये हो जाएगा। ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। हाँ चलिए, एक्सप्लेन करने वाला आप सभी स्टूडेंट सीखिए, एक्सप्लेन जो हम कर रहे हैं। चलिए आगे देखते हैं, आगे देखिएगा सभी स्टूडेंट, ये देखिए, ये देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन। सभी स्टूडेंट प्रश्नों को एकदम अच्छे तरीके से देखिए। यहां पे अब आसान तरीका हम आपको बताएंगे, ध्यान दीजिएगा। प्रैक्टिस करेंगे, रिवीजन करेंगे तो सभी कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे, नहीं करेंगे तो सभी में आपको प्रॉब्लम रहेगा। दो वस्तुओं को 800-800 रुपए में खरीदा जाता है, यानी क्रय किया जाता है। एक को 40% लाभ तथा दूसरे को 40% हानि पर बेच दिया जाता है। ज्ञात कीजिए पूरे व्यापार में कितने प्रतिशत का लाभ या हानि होगी। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, अभी हम आप लोगों को क्या बताए हैं, ध्यान दीजिए, इसका आंसर आप लोगों को देना है। दो वस्तुओं को 800-800 में खरीदा गया है, एक को दोस्तों 40% लाभ पे बेचा गया, एक को 40% हानि पर बेच दिया गया है। ज्ञात कीजिए पूरे व्यापार में कितने प्रतिशत का लाभ या हानि होगी। एक पे लाभ पाया गया, एक पे हानि पाया गया, तो इस दशा में क्या होगा, लाभ या हानि क्या होगा, जीरो परसेंट।
देखिए अब इसको चाहे तो हम एक्सप्लेन भी कर सकते हैं, ध्यान दीजिए। एक पे 40 परसेंट लाभ है मतलब प्लस 40, दूसरे पे क्या है 40 परसेंट की हानि है, ठीक है। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए। तो क्या हो जाएगा, 40 में से 40 घट जाएगा। तो ऐसे आपको नहीं सोचना है, थोड़ा सा ध्यान दीजिए, हम आपको बताते हैं, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए। अगर दोस्तों खरीदा गया 800 में 40 परसेंट लाभ, ध्यान दीजिएगा तो कितने का होगा, चार बटे बत्तीस, तीन सौ बीस का क्या हो जाएगा दोस्तों, लाभ होगा। अगर इसको खरीदा गया है, अगर हानि पे बेचा जा रहा है तो चार बटे बत्तीस, तीन सौ बीस का क्या हो जाएगा, हानि होगा। 320 प्लस हो रहा है, 320 क्या हो रहा है दोस्तों, 320 माइनस हो रहा है, तो कट जाएगा ना, क्या होगा, ना लाभ होगा ना हानि होगा। आंसर दीजिए सभी स्टूडेंट, हम देख रहे हैं आंसर आप लोगों का क्या आ रहा है। बहुत अच्छे, वेरी गुड, सभी स्टूडेंट जीरो परसेंट आंसर दे रहे हैं, सभी स्टूडेंट एकदम सही है, ठीक है। आप इसको क्या कर सकते हैं, एक्सप्लेन भी कर सकते हैं, एक्सप्लेन कर दें, ध्यान दीजिए बेसिक से एक्सप्लेन करते हैं, ध्यान दीजिएगा। अभी ये एक्सप्लेन ही रहा, लेकिन ध्यान दीजिए आठ सौ रुपए खरीदा, एक को चालीस परसेंट लाभ पे, तो ध्यान दीजिएगा कितने में बेचा दोस्तों, 800 का 140 परसेंट। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा कितने में बेच रहा है, बेच रहा है, ध्यान दीजिए कितने में, 40 परसेंट लाभ पे, तो 140 बटा सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, चौदह बटे एक सौ बारह जीरो, ग्यारह सौ बीस में क्या किया है, बेचा है। ये क्या है दोस्तों आपका सेलिंग प्राइस वन है, ठीक है, एसपी वन है। अब देखिए एक को भी क्या किया है दोस्तों, 800 में ही खरीदा है, लेकिन 40 परसेंट की हानि पे बेचा है। 40 परसेंट हानि का मतलब क्या होगा इसका, 60 बटा सौ, साठ परसेंट होगा कि नहीं, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट। दो जीरो है, दो जीरो कैंसिल, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, आठ छह के अड़तालीस, चार सौ अस्सी में बेचा है, ठीक है। ये आपका क्या है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा एसपी टू है, ठीक है। सभी स्टूडेंट देखिए टोटल क्रय मूल्य क्या है, कुल क्रय मूल्य क्या है दोस्तों, कुल सीपी। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए तभी समझ में आएगा। देखिए कुल सीपी, कुल क्रय मूल्य क्या है दोस्तों बताइएगा, कुल सीपी क्या है, 800 800 मिलके क्या होगा दोस्तों, 1600। ध्यान दीजिए क्या होगा, 1600। ध्यान दीजिए 1600 में खरीदा। अब कुल एसपी हम निकाल रहे हैं, देखिएगा कुल एसपी यानी कुल विक्रय मूल्य क्या है दोस्तों, 1120 और 480। ध्यान दीजिएगा 1120 और 480 जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, 1600 रुपए हो गया। तो 1600 में खरीदा, 1600 में बेच दिया, तो क्या हुआ, लाभ हुआ कि हानि हुआ? कुछ नहीं, जीरो परसेंट, न लाभ हुआ ना हानि हुआ, जीरो परसेंट। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, न लाभ हुआ ना हानि हुआ, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए। तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों, जीरो परसेंट, न लाभ हुआ न हानि हुआ। देख रहे हैं कितने स्टूडेंट का आंसर आया। चलिए बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। चलिए यहां पे दोस्तों जब कभी भी ध्यान दीजिएगा, क्या है, क्रय मूल्य दो वस्तुओं का समान हो और एक पे दोस्तों ध्यान दीजिएगा, क्रय मूल्य जब समान हो, एक पे एक्स परसेंट का लाभ दूसरे पे एक्स परसेंट की हानि हो, तो इस दशा में दोस्तों क्या होगा, जब क्रय मूल्य समान रहेगा तो ध्यान दीजिएगा, जब क्रय मूल्य समान रहेगा तो क्या होगा, सदैव इस दशा में न लाभ होता है न हानि होता है। अगर यहीं पे दोस्तों विक्रय मूल्य होता तो पहला वाला क्वेश्चन फॉलो करता, ध्यान दीजिएगा जो इसके पहले कराए थे, हाँ तीसरे नंबर का जो क्वेश्चन, ठीक है, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए तब समझ में आप लोगों को आएगा। समझ रहे हैं कि नहीं? हाँ ध्यान दीजिए, जब दोस्तों दो वस्तुओं का क्रय मूल्य समान हो और एक पे एक्स परसेंट का लाभ दूसरे पे एक्स परसेंट की हानि हो, तो इस दशा में सदैव न लाभ होता है न हानि होता है, जीरो परसेंट, ठीक है, ये नोट करिएगा। विक्रय मूल्य समान होता है, एक पे एक्स परसेंट का लाभ दूसरे पे एक्स परसेंट की हानि, तो उस दशा में क्या होता था, एक्स स्क्वायर अपन हंड्रेड परसेंट होता था, ठीक है। तो यहाँ पे ये रूल नहीं, यहाँ पे क्रय मूल्य, क्रय और विक्रय मूल्य पे समझिए, इसीलिए हम आपको एक्सप्लेन कर रहे हैं ताकि आप लोग अच्छे से समझ सके। चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखिएगा, अच्छे से देखिए सभी स्टूडेंट। हाँ यहां पे देखिए क्रय मूल्य पे ये भी है, ठीक है, विक्रय मूल्य पे नहीं है। दो वस्तुओं को 200-200 रुपए में खरीदा जाता है और दोनों को 30% 30% लाभ पर बेचा जाता है। ज्ञात कीजिए पूरे व्यापार में कितने प्रतिशत का लाभ होगा। ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, तो एक्सप्लेन कर देते हैं फिर हम आपको शॉर्ट ट्रिक बताएंगे। 200 रुपए में क्या हुआ है दोस्तों, खरीदा गया है, देखिएगा, देखिए अच्छे से, ये क्या है दोस्तों, सीपी वन है, यानी कॉस्ट प्राइस आपका सीपी वन है 200 रुपए में। 30% के दोस्तों क्या हुआ है, लाभ पे बेचा गया है। ध्यान दीजिएगा, तो एसपी वन, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, क्या होगा दोस्तों, 200 गुने 130 बटा का 100, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, तेरह दूना के छब्बीस, दो सौ साठ, ठीक है, 260। दूसरे तरफ भी क्या है दोस्तों, सीपी टू, ध्यान दीजिए वही है, सीपी टू भी क्या है, 200 में ही खरीदा गया है, इस पे भी क्या हो रहा है, 30% का लाभ हो रहा है। ध्यान दीजिए, बात वही है लेकिन लिख देते हैं, बहुत से स्टूडेंट ऐसे हैं समझ ही नहीं पाते हैं। तो 200 गुने क्या होगा, 130 बटा 100, 130 क्यों लिख रहे हैं, 30% के लाभ को 100 में जोड़ के डायरेक्ट मान निकालने के लिए। दो जीरो है, दो जीरो कैंसिल, तेरह दूना के क्या होगा, छब्बीस, दो सौ साठ, क्या हुआ, 260। ध्यान दीजिए यहां पे टोटल जो दोस्तों सीपी होगा, टोटल सीपी 200 200 क्या हो जाएगा, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिएगा, टोटल सीपी क्या होगा, 200 200। ध्यान दीजिए जो आपका टोटल सीपी है यानी कि कुल सीपी, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, कुल क्रय मूल्य क्या होगा, डायरेक्ट लिख रहे हैं, क्या हो जाएगा, कुल क्रय मूल्य 400, और कुल दोस्तों क्या होगा, विक्रय मूल्य, यानी कि ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, कुल एसपी यानी कुल विक्रय मूल्य दोस्तों आपका क्या होगा दोस्तों, यहां पे ध्यान दीजिए 260 260, तो 26 दुना के बावन, 520, क्या हो जाएगा? ध्यान दीजिए 520 है, तो हमें क्या होगा दोस्तों? प्रॉफिट होगा। प्रॉफिट कितने का होगा? 400 में खरीदे, 500 में बेचे, 520 में बेचे, तो 120 का प्रॉफिट हुआ। किस पे? 400 पे। ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे हम प्रॉफिट लिख देते हैं, फिर प्रॉफिट परसेंट लिख देते हैं। देखिए तो प्रॉफिट परसेंट बराबर क्या होगा? 120 बटा का दोस्तों क्या होगा? ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, 400 और गुने क्या होगा दोस्तों? 100। ठीक है, ध्यान दीजिए, जीरो से जीरो, दो जीरो है, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, चार तिहाई बारह। ठीक है, यानी कि प्रॉफिट परसेंट बराबर क्या होगा दोस्तों? 30 परसेंट। कितने परसेंट का दोस्तों लाभ होगा? 30 परसेंट का लाभ होगा। देखिए यहां पे हम क्या किए हैं? एक्सप्लेन किए हैं। यहां पे हम क्या किए हैं? एक्सप्लेन किए हैं। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए। तो यहां से आपको क्या ज्ञात हुआ? यहां से आप लोग देखिए, इसके लिए शॉर्ट ट्रिक जो बनेगा, जब दो वस्तुओं का क्रय मूल्य समान हो और दोनों पे दोस्तों एक्स परसेंट का लाभ हो, तो इस दशा में सदैव क्या होगा? लाभ होगा। कितने परसेंट का दोस्तों? एक्स परसेंट का ही लाभ होगा। ध्यान दीजिएगा, यानी तीस परसेंट का लाभ है तो इसका आंसर जो होगा दोस्तों क्या होगा बताइएगा? तीस परसेंट ही होगा। तीस परसेंट आया ना, तीस परसेंट ही आंसर होगा। नोट करके आप लोग लिख लीजिएगा। जब दो वस्तुओं का क्रय मूल्य समान हो और दोनों पे दोस्तों एक्स परसेंट एक्स परसेंट का लाभ हो, तो इस दशा में क्या होगा? सदैव लाभ होगा। कितने का लाभ होगा दोस्तों बताइएगा? एक्स परसेंट का, यानी तीस परसेंट का। तीस तीस परसेंट का लाभ हो रहा है तो डायरेक्ट बोल दीजिए तीस परसेंट। ठीक है, यहां बस हम समझाए हैं ताकि दिमाग आप लोगों का चल सके, अच्छे से समझ सके। यहां पे आप लोगों को ज्यादा कुछ नहीं करना है, डायरेक्ट आप लोग दिमाग लगा लिए होंगे। एक पे दोस्तों तीस परसेंट मिल रहा है, दूसरे पे भी तीस परसेंट मिल रहा है, तो टोटल कितने परसेंट का लाभ होगा? तीस ही परसेंट का लाभ होगा, चाहे आप दोस्तों कितना हो बेचे। समझ रहे हैं कि नहीं? मान लीजिए दोस्तों कोई वस्तु है, ठीक है, कोई वस्तु है, सौ सौ रुपए खरीदे, दस वस्तु खरीदे, एक हजार का खरीदे, सब पे तीस तीस रुपए का लाभ ले रहे हैं, तो तीन सौ रुपए का लाभ हो जाएगा। कितने पे होगा? एक हजार पे होगा। तो डायरेक्ट बोलेंगे क्या? तीस परसेंट, यानी समझ रहे हैं ना बात। यहाँ पे दो वस्तु दिया हो, चार वस्तु, छह वस्तु, कैसे भी दिया हो, अपना थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाएंगे तुरंत आंसर आएगा। आपको इतना निकालने की जरूरत नहीं है, बस ये हम आप लोगों को समझाने के लिए लिखे हैं, ठीक है। तो आप सभी स्टूडेंट समझ जाइएगा। और यहाँ पे क्या लिखिएगा, डायरेक्ट अगर ऐसे क्वेश्चन आए तो डायरेक्ट आप आंसर देंगे। डायरेक्ट आंसर क्या देंगे दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, डायरेक्ट आंसर दीजिएगा। जब इस टाइप का क्वेश्चन आए और दोनों समान हो तो तीस परसेंट का लाभ आंसर दे दीजिए, ठीक है। चलिए, उम्मीद कर रहे हैं आप सभी स्टूडेंट एकदम समझ गए हैं। हाँ, यहां पे आइए देखते हैं, ये क्वेश्चन रहा question number nine. Question number nine देखिए तो क्वेश्चन नंबर नाइन सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, समझ में आ रहा है तो देखिए question number nine most important है। दो वस्तुओं को 600 600 रुपए में खरीदा जाता है, क्या होता है? क्रय मूल्य समान है। एक को दोस्तों 55 परसेंट लाभ तथा दूसरे को दोस्तों 15 परसेंट लाभ पर बेचा जाता है। पूरे व्यापार में कितने प्रतिशत का लाभ होगा?
ध्यान दीजिएगा, जो पीछे वाला हम आपको क्वेश्चन कराए थे, क्या कराए थे दोस्तों बताइएगा, जो क्वेश्चन हम आप लोगों को आठ नंबर कराए थे, ठीक है, यहाँ पे समझिएगा, तो क्या था दोस्तों, वो आपका तीस तीस परसेंट वाला जो था ना, ध्यान दीजिए, ये देखिए एक बार देख लीजिए ताकि और आप अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। ये जो आठ नंबर था ना, तो यहाँ पे क्या था, तीस तीस परसेंट का लाभ था, दो वस्तु था, तीस प्लस तीस, कितने वस्तु था, दो वस्तु, तो बटा में दो, यानी कि साठ बटा में दो, यानी क्या हो जाएगा तीस परसेंट। ये वाला लगाते तो भी आपका क्या होता, आंसर आता, आता कि नहीं आंसर? दो वस्तु था तीस परसेंट तीस परसेंट, टोटल साठ परसेंट, लेकिन दो है तो आधा कर दिए तीस परसेंट, तीस परसेंट आंसर है ना। तो यही वो चाहे तो दोस्तों आप इस पे भी लगा सकते हैं, यही चाहे तो दोस्तों आप इस पे भी लगा सकते हैं। जब तीस तीस परसेंट था तो आपको क्या हुआ दोस्तों, आसान लगने लगा, ठीक है। यहां पे देखिए, दो वस्तुओं को 600 600 रुपए में खरीदा जाता है, एक को दोस्तों 55% लाभ पर तथा दूसरे को 15% लाभ पर बेचा जाता है, ठीक है, यानी ध्यान दीजिएगा बेच दिया जाता है। पूरे व्यापार में कितने प्रतिशत का लाभ होगा, ध्यान दीजिए, इसको हम एक्सप्लेन भी कर दे, चाहे तो 55 प्लस पंद्रह बटा दो भी कर देंगे तो भी आंसर आ जाएगा। शॉर्ट ट्रिक अगर लगाए तो 55 प्लस पंद्रह जोड़िए बटा दो कर दीजिए तो भी आपका आंसर आएगा। यहां पे आप चाहे तो देख सकते हैं 600 रुपए में दोस्तों क्या हुआ है, खरीदा गया है और 55% लाभ पे पहले का हम निकाल रहे हैं, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, विक्रय मूल्य 600 गुने क्या होगा दोस्तों 155, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, 600 गुने 155 बटा क्या होगा दोस्तों 100, दो जीरो है दो जीरो कैंसिल, ठीक है, ध्यान दीजिए। तो छह पच्चे दोस्तों क्या होगा, ध्यान दीजिए, छह पच्चे तीस का जीरो, हासिल क्या होगा दोस्तों बताइएगा, हासिल तीन, छह पच्चे तीस, तीस और तीन तैतीस का क्या हो जाएगा दोस्तों तीन, ध्यान दीजिएगा, ठीक है, तीन, हासिल तीन, छह कम छह तीन नौ, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिएगा, नौ सौ तीस रुपए। ये क्या हो गया दोस्तों आपका, ये आपका एस पी वन हो गया, ध्यान दीजिएगा, ये सीपी था छह सौ रुपए, ठीक है, तो ये आपका एस पी वन हुआ, ठीक है। अब देखिए हम एस पी टू निकालते हैं, छह सौ रुपए में हुआ है दोस्तों, क्या हुआ है, खरीदा गया है पंद्रह परसेंट लाभ पे, तो यानी कि एक सौ पंद्रह बटा क्या होगा, एक सौ पंद्रह बटा क्या होगा, ये भी लाभ ही है, एक सौ पंद्रह बटा सौ, ठीक है। चलिए जीरो जीरो छह पच्चे तीस का क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिए, या आप चाहे तो सौ गुने छह, पंद्रह छह के नब्बे, छह सौ नब्बे ऐसे भी कर सकते, लेकिन गुना करिए, पांच छह के तीस का जीरो हासिल तीन, देखिएगा तो फिर छह कम छह, छह पच्चीस तीस का जीरो हासिल तीन, छह कम छह तीन नौ, ध्यान दीजिए छह कम छह, छह सौ नब्बे। ये क्या आ गया आपका दोस्तों, आपका ध्यान दीजिएगा एस पी टू आया है, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट। अब आप लोगों को ज्यादा कुछ नहीं करना है, ध्यान दीजिएगा यहां पे क्या हो रहा है दोस्तों, यहां पे अब लिखिए कुल क्रय मूल्य पहले निकालिए, कुल सीपी, कुल सीपी, कुल सीपी क्या होगा दोस्तों, 600 600 1200, ठीक है। कुल एसपी, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, कुल एसपी दोस्तों क्या होगा, यहाँ पे 690 और दोस्तों क्या है यहाँ पे ध्यान दीजिए 930, 9 6 15 90 30 120, यानी कि 1620। क्या हो गया दोस्तों, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, 1620 हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा, प्रॉफिट 1620 में से दोस्तों क्या करेंगे, सभी स्टूडेंट बताइएगा, 1620 में से 1200 घटाएंगे तो क्या होगा, 420। तो प्रॉफिट परसेंट दोस्तों क्या होगा बताइएगा, 420 बटा का दोस्तों क्या 12, ध्यान दीजिए 420 बटा का क्या होगा 1200, 1200 होगा, गुने क्या करना है 100, ये ध्यान दीजिएगा। तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे दो जीरो है, दो जीरो इधर वाला कैंसिल हो जाएगा, फिर 12 से बारह तिहाई छत्तीस और यहाँ पे क्या होगा छह, बारह पच्चीस साठ, समझ रहे हैं। प्रॉफिट परसेंट क्या होगा, ध्यान दीजिए यहाँ पे हम लिखते हैं प्रॉफिट परसेंट आपका क्या होगा दोस्तों 35%। क्या होगा दोस्तों 35%। यहाँ पे हम निकाले हैं क्या दोस्तों 35%। और हम आप लोगों को बता दें दोस्तों, अभी हम आप लोगों को क्या बताएं, दोनों वस्तुओं का क्रय मूल्य समान था, एक पे दोस्तों 55% का क्या हो रहा है दोस्तों, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, एक पे 55% का लाभ हो रहा है और दूसरे पे क्या हो रहा है 15% का लाभ हो रहा है, ध्यान दीजिएगा। तो इसमें क्या होगा, लाभ ही होता। डायरेक्ट आंसर निकालने के लिए आप क्या करते दोस्तों, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, 55 प्लस 15, इससे डायरेक्ट निकलेगा, 55 प्लस 15 बटा दो, यानी 55 और 15 जोड़ेंगे क्या होगा 70, 70 बटा दो मतलब क्या हो जाएगा 70 बटा दो, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, 70 बटा दो का मतलब क्या होता है 35, तो डायरेक्ट बोलते हैं 35%, ये दोनों परसेंट में ही है ना, तो 35% आंसर दे देते, डायरेक्ट दे देते, ठीक है। हाँ देखिएगा, जब कभी भी ऐसे क्वेश्चन आए तो आप इतना एक्सप्लेन ना करिएगा एग्जाम में, डायरेक्ट 55 15 जोड़िए 70 और 70 बटा दो करिए 35%, डायरेक्ट आंसर दीजिए, ठीक है। उम्मीद करते हैं आप लोग समझ रहे होंगे, अच्छे तरीके से समझने का प्रयास करिए सभी स्टूडेंट, मन लगा के खूब अच्छे से पढ़िए, बहुत अच्छे, हाँ ध्यान दीजिएगा, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, एकदम शानदार, सभी स्टूडेंट समझ रहे हैं। तो इसके लिए क्या करना है दोस्तों, इतना नहीं करना है, ये हम आपको इसलिए एक्सप्लेन कर रहे हैं ताकि हम आपको ट्रिक जो बताएं वो आप समझ सके, एक्सप्लेन इसलिए कर रहे हैं। उम्मीद करते हैं सभी स्टूडेंट समझ गए होंगे। तो क्या करेंगे, जब कभी भी ऐसे क्वेश्चन आएगा तो यह क्या है दोस्तों 55% प्लस दोस्तों क्या है 15%, दो है तो बटा दो, यानी क्या हो गया दोस्तों 70% बटा दो, यानी क्या हो जाएगा दोस्तों 35%, क्या हो जाएगा 35%। डायरेक्ट आंसर देंगे, ठीक है। उम्मीद करते हैं आप लोग समझ रहे हैं। एक और क्वेश्चन देखिए, यहां पे देखिए, यहां पे देखिए, और आंसर आप सभी स्टूडेंट देने का साथ में प्रयास भी करेंगे। हाँ, हम देखना चाहते हैं कितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं, ध्यान दीजिएगा। यहां पे दो वस्तुओं को पांच पांच सौ रुपए में खरीदा जाता है, एक को 40% हानि तथा दूसरे को 10% हानि पर बेच दिया जाता है, यानी बेचा जाता है। ज्ञात कीजिए पूरे व्यापार में कितने प्रतिशत की हानि होगी। ध्यान दीजिए, आप चाहें तो एक्सप्लेन कर सकते हैं, लेकिन हम एक्सप्लेन नहीं करेंगे। एक्सप्लेन करना हम आप लोगों को सिखा दिए हैं, एक्सप्लेन करना हम आप लोगों को सिखा दिए हैं। एक्सप्लेन करना क्या सिखा दिए हैं? दोनों वस्तुओं का क्या है, क्रय मूल्य समान है, एक पे 40% हानि, दूसरे पे 10% हानि। पीछे वाला क्या था, लाभ वाला था। देखिए एक बार और दिखा देते हैं ताकि स्टूडेंट कंफ्यूज ना हो। पीछे वाला क्या क्वेश्चन था, ये था, एक पे 55% का लाभ था, दूसरे पे 15%। क्रय मूल्य क्या था, समान था, ठीक है। तो हम पचपन और साठ को, पचपन और पंद्रह को जोड़ के दो से भाग कर दिए, लाभ आ गया, क्योंकि दोनों जगह लाभ दिया था, लाभ पूछ रहा है। यहां पे क्वेश्चन में क्या है, देखिए यहां पे क्वेश्चन में क्या है दोस्तों, दोनों जगह क्या है, हानि है। ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, क्रय मूल्य दोनों क्या है, समान है, एक पे 40% की हानि हो रही है, दूसरे पे 10% की हानि हो रही है। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, यहां पे तो इस दशा में भी हानि ही होगा। 40% प्लस कितना है दोस्तों, 10%, दोनों ये हानि है, बटा का दो, यानी क्या दोस्तों 50% बटा का दो, यानी क्या होगा दोस्तों 25% की हानि। हानि कितने की होगी, 25% की। ध्यान दीजिए, एक्सप्लेन आप लोग सभी स्टूडेंट जरूर कर लीजिए, करना चाहें तो कर सकते हैं दोस्तों। 40% की हानि, ध्यान दीजिएगा, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे सभी स्टूडेंट, यहाँ पे आप चाहे तो निकाल भी सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं यहाँ पे और देख भी सकते हैं, ठीक है। 500 रुपए में खरीदा, 40% हानि यानी 60, छह पच्चे तीस, तीन सौ में बेचा है, और यहाँ पे 10% की हानि हो रहा है, नौ पच्चे पैंतालीस, चार सौ पचास में बेचा है, तो चार तीन सात सौ पचास, सात सौ पचास में दोस्तों क्या कर रहा है, ध्यान दीजिएगा, 750 में क्या हुआ है, बेचा है। ध्यान दीजिए, ये आपका क्या है दोस्तों, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, डायरेक्ट निकाल रहे हैं, ये आप लोगों का काम है, लेकिन कर दे रहे हैं, ध्यान दीजिए। ये आपका एसपी टू, ध्यान दीजिए, 300, 400, 750 आ गया कुल एसपी, ये कुल एसपी आया है, ठीक है। ये टोटल क्या है दोस्तों, ये कुल एसपी आया है, कुल क्या है दोस्तों, एसपी है, कुल विक्रय मूल्य, ठीक है। तो कुल सीपी दोस्तों क्या होगा, कुल सीपी क्या होगा दोस्तों बताइएगा, 500 500 1000, ठीक है, 1000, 1000 में खरीदा और 750 में बेच दिया, तो हानि कितने का हुआ दोस्तों, 250 का, 250 का हानि हुआ क्रय मूल्य पे। कितना क्रय मूल्य है दोस्तों, 1000 है, गुने आपको 100% करना है, ठीक है। देखिए दो जीरो है, दो जीरो कैंसिल, एक जीरो एक जीरो कैंसिल, हानि क्या हुआ दोस्तों, 25% का। कितने का हानि हो रहा है, 25% का। अगर हम एक्सप्लेन भी कर रहे हैं तो क्या आ रहा है दोस्तों, 25% आ रहा है, और नहीं एक्सप्लेन कर रहे थे, डायरेक्ट 40 10 जोड़ के 50 बटा दो किए तो भी क्या आया, 25% आया। आया कि नहीं?
ये सब कॉन्सेप्ट क्लियर करिए। जब आप प्रश्नों को प्रैक्टिस करेंगे, जो हम क्वेश्चन करा रहे हैं इन सभी प्रश्नों की आप प्रैक्टिस करिए। प्रैक्टिस करेंगे तो आप एकदम परफेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। प्रैक्टिस से ही परफेक्ट होता है आदमी, ठीक है। तो प्रैक्टिस आप लोग जरूर करिए, बहुत ही अच्छे तरीके से करिए। जितना हम आप लोगों को करा रहे हैं उतना आप सब स्टूडेंट क्या करिए, प्रैक्टिस करिए। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे हैं, ठीक है। एक बार देखते हैं क्या समझ में आ रहा है कि नहीं। हाँ सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे, वेरी गुड। हाँ ध्यान दीजिए, आपको सभी ध्यान दीजिए, सभी स्टूडेंट को हम बताना चाहेंगे, ऐसे आपको कोई पढ़ाएगा नहीं जैसे हम आपको सिखा रहे हैं। सीखिए, सभी जानते हैं क्या करेंगे, आपको बताएंगे, ऐसे लिखिए, ऐसे पूरा एक्सप्लेन करिए, फिर आंसर। एक्सप्लेन नहीं करना है, यहाँ पे हम दिखाना चाहते हैं जब क्रय मूल्य समान है, ठीक है, ठीक है, क्रय मूल्य समान है और विक्रय मूल्य, ध्यान दीजिए, एक पे लाभ हो रहा है, ये ध्यान दीजिए, एक पे हानि हो रहा है, दूसरे पे भी हानि हो रहा है, तो दोनों हानि को जोड़ के दो से भाग कर दीजिए, ठीक है। यानी और दूसरे में क्या था दोस्तों, इसके पहले वाले में क्या था दोस्तों, लाभ था, लाभ था। उस वाले में भी दोस्तों क्या था, लाभ था। अगर लाभ होता तो दोस्तों क्या करते, क्रय मूल्य समान है तो दोनों को जोड़ के दो से भाग करते। यही तो करना था ना, यही करना था। सभी स्टूडेंट उम्मीद करते हैं समझ रहे होंगे, अच्छे से समझिए सभी स्टूडेंट। देखिए ज्यादा आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, लेकिन जो हम पढ़ा रहे हैं सिर्फ उतना आप जरूर रिवीजन करिए, ठीक है। एकदम एक्सप्लेन कर रहे हैं, अच्छे से समझिए सभी स्टूडेंट। एक और क्वेश्चन देखते हैं, ध्यान दीजिए। आइए, ये क्वेश्चन रहा, ये क्वेश्चन रहा क्वेश्चन नंबर आपका ग्यारह। क्वेश्चन नंबर क्या रहा, ग्यारह रहा। इसका आंसर हम नहीं देंगे, इसका आंसर आप लोग देंगे, देखते हैं। दो वस्तुओं को 800 800 रुपए में खरीदा जाता है, क्रय मूल्य क्या है, समान है, और दोनों को 20 परसेंट बीस परसेंट की हानि पर बेचा बेचा जाता है। ज्ञात कीजिए पूरे व्यापार में कितने परसेंट की हानि होगी। इसका आंसर आप लोग दीजिए। यहां पे क्रय मूल्य समान है, एक पे 20 परसेंट की हानि, दूसरे पे भी 20 परसेंट की हानि, तो क्या होगा, हाँ क्या होगा बताइए। एक्सप्लेन नहीं करना है, डायरेक्ट आंसर देना है। डायरेक्ट आंसर देंगे 20 परसेंट, ठीक है। क्या आंसर देंगे दोस्तों, 20 परसेंट। आप चाहें तो इसको सॉल्व भी कर सकते हैं। 800 में खरीदा, 20 परसेंट की हानि पे बेचा, यानी कि क्या होगा दोस्तों, 800। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, 800 का 20 परसेंट हानि मतलब 80 परसेंट। ध्यान दीजिएगा हम क्या निकाल रहे हैं, इसका विक्रय मूल्य पहले का निकाल रहे हैं, ठीक है। ध्यान दीजिएगा 800 80 परसेंट की 80 परसेंट निकालेंगे क्योंकि 20 परसेंट हानि है, ठीक है। दो जीरो है, दो जीरो कैंसिल, आठ ही टाइम चौसठ, छह सौ चालीस, ठीक है। दूसरे वाले का भी दोस्तों क्या है, 800 है, 20 परसेंट हानि, बात वही है, 640 इसका भी आएगा, ठीक है। आठ ही टाइम चौसठ, छह सौ चालीस। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए। तो ये आपका पहले का विक्रय मूल्य, ये दूसरे का विक्रय मूल्य, ठीक है। ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, खरीदा कितने में है, 800 800 में। तो कुल दोस्तों ध्यान दीजिएगा, कुल सीपी क्रय मूल्य क्या है दोस्तों, सोलह सौ रुपए है। अब देखिए कुल एसपी, कुल विक्रय मूल्य दोस्तों क्या है बताइएगा, 640, 640, 1280। क्या है दोस्तों? 1280। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट। तो यहां पे देखिए 1600 में खरीदा, 1280 में बेच दिया। 1600 में खरीदा है, 1280 में बेच दिया है। तो क्या करेंगे दोस्तों, 1600 में 1280 घटाएंगे तो क्या होगा, 320 की हानि हो रहा है। देखिए यहां पे क्या हुआ दोस्तों, हानि हुआ, लॉस कितने का हुआ, 320 का। तो लॉस परसेंट बराबर क्या होगा दोस्तों, 320। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिएगा, 320 बटा का दोस्तों क्या होगा, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, 1600 गुने क्या होगा दोस्तों आपका 100। ठीक है, देखिए दो जीरो है, दो जीरो कैंसिल, 16 दूना के बत्तीस, बीस परसेंट। लॉस परसेंट बराबर क्या होगा, 20, यानी 20 परसेंट की हानि। यहां पे भी हम आपको डायरेक्ट क्या बता रहे थे दोस्तों, 20 प्लस 20 जोड़िए, 20 प्लस 20 बटा का 2, यानी कि 40 बटा का 2, मतलब 20 परसेंट की हानि। आप चाहे तो डायरेक्ट बोल सकते हैं 20 परसेंट बीस परसेंट की हानि हो रहा है, दोनों पे क्रय मूल्य समान है, तो क्या होगा, 20 परसेंट की हानि होगा।
सरकारी नौकरी चाहे कोई भी हो, उसमें 100% सफलता के लिए आज ही Download करें SSC maker app. SSC maker app download करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करें।
नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से होंगे और आप लोगों की तैयारी भी बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी। वो आपकी profit and loss यानी लाभ और हानि की क्लास फोर है। क्लास थ्री यानी पहले हम करा चुके हैं, ठीक है, तीन क्लास पहले ले चुके हैं। पहले क्लास में हम लाभ हानि की गणना, दूसरे और तीसरे क्लास में एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन कराए हैं। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, करना क्या है, कैसे सॉल्व करना है प्रश्नों को अभी हम बता रहे हैं। पहले सभी स्टूडेंट क्या करिए, कॉपी पेन खोल के बैठिएगा, क्योंकि नोट करना बेहद ही जरूरी है। ध्यान दीजिएगा, आज आप लोगों की क्लास है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, लाभ और हानि की क्लास फोर है, ठीक है, क्लास फोर है। क्लास थ्री तक हम बहुत ही अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट आप लोगों को क्लियर कर चुके हैं, ठीक है। अब आप लोग लाभ हानि के प्रश्नों को सॉल्व भी कर पा रहे होंगे, ठीक है। चलिए आगे देखिए, अब क्वेश्चन की ओर चलते हैं, कैसे सॉल्व करना है सारे चीज हम आपको बताएंगे। तो इसमें देखिए नेक्स्ट लेवल का क्वेश्चन है, पीछे जितना भी कराएं आप लोग उम्मीद करते हैं रिवीजन भी किए होंगे, सभी प्रश्नों को प्रैक्टिस भी किए होंगे। जितने भी क्वेश्चन करा रहे हैं सभी प्रश्नों के दोस्तों आप लोग प्रैक्टिस जरूर किया करिए। देखिए दोस्तों, ये रहा आपका पहला क्वेश्चन, ध्यान दीजिएगा, ये आपका पहला क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से सभी स्टूडेंट देखेंगे सभी प्रश्नों को, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे प्रश्न ये है दोस्तों, किसी वस्तु को 600 रुपए में बेचा जाता है, यदि क्रय मूल्य एवं लाभ का अनुपात फाइव is to one हो तो ज्ञात कीजिए पूरे व्यापार में कितने प्रतिशत का लाभ होगा। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए। हाँ ध्यान दीजिए, किसी वस्तु को 600 रुपए में बेचा जाता है, यदि क्रय मूल्य एवं लाभ का अनुपात फाइव is to one हो तो ज्ञात कीजिए पूरे व्यापार में कितने प्रतिशत का लाभ होगा। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। ध्यान दीजिए, आप सभी स्टूडेंट प्रश्न को सॉल्व कर लेंगे, ध्यान दीजिएगा। हाँ ध्यान दीजिए, यहाँ पे हम आपको समझा रहे हैं, अगर वॉइस की प्रॉब्लम है तो स्क्रीन पे आप लोगों के वॉइस म्यूट अनम्यूट का ऑप्शन होगा, वहां से आप देख सकते हैं, ठीक है। हाँ एक बार आप लोग चेक कर लीजिए, उसके बाद से सही कर लीजिए। ध्यान दीजिए, क्वेश्चन क्या है दोस्तों, छह सौ रुपए में बेचा जाता है, क्रय मूल्य और किसका दोस्तों दिया है, लाभ का अनुपात, ठीक है। तो पूछ रहा है कितना, देखिए सीपी दिया है दोस्तों, देखिए सीपी और किसका दोस्तों ध्यान दीजिएगा, सीपी यानी क्रय मूल्य कॉस्ट प्राइस और किसका लाभ का अनुपात, प्रॉफिट का रेशियो दिया है, क्या है दोस्तों, फाइव is to one है, फाइव is to one है। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, यहाँ पे 600 से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन आप चाहें तो यहाँ पे देख सकते हैं, एक बार समझने का प्रयास करिएगा सभी स्टूडेंट। यहाँ पे सीपी है, ये एस, ये आपका प्रॉफिट है, क्रय मूल्य और प्रॉफिट का अनुपात दिया है, तो यानी दोनों रेशियो को जोड़ देंगे अगर दोस्तों, पांच और एक जोड़ेंगे तो छह रेशियो होगा, छह रेशियो बराबर क्या होगा दोस्तों, छह सौ रुपए में बेचा गया है, एसपी आएगा। ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, छह रेशियो बराबर क्या है, छह सौ, तो एक रेशियो बराबर क्या होगा दोस्तों, सौ रुपए। तो आप यहां से निकाल सकते हैं पांच रेशियो बराबर पांच सौ और एक रेशियो बराबर क्या होगा दोस्तों, सौ रुपए। यानी क्रय मूल्य क्या है दोस्तों, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, क्रय मूल्य 500 है और लाभ क्या है, सौ रुपए है। हमसे पूछ क्या रहा है दोस्तों, व्यापार में कितने प्रतिशत का लाभ होगा। क्या पूछ रहा है, व्यापार में कितने प्रतिशत का लाभ होगा। लाभ कितने का हो रहा है दोस्तों, सौ रुपए का लाभ हो रहा है, यानी प्रॉफिट परसेंट आपको बताना है। सौ का लाभ हो रहा है, क्रय मूल्य क्या है दोस्तों, 500 है। सभी स्टूडेंट ध्यान देंगे, गुने क्या करेंगे, सौ करेंगे, ठीक है, गुने सौ। देखिए अब आपको ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, दो जीरो है, दो जीरो कैंसिल, पांच से दोस्तों क्या हो जाएगा, ये पांच से बीस बार में कट जाएगा, बीस एकम बीस, यानी प्रॉफिट परसेंट दोस्तों क्या होगा, ट्वेंटी। प्रॉफिट कितने का होगा, बीस परसेंट का। बीस परसेंट जितने भी स्टूडेंट का आंसर आया है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, जितने भी स्टूडेंट का बीस परसेंट आंसर आया है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, वेरी गुड। ध्यान दीजिए, लेकिन परीक्षा में ऐसे क्वेश्चन कभी भी आए दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, पेपर में ऐसे क्वेश्चन कभी भी आए तो आपको इतना नहीं करना है। करना क्या है दोस्तों, यहाँ पे रेशियो क्या दिया है दोस्तों, यहाँ पे क्रय मूल्य और लाभ का रेशियो दिया है, यानी क्रय मूल्य मतलब सीपी और किसका रेशियो दिया है दोस्तों, प्रॉफिट। रेशियो क्या है दोस्तों, फाइव is to one है। क्या है दोस्तों, फाइव is to one, यानी सीपी दोस्तों क्या है, फाइव है और प्रॉफिट क्या है, वन है। तो लाभ पूछ रहा है तो प्रॉफिट एक है, क्रय मूल्य क्या है दोस्तों, पांच है। तो परसेंटेज में पूछ रहा है ना, प्रतिशत में पूछ रहा है, तो पांच, एक बटा पांच गुने सौ, ये पांच से कटेगा, पांच गुना के दस, पांच गुना के दस और जीरो, यानी कि बीस परसेंट। क्या हो जाएगा दोस्तों, क्या होगा बताइएगा? प्रॉफिट परसेंट दोस्तों क्या होगा, प्रॉफिट कितने का है, एक का, सीपी क्या है, ये है, ठीक है। कभी कभी दोस्तों एसपी और प्रॉफिट का भी रेशियो देता है, ध्यान दीजिएगा। अगर ध्यान दीजिए एसपी विक्रय मूल्य और प्रॉफिट का रेशियो दिया हो तो सीपी कैसे निकालेंगे, एसपी में से क्या करेंगे दोस्तों, प्रॉफिट को घटाएंगे तो क्या आ जाएगा, सीपी आ जाएगा, ठीक है। कभी कभी विक्रय मूल्य और हानि का भी रेशियो दे दिया दे, दे दिया जाता है ऐसे प्रश्न में, ठीक है। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, हाँ बहुत अच्छे, सभी स्टूडेंट समझ रहे हैं। अगर विक्रय मूल्य और प्रॉफिट का देता तो क्या करते, विक्रय मूल्य में से प्रॉफिट घटाते, बहुत अच्छे, तो आपका क्या आता, सीपी आता। तो पहले अभी यहां पे समझिए, आगे हम क्वेश्चन कराएंगे। क्वेश्चन कभी भी आए ऐसे सॉल्व करिए, ट्वेंटी परसेंट, वेरी गुड, बहुत अच्छे, उम्मीद करते हैं सभी स्टूडेंट समझ रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, धीरे धीरे समझते हुए चलिए सभी स्टूडेंट, सभी स्टूडेंट प्रश्नों को समझते हुए चलिए। हाँ ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, अच्छे से आप सभी स्टूडेंट देखेंगे, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे, प्रश्नों को नोट भी करेंगे, ध्यान दीजिएगा, और इसकी PDF हम आप लोगों को दिला देंगे। देखिए ध्यान दीजिए, क्वेश्चन है, एक दुकानदार एक वस्तु को बीस परसेंट के लाभ पर बेचता है, यदि वो दोगुने दाम पर बेचता तो उसे कितने प्रतिशत का लाभ हो जाता। ध्यान दीजिए, एक दुकानदार एक वस्तु को 20 परसेंट लाभ पर बेचता है, कह रहे यदि वो दो गुने दाम पर बेचता तो उसे कितने प्रतिशत का लाभ हो जाता। इसका आंसर आप लोग देने का प्रयास करिए, हम देख रहे हैं कितने स्टूडेंट, हाँ कितने स्टूडेंट सही आंसर दे रहे हैं। आप सभी स्टूडेंट प्रश्न को एक बार देखिए, सॉल्व करने का प्रयास करिए। एक दुकानदार एक वस्तु को 20 परसेंट के लाभ पर बेचता है, यदि वो दो गुने दाम पर बेचता तो उसे कितने प्रतिशत का लाभ हो जाता। बहुत अच्छे, हाँ ध्यान दीजिए इसको, यहां पे आंसर आप लोगों का गलत आ रहा है। जितने भी स्टूडेंट 40 परसेंट आंसर कमेंट कर रहे हैं, आप सबका आंसर गलत है। ऐसे नहीं होगा, डायरेक्ट परसेंटेज बढ़ा रहे हैं, नहीं, प्रश्न को समझिए, प्रश्न में क्या क्या रहा है। प्रश्न को आप सब पहले ना ध्यान से पढ़िए, ध्यान से पढ़ेंगे तब समझ में आएगा, ऐसे नहीं समझ में आएगा। ध्यान दीजिए, मान लीजिए दोस्तों, ध्यान दीजिए यहाँ पे क्वेश्चन में देखिए, मान रहे हैं दोस्तों किसी वस्तु का क्रय मूल्य सीपी क्या है, ध्यान दीजिएगा, सीपी दोस्तों क्या है, सौ रुपए है, ठीक है। प्रॉफिट परसेंट, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, सीपी क्या है दोस्तों, मान रहे हैं सौ रुपए, ठीक है। प्रॉफिट परसेंट दिया है दोस्तों, प्रॉफिट परसेंट क्या दिया है, बीस परसेंट, क्या दिया है दोस्तों, 20 परसेंट। तो प्रॉफिट क्या होगा बताइएगा, 100 का 20 परसेंट क्या होगा दोस्तों, 20 रुपए होगा। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, 20 रुपए होगा तो एसपी क्या होगा बताइए सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, एसपी यानी कि कितने में बेचेगा 20 परसेंट का लाभ हो, यहां पे सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, एसपी दोस्तों क्या होगा बताइएगा, एसपी हो जाएगा 120 रुपए, ठीक है, 120 रुपए हो गया। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, बोल रहा है क्या, आगे बोल रहे हैं यदि, ध्यान दीजिए, वो दोगुने दाम पर बेचता, यदि एसपी क्या होता दोस्तों, ध्यान दीजिए, यदि एसपी, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, एसपी क्या होता दोस्तों, दोगुने दाम पर बेचता, यानी 120 का दो गुना, दो गुने 120 रुपए, ये बोल रहा है, दो गुने 120 यानी क्या हो जाता 100, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, दो गुने 120 क्या होगा 240, 240 में बेचता तो इसे क्या होता, प्रॉफिट क्या होता, ये बोल रहे हैं ना। तो सीपी दोस्तों यही है, सीपी दोस्तों क्या है, ध्यान दीजिएगा, सीपी जो आपकी कॉस्ट प्राइस है वो क्या है, 100 ही है, और यहाँ पे सेलिंग प्राइस क्या है, 240 है, तब प्रॉफिट क्या होगा सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, कुछ स्टूडेंट अब सही आंसर दे रहे हैं, ध्यान दीजिए क्या है दोस्तों, सीपी 100 है और एसपी क्या हो जाएगा, 240 हो जाएगा, तो प्रॉफिट क्या हो जाएगा दोस्तों, 240 में से 100 घटाएंगे 140 का प्रॉफिट होगा। हमसे प्रॉफिट परसेंट पूछ रहा है कितना होता, 140 का प्रॉफिट होता, ध्यान दीजिए किस पे दोस्तों, 100 पे, और परसेंट में बताना है गुने 100, 100 से 100 कैंसिल, जो प्रॉफिट परसेंट दोस्तों होता, यानी प्रॉफिट परसेंट जो होता दोस्तों क्या होता, 140 परसेंट, प्रॉफिट परसेंट 140 परसेंट, 140 परसेंट जिसका भी आया है प्रॉफिट, हाँ कितने प्रतिशत का लाभ होता, 140 परसेंट। जितने भी स्टूडेंट का आंसर आया है आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है, ध्यान दीजिए, और हमेशा ऐसे प्रश्न दोस्तों एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो अच्छे से आप लोग पढ़िए, समझिए, सॉल्व करिए। यहाँ पे ये नहीं बोला था, ध्यान दीजिए, कि यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, मूल्य को बढ़ा रहे हैं। यहाँ पे ये कह रहा है ना कि जो एसपी है उसको हम दो गुना कर रहे हैं, बोल रहे हैं ना यदि हम दो गुने दाम पर बेचते, पहले 120 रुपए में बेच रहे हैं, अब बोल रहे हैं यदि हम उसको दो गुने दाम पे बेचे यानी 240 में बेचे तो प्रॉफिट क्या होगा, जो प्रॉफिट की गणना होगी वो सीपी पे ही होगी, और सीपी आपका 100 है और एसपी आपका क्या है दोस्तों, 240 है आप, ठीक है। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, अच्छे से देखिए, समझ में सारे क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। 140 परसेंट, वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, उम्मीद कर रहे हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए। ये रहा आपका दोस्तों तीसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। तीसरा जो क्वेश्चन है दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देखेंगे सभी स्टूडेंट, समझने का प्रयास करेंगे, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में पूछे जाते हैं। अच्छा तरीका आपको बता रहे हैं, बहुत अच्छा शॉर्ट ट्रिक बताएंगे, समझिए पहले। यहां कह रहे हैं दोस्तों, देखिएगा, कह रहे हैं यदि बारह रुपए में पंद्रह वस्तु खरीद कर बारह रुपए में बीस वस्तु बेची जाए तो प्रतिशत लाभ या हानि ज्ञात करें।
ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन में क्या कह रहा है दोस्तों, बारह रुपए में पंद्रह वस्तु खरीदे हैं और बारह रुपए में बीस वस्तु बेच दे रहे हैं, तो कितने प्रतिशत का लाभ या हानि होगा? बारह रुपए में पंद्रह खरीदे दोस्तों और बारह रुपए में बीस बेच दिए, तो क्या होगा? हानि होगा। तो हानि कैसे निकालेंगे सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए कैसे यहाँ पे लिखते हैं, ध्यान दीजिए। क्या है दोस्तों, यहाँ पे मूल्य है और क्या है, वस्तु है, तो आप इसको ऐसे लिखेंगे, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, लिखने का तरीका देखिएगा। ये वस्तु, ठीक है, पहले वस्तु लिख लीजिए, उसके बाद क्या लिखिए दोस्तों, मूल्य लिखिए। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, वस्तु हो गया, ये आपका मूल्य, ठीक है, वस्तु मूल्य। फिर उसके बाद से दोस्तों यहाँ पे क्या लिखेंगे, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, क्रय दर, ध्यान दीजिएगा क्या लिखेंगे, क्रय दर, क्रय दर यहाँ पे लिखेंगे। फिर इसके नीचे क्या लिखेंगे सभी स्टूडेंट, विक्रय दर। देखिए ध्यान से सभी स्टूडेंट, विक्रय दर खरीदे कितने में है दोस्तों बताइएगा, बारह रुपए में पंद्रह वस्तु, यानी वस्तु के नीचे लिखिए क्या, पंद्रह, पंद्रह वस्तु खरीदे हैं दोस्तों कितने रुपए में, बारह रुपए में, कितने रुपए में, बारह रुपए में। तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं, देखिए आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ध्यान दीजिएगा, बारह रुपए में पंद्रह वस्तु, यानी कि बारह रुपए में कितनी वस्तु दोस्तों, पंद्रह वस्तु, वस्तु के नीचे वस्तु, मूल्य के नीचे मूल्य। पहले क्रय किए हैं तो क्रय लिखेंगे, ठीक है, तो अगर विक्रय भी किए होते तो पहले क्रय ही लिखेंगे, उसके बाद विक्रय लिखेंगे, समझिएगा आप सब स्टूडेंट। अब यहाँ पे देखिए बारह रुपए में बीस वस्तु बेची, क्या दोस्तों कितने रुपए में, बारह रुपए में कितना बेचा, बीस वस्तु, यानी बीस वस्तु को बेचा कितने में, बारह रुपए में। अच्छे से समझिए, अभी कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। ये पहले समझिए, वस्तु हो गया आपका, ये मूल्य हो गया, ठीक है। बारह रुपए में पंद्रह खरीदा, पंद्रह वस्तु कितने रुपए में, बारह रुपए में। फिर आगे कह रहा है दोस्तों बारह रुपए में बीस वस्तु बेचा, यानी कि बीस वस्तु बेचा है, वस्तु बेचा है कितने में दोस्तों, बारह रुपए में। ये विक्रय है और ये आपका क्रय है, ठीक है, समझ रहे होंगे। अब ज्यादा कुछ नहीं करना है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, यहां से तीर्यक गुणा करना है, यहां से तीर्यक गुणा करना है, और लिखना कैसे है सभी स्टूडेंट ध्यान देंगे, पहले ये वाला लिखेंगे, ठीक है, पहले आप ये वाला, यानी कि पंद्रह गुने बारह, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, पंद्रह गुने बारह माइनस करेंगे दोस्तों क्या, बारह गुने बीस, क्या करेंगे दोस्तों, बारह गुने बीस। अच्छे से देखिए, बटा में क्या होगा, बारह गुने बीस, जो ये है ना इसी को बटा में लिखना है, बारह गुने बीस गुने क्या होगा दोस्तों, हंड्रेड परसेंट, गुने क्या होगा दोस्तों आपका, हंड्रेड परसेंट। अच्छे से देखिए, ये जो हम बना रहे हैं इसको देखिए एक बार और हम समझाते हैं सभी स्टूडेंट को, अच्छे से देखिएगा। थोड़ा सा हम पेन को पतला कर ले रहे हैं ताकि आप लोगों को समझ में आए, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट।
क्या करना है, देखिए क्या लिखना है, पंद्रह गुने बारह। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, क्या लिखना है, पंद्रह गुने बारह, ठीक है। उसके बाद से माइनस क्या करना है, बारह गुने बीस। क्या करना है दोस्तों, बारह गुने बीस, ये माइनस करना है। बटा में फिर से क्या लिखना है, बारह गुने बीस, ठीक है। ये जो माइनस किए है उसी को बटा में लिखना है, ठीक है। और गुने इधर क्या करना है दोस्तों, सौ परसेंट। क्या करना है दोस्तों, गुने सौ परसेंट। ये जो हम बना रहे हैं इसको आप सभी स्टूडेंट सीखिए, इसी को सीखना है। कैसे करना है एक बार और समझाते हैं। क्या करना है, बारह गुने बीस, अच्छे से देखेंगे तभी समझ में आएगा। बारह गुने बीस, ध्यान दीजिए, बारह गुने बीस माइनस बारह, ध्यान दीजिए क्या है दोस्तों, यहाँ पे अच्छे से समझिएगा। यहाँ पे पंद्रह गुने क्या करना है, बारह। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, पंद्रह गुने बारह माइनस ये वाला, ठीक, बारह गुने बीस। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, बारह गुने बीस बटा में क्या होगा दोस्तों, बारह गुने बीस, और गुने क्या होगा दोस्तों, सौ परसेंट। सभी स्टूडेंट को दिख रहा होगा यहां तक, अच्छे से देखिए। अब ज्यादा कुछ नहीं करना है, अब इसका गुना करना है। पंद्रह दहा में डेढ़ सौ, पंद्रह दूना इकतीस, एक सौ अस्सी हो जाएगा। ध्यान दीजिए, एक सौ अस्सी माइनस बारह दूना के चौबीस, दो सौ चालीस। अच्छे से देखिए, बटा में क्या होगा दोस्तों, दो सौ चालीस गुने क्या होगा दोस्तों आपका सौ परसेंट। अब देखिए यहाँ पे क्या आ रहा है, अच्छे से देखिए, एक सौ अस्सी में से दो सौ चालीस घटाएंगे तो क्या होगा, माइनस साठ होगा, और बटा का दोस्तों क्या होगा, दो सौ चालीस होगा, ठीक है। गुने क्या होगा दोस्तों, सौ परसेंट होगा, ठीक है। अब सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, देखिए साठ एकम साठ और छह चौको चौबीस, यानी कि साठ चौको दो सौ चालीस, चार से ये कटेगा दोस्तों पच्चीस बार में, ठीक है। पच्चीस चौको सौ, पच्चीस एकम पच्चीस, माइनस क्या आ रहा है दोस्तों, पच्चीस परसेंट। ये दोस्तों माइनस जो है दोस्तों इस किसको प्रदर्शित करता है, कमी या हानि को, कमी या हानि को। तो यहाँ पे हानि बोल रहा है, आप बोलेंगे हानि। कितना दोस्तों, पच्चीस परसेंट की हानि। जितने भी स्टूडेंट का हानि पच्चीस परसेंट आ रहा है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। यहाँ पे जो हम आपको सिखा रहे हैं, ध्यान दीजिए आप सभी स्टूडेंट कैसे लिखेंगे, ध्यान दीजिएगा। पंद्रह गुने बारह फिर माइनस दोस्तों बारह गुने बीस, ठीक है। एक बार इन दोनों का गुना करके इन दोनों का घटाना है और फिर बटा में यही लिखना है। लिखने का तरीका सीखिए, सिंपल है। हाँ ध्यान दीजिए, बारह गुने बीस कहां से आया, यही घटाए हैं, ठीक है, ये समझिए, हाँ अच्छे से समझिए। हाँ माइनस आ रहा है दोस्तों, जहां माइनस आएगा वहां पे क्या होगा, हानि होगा, और जहां पे प्लस आएगा वहां पे क्या होगा, लाभ होगा। ध्यान दीजिए, समझ में आ रहा है।
ध्यान दीजिए, ज्यादा कुछ नहीं किए हैं। यहाँ पे एक बार और हम आप लोगों को समझा देते हैं। पहले लिखे वस्तु, फिर लिखे मूल्य, ठीक है। कितना वस्तु दोस्तों, पंद्रह वस्तु खरीद रहे हैं, पंद्रह वस्तु कितने रुपए में, बारह रुपए में, तो पंद्रह बारह। यहाँ पे दोस्तों क्या है, मूल्य और वस्तु दिया है, बस इसी को पलट दिए, ठीक है। तो ये हो गया, यहाँ पे बारह रुपए में बीस वस्तु, बीस वस्तु खरीदे बारह रुपए में, बस यहाँ पे किए, ठीक है। सभी स्टूडेंट समझिए, हाँ आसान तरीका है, सीख जाएंगे, बहुत आसान हो जाएगा। अभी ये सब आपको लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, डायरेक्ट आप ये वाला लिखेंगे, इतना लिखेंगे और तुरंत आंसर देंगे, ठीक है। पहले समझिए, प्रैक्टिस करिए आप सभी स्टूडेंट, ठीक है। देखिए तो यहाँ पे क्या किए दोस्तों, एक बार हम गुना किससे किए, ये वाला गुना किए, ठीक है, पंद्रह गुने बारह, फिर माइनस क्या किए दोस्तों, बारह गुने बीस, फिर बटा में बारह गुने बीस। यानी ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, यहाँ पे पंद्रह गुने बारह माइनस क्या लिखे हैं, बारह गुने बीस, इसी को फिर लिखना है, ठीक है, नीचे, ठीक है। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, समझिए। हाँ अभी आसान तरीका हम आपको बताएंगे जब प्रैक्टिस कराएंगे तो, ठीक है। पहले ये बेसिक कॉन्सेप्ट जो होता है ना, ये सीखना बेहद जरूरी होता है। ये तरीका सीखेंगे, फॉर्मेट सीखेंगे तो आगे आप बहुत अच्छे से सॉल्व करेंगे, ठीक है। समझ में आ रहा है सभी स्टूडेंट यस सर कमेंट कर रहे हैं, ठीक है। तो क्या होगा, माइनस पच्चीस परसेंट, यानी पच्चीस परसेंट की क्या होगी, हानि होगी। चलिए एक और क्वेश्चन कराते हैं, आगे क्वेश्चन कराएंगे तो और आपको क्लियर होगा, अच्छे से देखिए, क्लियर सभी प्रश्न होंगे, ठीक है। बस आप लोग क्या करिए, अच्छे से देखिए। यहाँ पे क्या है दोस्तों बताइएगा, यदि पांच रुपए की चार नारंगी की दर से खरीद कर उनको पंद्रह रुपए में छह की दर से बेचा जाता है तो लाभ या हानि प्रतिशत ज्ञात करें। ज्यादा कुछ नहीं करना है, ज्यादा कुछ नहीं करना है। अभी हम आप लोगों को क्या बताएं दोस्तों, बताइएगा, अभी हम आप लोगों को क्या बताएं, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, यहाँ पे लिख रहे हैं, ध्यान दीजिए, वस्तु, ध्यान दीजिए, वस्तु लिखे थे और क्या लिखे थे दोस्तों इधर, मूल्य, ठीक है, यही लिखे थे ना, वस्तु मूल्य। और यहाँ पे दोस्तों क्रय दर, ठीक है, क्या लिखे थे, क्रय दर, ठीक है, क्रय दर। नीचे क्या लिखे थे दोस्तों, सभी स्टूडेंट देखिए, अब समझ में आ जाएगा आपको, विक्रय दर, ठीक है, क्रय दर। देखिए यहाँ पे पांच रुपए में चार नारंगी, ठीक है, चार नारंगी है, पांच रुपए है, ध्यान दीजिए, अच्छे से समझिए तो समझ में आएगा, ठीक है। क्या है, पांच रुपए, मूल्य के नीचे मूल्य, वस्तु के नीचे नारंगी, नारंगी की जगह कुछ भी दे सकता है, ठीक है। अच्छे से समझिए, अच्छे से देखिए तो आप समझ सकते हैं। ध्यान दीजिए, अब ज्यादा कुछ नहीं है, खरीदा है तो ये क्रय किया है तो क्रय वाला लिख लिए, और खरीद कर उनको पंद्रह रुपए में छह नारंगी की दर से बेचता है, छह नारंगी बेचता है कितने में दोस्तों, पंद्रह रुपए में। तो अब आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, इस प्रकार से गुना ही तो करना है ना तिर्यक। यहाँ पे चार गुने पंद्रह, ध्यान दीजिएगा, चार गुने पंद्रह माइनस क्या होगा दोस्तों बताइए, यहाँ पे पांच गुने छह, क्या होगा दोस्तों, पांच गुने छह, बटा में दोस्तों क्या होगा, पांच गुने छह। ध्यान दीजिए, आप इसको पंद्रह गुने चार या छह गुने पांच भी लिख सकते हैं, गुना में है। कुछ स्टूडेंट यहाँ पे भी कंफ्यूज हो रहे हैं, ठीक है, एक सीक्वेंस में लिखने के लिए लिख रहे थे, आप ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। ये हो गया, गुने क्या करेंगे दोस्तों, सौ परसेंट, यही तो करना था। अब कुछ नहीं, पंद्रह चौक को क्या होगा दोस्तों, साठ माइनस पांच छह के दोस्तों क्या होगा, तीस, बटा में पांच छह के क्या होगा, तीस, गुने क्या होगा दोस्तों, सौ परसेंट। अब देखिए सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए तो समझ में आएगा। हाँ सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे, वेरी गुड। देखिए साठ में से दोस्तों क्या करेंगे, तीस घटाएंगे तो क्या होगा, तीस बटा में क्या होगा दोस्तों, तीस, और गुने क्या होगा दोस्तों, सौ परसेंट, यही होगा। तीस से तीस कट जाएगा तो क्या हो जाएगा दोस्तों, सौ परसेंट। क्या हुआ दोस्तों, सौ परसेंट। यहां पे आगे इसके कुछ नहीं है सौ के, तो क्या होगा दोस्तों, प्लस होगा, यानी क्या होगा दोस्तों, लाभ होगा। सभी स्टूडेंट समझिएगा क्या होगा, सौ परसेंट का लाभ। जितने भी स्टूडेंट का हंड्रेड परसेंट का दोस्तों लाभ आ रहा है, कितने परसेंट का लाभ हुआ है दोस्तों, सौ परसेंट का, ठीक है, वेरी गुड, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड। जितने भी स्टूडेंट का हंड्रेड परसेंट का प्रॉफिट आया है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। हाँ, सौ परसेंट, सौ परसेंट प्रॉफिट, वेरी गुड, बहुत अच्छा, शानदार। समझिए सभी स्टूडेंट, ये जो फॉर्मेट बना रहे हैं इसको आप लोग सीखिए। वस्तु मूल्य, ठीक है, क्रय दर विक्रय दर कुछ भी नहीं है, बस यही लिख रहे हैं, बस इतना लिख रहे हैं। अभी हम आपको बता रहे हैं कि कैसे सॉल्व किया जाता है, ठीक है। देखिए यहां पे हम इसलिए इसको लिख रहे हैं बार बार ताकि आप लोग समझ सके, फॉर्मेट बना सके, अच्छे से आप लोगों का आंसर आ सके, ठीक है। ध्यान दीजिए, तो यहाँ पे आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है, एक बार और समझाते हैं। यहाँ पे क्या लिखे थे दोस्तों, आप इसको ऐसे लिख सकते हैं, चार नारंगी पांच रुपए में, चार नारंगी कितने में, पांच में, और छह नारंगी दोस्तों कितने में करता है, पंद्रह में, पंद्रह में बेचता है। ऐसे ही तो करना है, पंद्रह चौक को साठ माइनस छह पच्चे या पांच छह के तीस, यही होगा। बटा में क्या होगा, तीस, माइनस में जो है वही बटा में, गुने क्या होगा दोस्तों, हंड्रेड परसेंट। परीक्षा में ऐसे करना है, तो तीस बटा में तीस गुने क्या होगा दोस्तों, सौ परसेंट। तीस से तीस कट गया, बचा क्या दोस्तों, सौ परसेंट। ये प्लस में है दोस्तों, आगे कुछ नहीं है, तो आप बोलेंगे इसको क्या, लाभ, सौ परसेंट की लाभ। परीक्षा में बस आप डायरेक्ट इतना करेंगे, समझ रहे हैं ना, पेपर में इतना करना है, लिखना नहीं है। वस्तु मूल्य क्रय दर विक्रय दर लिखना नहीं है, बस आपको समझना है कि कैसे इसको लिखते हैं, ये फॉर्मेट कैसे बनाते हैं, बस यही आपको देखना है। बस इतना अगर आप देखते हैं तो आंसर देंगे डायरेक्ट, ठीक है। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे और प्रश्नों को नोट भी कर रहे होंगे। चलिए आगे चलते हैं, ध्यान दीजिएगा, आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, हाँ अच्छे से समझिए, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छे लेवल के क्वेश्चन है, ये सब एग्जाम में पूछे जाते हैं, पूछे जाते हैं तो देखिए कैसे सॉल्व हो रहा है, सीखना पड़ेगा, ये नहीं है सब आसान नहीं है, ये भी समझिएगा। कुछ दो चार दस परसेंट क्वेश्चन टफ भी होते हैं जिनको सीखना पड़ता है, जिन पे प्रैक्टिस करने की जरूरत है, आपको मेहनत करने की जरूरत है, तो मेहनत आपको करना पड़ेगा कुछ क्वेश्चन के लिए, ठीक है, तभी आंसर आएगा। सभी आसान होता तो सभी लोग एग्जाम को पास करते, ठीक है। जो हंड्रेड परसेंट स्टूडेंट पेपर देते तो हंड्रेड परसेंट पास हो जाते, नहीं ऐसा नहीं है। जो मेहनत करेगा, जो सीखेगा, वही एग्जाम को पास करेगा। तो आप सभी स्टूडेंट सीखिए, समझिए, तो वही अच्छा रहेगा, ठीक है। क्वेश्चन आगे देखिए, क्वेश्चन कह रहा है एक व्यक्ति ने एक रुपए के, ध्यान दीजिएगा, आठ की दर से नींबू खरीदकर उन्हें तीन रुपए की पंद्रह की दर से बेच डाले, कितने प्रतिशत का लाभ या हानि होगी। यहां पे क्या करना है, कुछ नहीं करना है। अभी हम आपको बताए थे दोस्तों, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, क्या बताए थे, वस्तु, ध्यान दीजिए एक बार और समझिए, वस्तु और क्या बताए थे, मूल्य, ठीक है, वस्तु और मूल्य ऐसे करे थे। फिर यहाँ पे दोस्तों कितना वस्तु खरीदा है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, कितना वस्तु खरीदा है दोस्तों, आठ की दर से खरीदा है, कितने रुपए में, रुपए के नीचे रुपए, वस्तु के नीचे वस्तु, ठीक है, आठ रुपए की दर से, ध्यान दीजिएगा, एक रुपए के आठ की दर से नींबू खरीदा है, आठ वस्तु यानी आठ नींबू लिया है, कितने में, एक में लिया है, और बेच कितने में रहा है दोस्तों, उन्हें तीन रुपए के पंद्रह की दर से बेच डाले। पंद्रह, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, बेचा है कितने में, तीन रुपए में, ठीक है। तो ये आपका पहले, हम पहले वाले लाइन में क्या लिखे, क्रय वाला लिखे, तो इसी को हम कहते हैं ना क्रय दर, इसी को तो हम कहते हैं ना क्रय दर। दूसरे वाले लाइन में बेचने वाला लिखे हैं, तो ये आपका क्या हो गया है दोस्तों, विक्रय दर। यही तो है, कुछ तो नहीं किए हैं, बस तिरिया गुणा करना है और कुछ नहीं करना है। आठ तिरी के दोस्तों क्या होगा, चौबीस। अब डायरेक्ट कर रहे हैं, ध्यान दीजिए, आठ गुने तीन नहीं लिखेंगे, आठ तिरी के चौबीस, फिर बीच में क्या होगा, माइनस एक गुने पंद्रह या पंद्रह गुने एक करेंगे तो क्या होगा, पंद्रह, बटा में दोस्तों क्या होगा, पंद्रह गुने क्या होगा दोस्तों, सौ परसेंट, परसेंट में निकालना, ठीक है। तो चौबीस में से पंद्रह जाएगा तो दोस्तों नौ, बटा में क्या होगा, पंद्रह गुने क्या होगा दोस्तों, सौ, तीन तिरी के नौ, तीन पचे पंद्रह, और पांच से ये बीस बार में कटेगा, ये परसेंट में था बीस तिहाई साठ परसेंट, क्या होगा दोस्तों, साठ परसेंट। अब ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, ये जो साठ आया है इसके सामने माइनस है नहीं है, माइनस नहीं है तो क्या होता है, प्लस होता है, और ये प्लस किसको प्रदर्शित करता है दोस्तों, लाभ को प्रदर्शित करता है। माइनस नहीं है तो साठ परसेंट लाभ, आंसर क्या होगा, साठ परसेंट लाभ। लाभ कितने का हुआ दोस्तों, सिक्सटी परसेंट। जितने भी स्टूडेंट का साठ परसेंट लाभ आया, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, बहुत अच्छे, शानदार। देखते हैं कितने स्टूडेंट का आंसर आया। हाँ वेरी गुड, बहुत अच्छे, हाँ बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड, हाँ बहुत अच्छे, शानदार।
जितने भी स्टूडेंट का 60 परसेंट आंसर आया है प्रॉफिट में, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। अब उम्मीद करते हैं आप लोग सीख रहे होंगे। हाँ, अब आप सभी स्टूडेंट उम्मीद कर रहे हैं सीख रहे होंगे कि कैसे ये सॉल्व हो रहा है, ठीक है, कैसे ये सॉल्व हो रहा है, आप सभी उम्मीद करते हैं सीख रहे होंगे। चलिए आगे चलते हैं, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, अच्छे से देखिए और नोट जरूर करिए, ठीक है, नोट आप सभी स्टूडेंट जरूर करिए और अच्छे से देखिए। उम्मीद करते हैं आप लोगों को अच्छा लग रहा होगा। चलिए आगे चलते हैं, आगे देखिएगा सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए प्रश्नों को। देखिए मेहनत तो करना पड़ेगा, सीखने के लिए थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। अगर सब आसान ही हो जाता तो क्या होता, सभी लोग सिलेक्ट होते, ठीक है। तो जो मेहनत करेगा, जो सीखेगा, वही आगे बढ़ेगा। तो सीखने के लिए थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। आइए ये क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन अभी इंपॉर्टेंट चल रहा है, ये नेक्स्ट लेवल का क्वेश्चन है, अच्छे से सभी स्टूडेंट देखेंगे। यहाँ पे भी थोड़ा सा दिमाग लगाना है, ज्यादा नहीं, ध्यान दीजिए। दस रुपए में बीस टाफियां बेचने से पच्चीस परसेंट की हानि होती है। दस रुपए में कितनी टाफियां बेचे कि उसे पच्चीस परसेंट का लाभ हो। ध्यान दीजिए क्या होता है दोस्तों, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे, यहाँ पे अच्छे से सभी स्टूडेंट देखेंगे। दस रुपए में बीस टाफियां बेचने से पच्चीस परसेंट की हानि होती है। क्या दोस्तों बोल रहा है, दस रुपए में, ध्यान दीजिएगा, दस रुपए में क्या बोल रहा है दोस्तों, क्या कितनी टाफियां, बीस टाफियां। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, समझने का प्रयास करिए सभी स्टूडेंट। क्या बोला है दोस्तों, क्या बोला है, दस रुपए में, दस रुपए में बीस टाफियां बेचने से क्या होती है, पच्चीस परसेंट की हानि, मतलब कि माइनस ट्वेंटी फाइव परसेंट। ये हो रहा है ना दोस्तों, बोल रहा है दस रुपए में, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, दस रुपए में कितनी टाफियां बेचे, देखिए बोल रहा है दस रुपए में कितनी टाफियां बेचे कि उसे पच्चीस परसेंट का लाभ हो। ध्यान दीजिए क्या हो दोस्तों, पच्चीस परसेंट की प्रॉफिट हो। अब यहां पे दोस्तों आप लोग ध्यान दीजिए, अच्छे से समझिए, कॉन्सेप्ट क्लियर करिए। ये क्वेश्चन है दस रुपए में बीस टाफियां बेचा तो पच्चीस परसेंट की हानि हुई। बोल रहा है दस रुपए में कितनी टाफियां बेचे कि पच्चीस परसेंट का लाभ हो। तो अब यहाँ पे आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है, ज्यादा नहीं। आपको क्या करना है, यहाँ पे दुकानदार बनना है, दुकानदार की तरह आप सोचिए। आप दोस्तों अगर दस रुपए में बीस टाफी बेच रहे हैं, आप अगर दुकानदार हैं, यहाँ पे अपने आप को दुकानदार मान लीजिए। देखिए अगर आप दस रुपए में बीस टॉफी बेच रहे हैं तो पच्चीस परसेंट की हानि हो रही है, पच्चीस परसेंट की हानि हो रही है। तो ध्यान दीजिएगा, दस रुपए में कितनी टाफियां बेचेंगे कि क्या होगा, पच्चीस परसेंट का लाभ होगा। तो बताइए ज्यादा टाफी देंगे तो क्या होगा, ज्यादा टाफी हानि होगा, कम टाफी देंगे तो क्या होगा, आपको प्रॉफिट होगा। ठीक है, तो यहां पे स्टार्ट होता है यहां से रूल ऑफ फ्रैक्शन। ध्यान दीजिए, रूल ऑफ फ्रैक्शन क्या होता है, पच्चीस परसेंट। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट अच्छे देखिए, पच्चीस परसेंट हानि का मतलब क्या होता है, हम आप लोगों को कराए हैं परसेंटेज में, आप सबको कॉन्सेप्ट भी क्लियर किए होंगे, लाभ हानि भी स्टार्ट किए तो कॉन्सेप्ट क्लियर किए हैं। पच्चीस परसेंट हानि का मतलब क्या होता है, वस्तु का मूल्य पचहत्तर परसेंट मूल्य, यही होता है ना।
25 परसेंट लाभ यहाँ पे कह रहा है तो लाभ का मतलब क्या होता है? 125 परसेंट। ये होता है, आप सभी को पता होगा 25 परसेंट हानि को हम डायरेक्ट क्या लिख देते हैं? 75 परसेंट, ठीक है, यानी उस वस्तु का 75 परसेंट वैल्यू, ठीक है। 25 परसेंट लाभ को क्या लिखते थे? उस वस्तु का 125 परसेंट वैल्यू, ये लिखते थे। यानी हानि को क्या करते थे? 100 के से घटा के और लाभ को दोस्तों 100 में जोड़ के ऐसे लिखते थे। सभी स्टूडेंट को क्लियर होगा। तो यहाँ पे जो दोस्तों फ्रैक्शन बनेगा, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, हानि 25 75 हो जाएगा, लाभ 25 125। तो ये यहाँ पे जो फ्रैक्शन बनेगा वो बनेगा 75 बटा 125। ये जो दोनों है ना, इसी को ऊपर नीचे लिखना है। और एक होगा दोस्तों 125 बटा क्या होगा? 75, ठीक है। ये दो फ्रैक्शन बन रहे हैं, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, 75 बटा 125 और 125 बटा 75। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, अभी हम आप लोगों को बता रहे हैं, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए। तो यहाँ पे क्या कह रहा है दोस्तों कि ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, क्या बोले, दस रुपए में कितनी टाफियाँ बेचेगी 25 परसेंट का लाभ हो। लाभ के लिए हमें क्या करना पड़ेगा दोस्तों? लाभ के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? 20 टाफियाँ नहीं, कम टाफियाँ देना पड़ेगा। ध्यान दीजिए कितनी कम देना पड़ेगा दोस्तों, इसमें गुना किससे करेंगे, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, अच्छे से देखिए तो ही समझ में आएगा। लाभ के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, 20 से कम देना पड़ेगा। दुकानदार की तरह सोचिए, ठीक है। तो हम गुना किससे करेंगे, 75 बटा 125 से। तो गुने क्या होगा दोस्तों, 75 बटा 125। अच्छे से देखिए, समझिए, समझ जाएंगे, ठीक है। तो यहां पे आ जाएगा 25 परसेंट लाभ के लिए। तो देखिए कुछ नहीं करना है, 25 या 75, 25 25 125, 5 चौको 20, 4 तिहाई 12। आंसर क्या होगा सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, आंसर होगा बारह पर बारह टाफिया। अगर दस रुपए में बारह टाफी देगा तो इससे क्या होगा, पच्चीस परसेंट का लाभ होगा। देखते हैं कितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं। सीखना तो पड़ेगा, सीखिए। यहाँ पे रूल ऑफ फ्रैक्शन, यहाँ पे ये पहले सीख लीजिए। पच्चीस बीस पच्चीस परसेंट हानि का मतलब पचहत्तर, पच्चीस परसेंट लाभ का मतलब एक सौ पच्चीस। तो पचहत्तर बटा एक सौ पच्चीस और एक सौ पच्चीस बटा पचहत्तर। हमें क्या करना पड़ेगा, दुकानदार की तरह सोचना पड़ेगा। अगर देखिए दुकानदार क्या है, बीस टाफी दे रहा है दोस्तों, दस रुपए में क्या कर रहे हैं, बीस टाफी दे रहा है, तो पच्चीस परसेंट की हानि हो रही है। और उसे चाहिए क्या, लाभ। लाभ चाहिए तो क्या होगा, ज्यादा देगा कि कम देगा, कम देगा। कम देगा तो दोस्तों छोटे वाले फ्रैक्शन से गुना करेंगे, पचहत्तर बटा एक सौ पच्चीस से, ठीक है। अगर इसको और हानि चाहिए थी तो हम बड़े वाले फ्रैक्शन से गुना कर देते, यानी और ज्यादा देता तो और हानि होने लगती, यानी इसको 25 परसेंट की और हानि होने लगती। समझ रहे हैं ना?
तो यहां पे चाहिए इसको लाभ, तो छोटे वाले फ्रैक्शन से गुना करेंगे कम देंगे, कम वैल्यू से गुना करेंगे कम देंगे, ठीक है। उम्मीद कर रहे हैं आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। तो इस पे और क्वेश्चन कराते हैं ताकि आप लोगों की प्रैक्टिस हो, ध्यान दीजिएगा। आगे देखिए, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, समझने का प्रयास करिए, समझ जाएंगे, अच्छे से देखिए। हाँ, ये रहा क्वेश्चन, ये क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। श्याम ने पचास रुपए में नब्बे टाफी खरीदी, पचास रुपए में कितनी टाफी बेचे कि उसे दस परसेंट की हानि हो। तो यहां पे बहुत से स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाएंगे, ध्यान दीजिएगा। दस परसेंट की हानि हो, यानी दस परसेंट हानि का मतलब नब्बे, और यहाँ पे क्रय मूल्य क्या होता है दोस्तों, हंड्रेड परसेंट होता है। तो इसमें फ्रैक्शन क्या बनेगा, नब्बे बटा सौ, और एक बनेगा दोस्तों सौ बटा नब्बे। यही बोल रहा है ना, ध्यान दीजिएगा। क्या हो रहा है दोस्तों, श्याम पचास रुपए में, कितने रुपए में दोस्तों, पचास रुपए में कितनी टाफियां खरीदा है, ध्यान दीजिएगा। पचास रुपए में कितनी टाफियां खरीदा है, नब्बे खरीदा है। ध्यान दीजिए, नब्बे टाफियां खरीदा है। कितनी दोस्तों, नब्बे टाफियां खरीदा है। अच्छे से ध्यान दीजिए, अभी समझ में आएगा। नब्बे कह रहा है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, पचास रुपए में कितनी टाफी बेचे कि उसे दस परसेंट की हानि हो। क्या बोल रहा है दोस्तों, पचास रुपए में कितनी टाफी बेचे कि दस परसेंट का क्या हो दोस्तों, हानि हो, दस परसेंट का हानि हो। ध्यान दीजिए, तो क्या करेगा दुकानदार है, मान लीजिए दोस्तों यहां पे ये हंड्रेड परसेंट वैल्यू है इसकी, सीपी क्या है दोस्तों, हंड्रेड परसेंट है। ये जो है ना दोस्तों, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, ये हंड्रेड परसेंट है, समझिएगा। तो यहां पे हंड्रेड परसेंट हम नहीं लिख रहे हैं, ध्यान दीजिए, यहां पे खरीदा है, अब गणना आपको इस पे करना है, ठीक है। यहां पे आप सबको करना है। दस परसेंट हानि का मतलब क्या होता है, नब्बे, और सीपी क्रय मूल्य क्या होता है, हंड्रेड, ठीक है। यानी नब्बे बटा सौ और सौ बटा नब्बे का यहाँ क्या बन रहा है, फ्रैक्शन बन रहा है। तो आप दुकानदार की तरह सोचिए, पचास रुपए में दोस्तों नब्बे टाफी दे रहा है, नब्बे टाफी क्या है, खरीदा है, ये क्रय है, ये जो है दोस्तों ना, ये क्रय किया है, ये क्रय है, ठीक है। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, पचास रुपए में नब्बे टाफी खरीदा है और बोल रहा है पचास रुपए में कितनी टाफी बेचेगी, दस परसेंट की हानि हो। हानि कब होगी दोस्तों, जब ये ज्यादा टाफी देगा। क्या होगा दोस्तों, हानि कब होगी, जब ये ज्यादा टाफी देगा। तो ज्यादा टॉफी देने के लिए आप क्या करेंगे, बड़े वाले फ्रैक्शन यानी सौ बटा नब्बे से गुना करेंगे, यानी कि नब्बे गुने, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, सौ बटा नब्बे ये होगा। ध्यान दीजिए, नब्बे से नब्बे कट जाएगा, आंसर क्या होगा दोस्तों, सौ टाफिया। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, आंसर क्या होगा, सौ टाफिया। अगर दोस्तों ये पचास रुपए में सौ टाफी देगा तो इसे क्या होगा, दस परसेंट की हानि होगा। देखते हैं कितने स्टूडेंट आंसर दिए, बहुत अच्छे, वेरी गुड।
बहुत अच्छे, एकदम सही। जितने भी स्टूडेंट का हंड्रेड आ रहा है, हंड्रेड परसेंट नहीं, हंड्रेड टॉफिया, हाँ हंड्रेड जितने भी स्टूडेंट का आ रहा है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। देखिए सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, नोट जरूर करिए, क्या होगा, हंड्रेड होगा। बहुत अच्छे, वेरी गुड, एकदम सही, सभी स्टूडेंट एकदम अच्छे हैं। हाँ बहुत अच्छे, हंड्रेड जितने भी स्टूडेंट का आ रहा है, आप सभी स्टूडेंट सही है। देखिए सीखना पड़ेगा थोड़ा सा, क्या है ना, मेहनत करना पड़ता है प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए, ठीक है। मेहनत करिए, सीखिए, समझिए। आप लोग क्या करिए, इसकी प्रैक्टिस भी जरूर करेंगे। देखिए घर पे जाके क्या करेंगे, यानी क्लास के बाद आप लोग प्रैक्टिस जरूर करेंगे, ठीक है। हाँ चलिए आगे चलते हैं, आगे देखिए सभी स्टूडेंट, आगे देखिए, आगे देखिए क्वेश्चन नंबर एट। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, ये रहा question number eight. Question number eight भी काफी इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देखिएगा। क्वेश्चन ये है, बारह रुपए में चौबीस संतरे बेचने पर बीस परसेंट की हानि होती है। बीस परसेंट की लाभ उठाने के लिए बारह रुपए में कितने संतरे बेचे जाने चाहिए? क्या बोल रहा है दोस्तों, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए इसको कैसे फॉर्मेट में लिखना है। बारह रुपए में चौबीस संतरे बेचने पर बीस परसेंट की हानि होती है। बीस परसेंट का लाभ उठाने के लिए बारह रुपए में कितने संतरे बेचे जाने चाहिए? तो कुछ ज्यादा इसमें नहीं करना है, ध्यान दीजिएगा। क्या है, बारह रुपए में, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, यहाँ पे अभी अच्छे से सभी स्टूडेंट को देखना है। क्या है दोस्तों, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे। बारह रुपए में क्या है दोस्तों, कितना संतरा बेच रहा है, चौबीस संतरा। ध्यान दीजिए, बारह रुपए में क्या कर रहा है दोस्तों, चौबीस संतरा। बारह रुपए में चौबीस संतरा बेच रहा है तो क्या होता है, बीस परसेंट की हानि होती है, ठीक है, बीस परसेंट की हानि होती है। बीस परसेंट का लाभ उठाने के लिए बारह रुपए में कितना बेचे, ध्यान दीजिएगा। क्या दोस्तों कह रहे हैं, बारह रुपए में कितना बेचे कि क्या हो दोस्तों, बीस परसेंट का प्रॉफिट हो, ठीक है। ध्यान दीजिए, बीस परसेंट की हानि को हम कैसे लिखेंगे दोस्तों बताइएगा, अस्सी लिखेंगे, अस्सी परसेंट होता है। बीस परसेंट की लाभ के लिए क्या लिखेंगे, जोड़ के लिखेंगे एक सौ बीस। तो इसका फ्रैक्शन क्या बनेगा, अस्सी बटा एक सौ बीस और एक बनेगा एक सौ बीस बटा अस्सी। ये शॉर्ट ट्रिक है, आसान तरीका है, सीखिए। अस्सी और एक सौ बीस होगा, यानी बीस परसेंट हानि को सौ से घटाए अस्सी और बीस परसेंट लाभ को सौ में जोड़े तो क्या हो गया एक सौ बीस। तो अस्सी बटा एक सौ बीस और एक सौ बीस बटा अस्सी, ये दो फ्रैक्शन हो गए। अब ध्यान दीजिए, अब ध्यान दीजिए, अब कुछ नहीं करना है। पहले क्या था दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, बारह रुपए में चौबीस बेच रहा था तो हानि हो रहा था। अब लाभ चाहिए इसको कितना दोस्तों, पहले बीस परसेंट की क्या थी दोस्तों बताइएगा, बीस परसेंट का लॉस था, हानि था। अब बीस परसेंट का प्रॉफिट चाहिए। तो आप अगर दुकानदार हैं दोस्तों, चौबीस बेच रहे हैं तो हानि हो रहा है, तो क्या करेंगे, और कम बेचेंगे, यानी कम देंगे वस्तु। बारह रुपए में क्या चौबीस दे रहे हैं तो हानि हो रहा है, बारह रुपए में क्या करेंगे, और कम देंगे, चौबीस ना देके कम देंगे तो क्या होगा, आपको प्रॉफिट होगा। कम के लिए क्या करेंगे, ये जो छोटा वाला फ्रैक्शन है इससे गुना करेंगे, यानी चौबीस गुने क्या होगा, अस्सी बटा एक सौ बीस, ये हो जाएगा, ठीक है।
समझिए सभी स्टूडेंट, ध्यान दीजिए, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, बारह दूना के चौबीस, आठ दूना के सोलह, क्या होगा दोस्तों? सोलह। आंसर क्या होगा? सोलह। क्या था दोस्तों यहाँ पे? संतरे था, तो सोलह संतरे आंसर आ जाएगा। क्या आएगा दोस्तों? परसेंट में कुछ स्टूडेंट आंसर देने लगते हैं, सोलह संतरे, यही क्या होगा आंसर होगा। क्या होगा आंसर? सोलह। वेरी गुड, जितने भी स्टूडेंट का सोलह आया है आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। हाँ, सोलह परसेंट नहीं होगा, सोलह संतरे, ठीक है। हाँ, जितने भी स्टूडेंट का सोलह आंसर आया है आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। हाँ वेरी गुड, हाँ सोलह संतरे, समझ रहे हैं ना। अब यहाँ पे रूल ऑफ फ्रैक्शन हो सकता है क्लियर हो गया हो, अभी आपका और भी आगे क्लियर होगा डिस्काउंट जब हम पढ़ाएंगे, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे कमी को सौ से घटा के वृद्धि को सौ में जोड़ के इन्हीं दोनों को क्या करना है, बटे में लिखना है। अस्सी बटा एक सौ बीस, एक सौ बीस बटा अस्सी। तो क्या करना है, लाभ के लिए क्या करेंगे, छोटे वाले यानी कि दोस्तों कम वैल्यू से यानी गुना करेंगे तो कम आएगा। ध्यान रहे दीजिएगा सभी स्टूडेंट, अच्छे से सीखिए, समझिए, सॉल्व करिए, ठीक है। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे हैं, ध्यान दीजिए। चलिए आगे चलते हैं, आगे देखिए क्वेश्चन हम आगे देखते हैं, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, नोट जरूर करिएगा, ध्यान दीजिए। ये देखिए question number nine, question number nine देखिएगा, अच्छे से देखिए सभी स्टूडेंट। क्वेश्चन नंबर क्या है, नाइन है। क्वेश्चन है, रोहन ने दस रुपए में चालीस आम बेचकर बीस परसेंट की हानि उठाई, वह दस रुपए में कितने आम बेचे कि उसे पचास परसेंट की हानि हो। ध्यान दीजिए, यहाँ पे दोनों तरफ हानि की ही बात कर रहा है। रोहन दस रुपए में चालीस आम बेचता है, क्या दोस्तों रोहन क्या करता है, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, रोहन क्या करता है दोस्तों, दस रुपए में क्या करता है, चालीस आम बेचता है। क्या बेचता है दोस्तों, चालीस आम बेचता है। तो क्या होता है, बीस परसेंट की हानि होती है, माइनस ट्वेंटी परसेंट होता है। आगे बोल रहा है दोस्तों दस रुपए में, ध्यान दीजिएगा कितना आम बेचे, ध्यान दीजिएगा कितना आम बेचे कि उसे क्या हो, पचास परसेंट की हानि हो, पचास परसेंट की हानि। बीस परसेंट हानि का मतलब दोस्तों सौ में से बीस घटाएंगे क्या होगा, अस्सी होगा, ठीक है। और पचास परसेंट हानि का मतलब क्या होगा, सौ में से पचास घटाएंगे पचास होगा। तो रूल ऑफ फ्रैक्शन क्या होगा दोस्तों बताइएगा, अस्सी बटा पचास, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, और पचास बटा क्या होगा, अस्सी होगा। सीखिए आप लोग अच्छे से सीखिए, समझिए, तभी सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो यहां पे क्या कह रहे हैं, पचास परसेंट हानि, ध्यान दीजिएगा, पहले दस रुपए में चालीस आम देता था तो बीस परसेंट की हानि थी, अब क्या चाहिए इसको, पचास परसेंट हानि चाहिए, ध्यान दीजिएगा। तो क्या होगा, कम देगा कि ज्यादा देगा, ज्यादा देगा। ध्यान दीजिए, दुकानदार की तरह सोचिए, यहां पे आप अगर दुकानदार हैं तो सोचिए, चालीस आम दे रहे थे दस रुपए में तो बीस परसेंट की हानि हो रही थी, तो और ज्यादा आम देने लगेंगे दस रुपए में तो क्या होगा, और ज्यादा हानि होने लगेगी, यानी ज्यादा हानि चाहिए हमको, पचास परसेंट हानि चाहिए, तो क्या करेंगे दोस्तों, चालीस गुने, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, बड़े वाले फ्रैक्शन से गुना कर देंगे, ठीक है। तो क्या हो जाएगा दोस्तों, ज्यादा देने लगेंगे। समझने का प्रयास करिए। तो 80 बटा क्या हो जाएगा, 50 हो जाएगा। जीरो से जीरो कैंसिल होगा, पांच बट्टे चालीस, आठ ही टाइम चौसठ, क्या होगा दोस्तों यहाँ पे चौसठ। अगर दोस्तों ये सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, चौसठ आम अगर दे, चौसठ अगर आम देगा तो क्या होगा दोस्तों, इसे 50 परसेंट का हानि होगा। देखते हैं कितने स्टूडेंट आंसर दिए। वेरी गुड, बहुत अच्छे, जितने भी स्टूडेंट 64 आंसर दे रहे हैं आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। हाँ चौसठ आम, वेरी गुड, चौसठ मैंगो, 64 मैंगो, बहुत अच्छे, वेरी गुड, सभी स्टूडेंट एकदम सही है। जितने भी स्टूडेंट का 64 चौसठ आया है आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। क्या आंसर होगा, चौसठ आम। 40 आम दे रहा था तो क्या था, 20 परसेंट की हानि था। 50 परसेंट की हानि चाहिए तो क्या करेंगे दोस्तों, हम और ज्यादा देंगे। ज्यादा के लिए दोस्तों क्या करेंगे, बड़े वाले फ्रैक्शन से, और कम के लिए दोस्तों छोटे वाले फ्रैक्शन से, ठीक है। यहीं पे बस फ्रैक्शन आप बनाएंगे तुरंत आंसर आने लगेगा। देखिए अभी हम इस फॉर्मेट में लिख रहे हैं, जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो फॉर्मेट वॉर्मेट नहीं बनाएंगे, डायरेक्ट आंसर देंगे, ठीक है। हाँ बहुत अच्छे, वेरी गुड, सभी स्टूडेंट एकदम सही हैं, जितने भी स्टूडेंट का आंसर आ रहा है, बहुत अच्छे, एकदम शानदार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। समझ में आ गया सर, ठीक है, सभी स्टूडेंट बोल रहे हैं समझ में आ रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, आगे चलते हैं। हाँ आगे अगले टाइप का क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे, ये इंपॉर्टेंट टाइप का ये भी क्वेश्चन है। जितने भी क्वेश्चन करा रहे हैं सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइप के क्वेश्चन है, यही सब एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो सभी प्रश्नों को क्या करिए, अच्छे से सॉल्व करिए, प्रैक्टिस जरूर करिए। क्लास के बाद आप सभी स्टूडेंट जितने भी क्वेश्चन करा रहे हैं अपने मन से सॉल्व करिए, प्रैक्टिस करिए। नहीं आ रहा है तो देखिए कैसे सॉल्व किया गया है, आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। प्रैक्टिस करेंगे तो ही आप दोस्तों परफेक्ट होंगे, तभी आप प्रश्नों को सॉल्व कर पाएंगे, नहीं तो यहाँ पे समझाने में तो समझ जाएंगे, बाद में भूलने लगेंगे। देखिए दसवां क्वेश्चन है, एक रेडियो को ए ने बी से, ध्यान दीजिए, ए ने बी को 10% हानि पर, बी ने सी को 20% लाभ पर तथा सी ने उस रेडियो को सत्ताईस हजार रुपए में खरीदा, तो ए ने उस रेडियो को कितने रुपए में खरीदा था? क्या बोल रहा है दोस्तों, ए ने उस रेडियो को कितने रुपए में खरीदा था? क्वेश्चन देखिए, ऐसे भी क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं। क्वेश्चन ये है, ए देखिएगा, एक रेडियो को ए ने बी को 10% हानि पर, बी ने सी को 20% लाभ पर, सी ने उस रेडियो को सत्ताईस हजार रुपए में खरीदा, तो ए ने उस रेडियो को कितने रुपए में खरीदा? यहां पे क्या हो रहा है दोस्तों, ए ने बी को बेचा, बी ने दोस्तों क्या किया, सी को बेचा। अब ध्यान दीजिए, अब पूछ रहा है कि ए ने उस रेडियो को कितने में खरीदा। ए ने अगर एक्स रुपए में खरीदा तो ये ए क्या कर रहा है दोस्तों, बी को 10% हानि पे, तो ये क्या किया, नब्बे बटा सौ, दस परसेंट हानि का मतलब नब्बे परसेंट, नब्बे बटा सौ, बी ने क्या किया है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, बी ने सी को 20 परसेंट लाभ पे बेचा है, तो लाभ का मतलब क्या होगा, जोड़ते हैं ना, तो ये 120 बटा सौ, एक सौ बीस परसेंट। और सी को क्या हो रहा है दोस्तों, ये रेडियो सी को सत्ताईस हजार रुपए में खरीदा है, सत्ताईस हजार, कितने में दोस्तों, सत्ताईस हजार, ठीक है। बस यही तो है, कुछ नहीं करना है। आप चाहे तो यहाँ पे कटा सकते हैं या चाहे तो इसको उधर ले जा सकते हैं, बस अंतर करना हम आप लोगों को सिखाए हैं, तो कटा लीजिए, कोई नहीं। बीस छक्के एक सौ बीस, बीस पच्चीस सौ, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिएगा, यहाँ पे जीरो से ये जीरो कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे दो तिहाई छह और दो पच्चे दस, तो x बराबर दोस्तों क्या होगा, उधर क्या है सत्ताईस हजार है, ध्यान दीजिएगा, ये पांच गुने पांच पच्चीस होगा, नीचे भाग में उधर जाएगा तो क्या होगा, गुने में हो जाएगा, तो गुने आपका क्या हो जाएगा पच्चीस, समझ रहे हैं ना सभी स्टूडेंट, ध्यान दीजिए। नौ गुने तीन, नौ तिरी सत्ताईस, ऊपर है गुने में तो उधर जाएगा तो क्या होगा, भाग में होगा, ठीक है, पलट जाता है, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, तो बटा में क्या हो जाएगा सत्ताईस हो जाएगा, ठीक है। यहां पे सीखिए, अगर इतना नहीं सीख पा रहे तो अभी हम आपको बता रहे हैं कैसे किया जाता है, ध्यान दीजिए। तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, सत्ताईस से कम सत्ताईस, यानी एक हजार हो जाएगा गुने पच्चीस, क्या हो जाएगा दोस्तों पच्चीस हजार। ए ने दोस्तों कितने रुपए में खरीदा था, पच्चीस हजार रुपए में, ये आंसर हो जाएगा, आंसर हो जाएगा पच्चीस हजार। इसे आप नोट कर लीजिए, बहुत से स्टूडेंट हो सकते हैं यहाँ पे कंफ्यूज हुए हो, ठीक है। तो यहाँ पे जो कंफ्यूज हुए हैं तो उनके लिए हम एक बार और समझाते हैं कैसे किया जाता है, थोड़ा सा ये और देख लीजिए, कुछ स्टूडेंट कंफ्यूज हुए। ए ने दोस्तों क्या था, एक रुपए में खरीदा था। ए ने बी को क्या किया दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, ए ने बी को दस परसेंट हानि पर, यानी कि नब्बे परसेंट, नब्बे बटा सौ। बी ने क्या किया सी को दोस्तों, ध्यान दीजिए, बीस परसेंट लाभ पे, तो ये क्या हो जाएगा एक सौ बीस परसेंट, एक सौ बीस बटा सौ। सी ने क्या किया है दोस्तों, सत्ताईस हजार में खरीदा है, कितने में, सत्ताईस हजार में। अब देखिए एक्स का मान बताना है तो एक्स बराबर उधर क्या है दोस्तों, सत्ताईस हजार है। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, ये नब्बे बटा सौ है, गुने में है, बराबर को उधर जाएगा भाग में, तो कुछ नहीं किया जाता है, इसको पलट दिया जाता है, यानी सौ बटा क्या हो जाएगा, नब्बे हो जाएगा। ये 120 बटा सौ है, बराबर को उधर जाएगा तो दोस्तों क्या हो जाएगा, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, 120 बटा सौ गुने में बराबर को उधर भाग में, भाग के कर, करने के लिए बटे में नहीं लिखना है, आप इसको डायरेक्ट क्या कर दीजिए, सौ बटा एक सौ बीस कर दीजिए, ठीक है, ऐसे कर दीजिए, बस ध्यान दीजिए आपका, ऐसे करेंगे तुरंत कट गया, ठीक है, यानी कि तुरंत ये कन्वर्ट हो गया। अब ये कटाना है, अब इसको क्या करना है, कटाना है, तो कटाने के लिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, बीस पच्चीस सौ, बीस छक्के एक सौ बीस, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, ये जीरो से ये जीरो कैंसिल हो जाएगा, दो तिहाई छह, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, और दो पच्चे दस, ठीक है, समझ रहे हैं। अब देखिए नौ तिरी सत्ताईस, ये क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे अब हम लिख देते हैं, समझिएगा, x बराबर क्या आया, सभी स्टूडेंट जो वीक स्टूडेंट है सीखिए, ठीक है, गुने आपका क्या होगा पांच पच्चे पच्चीस और बटा में क्या होगा नौ गुने तीन था ना नीचे, ये नौ और तीन, नौ तिरी क्या हो जाएगा सत्ताईस, तो सत्ताईस से ये कटेगा, सत्ताईस से कम सत्ताईस, एक हजार बार में, ठीक है, एक और तीन जीरो था, तो पच्चीस गुने एक हजार करेंगे तो दोस्तों क्या होगा बताइएगा, पच्चीस हजार रुपए। यही क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत ही अच्छे तरीके से सीख रहे होंगे, ठीक है। हाँ समझ में आ रहा है तो बहुत अच्छी बात है, सभी स्टूडेंट समझिए। देखिए क्या होता है ना, सब कुछ आसान नहीं होता है। देखिए कुछ पाने के लिए मेहनत करना पड़ता है, तो जैसे आपको गवर्नमेंट जॉब चाहिए तो उसके लिए क्या करना है, मेहनत करना है। मेहनत क्या करेंगे, देखिए मेहनत दिमाग से करना है। यहाँ बस क्या करना है ना, दिमाग को शांत करके देखिए कैसे सॉल्व किया जा रहा है, उसकी आप क्या करिए प्रैक्टिस करिए। प्रैक्टिस करेंगे तो ही संभव है। प्रैक्टिस क्या करना है, अच्छे से करना है। जितने भी क्वेश्चन हम आप लोगों को करा रहे हैं उसकी क्या करिए आप लोग प्रैक्टिस जरूर करिए। जितने क्वेश्चन कराए इस सभी प्रश्नों को क्या करिए अपने आप से सॉल्व करने का प्रयास करिए। एक बार नहीं दोस्तों, उसको दस बार सॉल्व करिए। दस दस बार सॉल्व करेंगे तो समझ में आएगा कि हाँ कैसे सॉल्व हो रहा है। उसके बाद आप परफेक्ट हो जाएंगे। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो आपको दोस्तों इतना सब नहीं करना पड़ेगा, आप डायरेक्ट यही करेंगे और पच्चीस हजार आंसर लिख देंगे। कब ये होता है, जब प्रैक्टिस करेंगे। जब प्रैक्टिस करेंगे तो ही आपको पता चलेगा। बहुत अच्छे, एक भी दिन क्लास को आपको छोड़ना नहीं है, डेली क्लास को आप लोग ज्वाइन करिए, ठीक है। और घर में छोटे भाई बहन दोस्त जो भी हैं ध्यान दीजिएगा, उन्हें भी बोल दीजिए क्लास को ज्वाइन करे, डेली क्लास वो भी ज्वाइन करे। और आप लोग यूट्यूब वाली क्लास को बिल्कुल भी ना छोड़िए, यूट्यूब वाली क्लास भी डेली ज्वाइन करिए, ठीक है। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, मिलते हैं दोस्तों अगली क्लास में, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।
सरकारी नौकरी चाहे कोई भी हो, उसमें 100% सफलता के लिए आज ही Download करें SSC maker app. SSC maker app download करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करें।